मुजरिम ना कहना मुझे दोस्तों, मुजरिम तो सारा जमाना है, पकड़ा गया वो चोर है, बाकी सब जग सियाना है।
Tihar में जैसे इस बीच सर काफ़ी मर्डर हुए, बिना अंदरूनी मिली भगत के ऐसा हुआ होगा ये मानना बहुत मुश्किल है।
काफ़ी मर्डर हुए हैं। आपने किसी एक गैंगस्टर को जो है अगर आपने तू करके बोल दिया या उसको बड़ा डिसरिस्पेक्ट दिखाई आपने दूसरे गैंगस्टर के आगे, तो मुझे लगता है आपकी जान जो है खतरे में आ जाएगी। ज़्यादातर गैंगस्टर जो है ये जातों में डिवाइडेड है, धर्म में डिवाइडेड नहीं है। Tihar में भी ऐसा है कि हमारा जो स्टाफ जो है डिवाइडेड है कास्ट के ऊपर, उस गैंग वाले को किसी ना किसी तरीके से हेल्प करेंगे।
फ़ोन से लोग बात कर लेते हैं।
हम्म।
हाल ही में लॉरेंस बिश्नोई का इंटरव्यू देखा।
आजकल ये इंटरनेट का युग आ गया है, बच्चे इतने आगे हैं, इतने आगे हैं, इनको पता है कि इसको किस तरीके से सिस्टम को डिफीट करना है। और कुछ नहीं तो आपने स्टाफ को थोड़ा सा लालच दे दिया तो स्टाफ क्या करेगा, जाके वो बिजली की तार निकाल दी।
आपने सत्येंद्र जैन का वीडियो देखा मसाज वाला?
हाँ हाँ, उसमें मैंने कमेंट्स भी दिए थे। अगर किसी को बाहर कह देगा तो उनके किसी बच्चे को नौकरी मिल सकती है। पैसे वाले के उसमें आसपास लोग इसलिए मंडराते हैं, आप उससे सारा दिन मालिश करवाते रहो, अपने कपड़े धुलवाते रहो, और अगर आपने किसी के ऊपर अटैक करवाना तो अटैक भी करवा सकते हो। <laughs>
राजनेता कितने आपने देखे Tihar Jail में?
हमारे से पहले तो इंदिरा गांधी रही थी, अमर सिंह आए थे, मुलायम सिंह यादव आए थे। जो भी राजनेता आता है उसकी तीन चीज़ होती हैं कि मुझे सेल मिलनी चाहिए, खाना बाहर का चाहिए, जब भी कोई मिलने वाला है तो उससे मुझे उस टाइम पे मिलवा दो। इन तीन चीज़ों पे सबसे ज़्यादा करप्शन होती है।
सर क्या इसका मतलब जिस बच्चे ने हॉस्टल में रहना सीख लिया वो आराम से आपकी jail में एडजस्ट कर सकता है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
क्योंकि जिस तरीके का माहौल आपने अपनी jail का बताया, ठीक उसी तरीके का माहौल मेरे हॉस्टल में होता था।
देखे
सिपाही ने jail में एक कैदी को कहा कि चलो भाई तुम्हारी फांसी है आज। उसने कहा कि मेरी फांसी तो एक महीने के बाद होनी थी। बोले जेलर साहब छुट्टी पे गए हुए हैं, तो जब छुट्टी पे गए थे तो ये कह के गए थे कि ये मेरे गांव वाला है और मेरी ज़ात वाला है, इसका काम पहले करवाना। <laughs> मशहूर सीरियल किलर Charles Shobhraj.
उस टाइम पे कहते थे कि उसकी इतनी चलती है, आईजी की jail में नहीं चलती जितनी उसकी चलती है।
सिर्फ पैसे की ताकत थी या?
इसको लेडी किलर कहते थे। और मुझे कई बार लगता था अगर मैं भी लेडी होता मैं भी उसके उसमें झांसे में आ जाता। उसका चार्म था, उसका बात करने का स्टाइल का चार्म था, फॉरेनर्स के साथ दोस्ती करता था, इतना जालिम आदमी था, उसकी जो भी बिलोंगिंग्स होती थी उसको लेके भी भाग जाता था।
Afzal Guru की फांसी पे आते हैं।
मैं ना ये चाहूँगा कि जब मुझे फांसी पे चढ़ाया जाए, मैं आपकी आंखों में देखता रहूँ। जब इसको उस पे लेके गए तो ये मेरी आंखों को की तरफ देखता हुआ गया, तो मेरा दिल जो है ना बड़ा भरा हुआ था। तो जैसे ही मैं घर पे गया तो मेरी बेटी थी, मेरी वाइफ थी, हम गले लग के बड़ी देर तक रोते रहे।
पोस्टमार्टम में राम सिंह के पेट में शराब मिली थी।
किसी केस में इतने खिलाफ सेंटीमेंट नहीं देखे जितने निर्भया के केस में पब्लिक सेंटीमेंट देखे थे। मुझे पता था पब्लिक सेंटीमेंट इतने खिलाफ हैं इनके तो इनको jail में मार देंगे। जब मैंने राम सिंह के बारे में बात की तो उन्होंने कहा नहीं, मरने दो ना इसको अगर जहाँ भी जाता है। तो उससे मेरे मन में एक खटका हो गया कि हमारी बॉस भी नहीं चाहती कि इसको कोई प्रोटेक्शन मिले।
चेतावनी, वीडियो में कुछ ऐसी घटनाओं का जिक्र है जो आपको विचलित कर सकती हैं। इन घटनाओं पर चर्चा के दौरान हत्या और आत्महत्या जैसे मुद्दों पर भी बात हुई है।
सबसे अधिक कहानियाँ किन के पास थीं? सबसे अधिक कहानियाँ फक्कड़ों के पास थीं, सबसे अधिक कहानियाँ घुमक्कड़ों के पास थीं। पोस्टमैनों के पास भी पर्याप्त कहानियाँ थीं। चरवाहे कहानियों के बताशे बनाना जानते थे। आदिवासियों के पास कुछ पुरानी कहानियाँ थीं। नौकरशाहों के पास गोपनीय कहानियाँ थीं। नेता जितनी कहानियाँ सुनाते थे उतनी उनके पास होती नहीं थी। अपराधियों के पास कहने का सलीका नहीं था, लेकिन इंसानी सभ्यता और असभ्यता दोनों के वे स्वयं प्रायः किरदार होते थे और इसीलिए सलाखों के पीछे उनका अतीत, उनकी कहानियाँ, उनकी आप बीती सांस लेती रहती थी। और इसी बीच चुनिंदा लोग, कुछ लोग, कुछ अधिकारी ऐसे होते थे जो उनकी कहानियों को अपने जहन की डायरियों में, अपने दिमाग की नोटबुक में दर्ज किया करते थे। संजय सिर्फ महाभारत में नहीं होते हैं, और जगहों पर भी होते हैं। कुछ जगहों पर उनका नाम सुनील भी होता है। नमस्कार, मैं कुलदीप सरदार, The Lallantop के guest in the newsroom में आज हमारे मेहमान हैं दिल्ली की मशहूर Tihar Jail में 25 साल तक कार्यरत रहे वहाँ के एक्स जेलर, वहाँ के ex law officer Sunil Gupta ji. Sir, बहुत बहुत स्वागत पहले तो, और बहुत शुक्रिया आपने समय दिया।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे बुलाया, इस लायक समझा कि मैं आपके इसमें आऊँगा।
अरे नहीं, बहुत सारे सवाल हैं और Tihar Jail के बहुत सारे राज, बहुत सारे किस्से आज बेपर्दा करने की कोशिश है हमारी, उन पे सब पे बात करेंगे।
<laughs>
आपने 8 फांसियां देखी हैं अपने कार्यकाल में, लेकिन पहला सवाल एक फिल्म से मैं शुरू करना चाहता हूँ। ये नौजवान पीढ़ी बैठी है, मैं भी उसी में हूँ।
हम्म
एक फिल्म आई थी जाने तू या जाने ना, और उस फिल्म में जयसिंह राठौड़ का किरदार है नायक का, और उनके दादाजी ये कहते हैं उनसे, ये बात अपने आप में कई तरह से प्रॉब्लमेटिक भी है, पर वो कहते हैं कि असली राठौड़ होने के लिए तुम्हें जीवन में 3 काम करने होंगे। एक तुम्हें किसी की पिटाई करनी होगी, एक कम से कम एक बार घुड़सवारी करनी होगी, और कम से कम एक बार जेल जाना होगा।
हम्म वेरी गुड।
मैं रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ किसी को, दर्शकों को भी, लेकिन समझने के लिहाज से पूछना चाहता हूँ कि जब कोई व्यक्ति पहली बार जेल जाता है या कम से कम एक बार जेल जाता है, चाहे एक दिन के लिए जाए, 15 दिन, 20 दिन, एक महीने के लिए जाए, तो वो उसके व्यक्तित्व में किस तरह के बदलाव लेकर के आता है या बदलाव लाने की क्षमता रखता है, क्योंकि वो उतना दिन, वो उतना समय वो उन लोगों के साथ गुजारता है जिनको हमारी न्याय व्यवस्था ने समाज में रहने के काबिल नहीं समझा है।
<laughs> हाँ, इसमें देखें, हर एक आदमी की अपनी पर्सनैलिटी होती है। कुछ एक की पर्सनैलिटी ऐसी होती है जो डरपोक किस्म के होते हैं और पहली बार जेल में आए हैं, उनको तो लगता है कि सब कुछ लुट गया, उनका जहान ख़त्म हो गया, अब जी के क्या करेंगे।
जी। जी।
तो वो लोग ऐसे होते हैं, वो सुसाइड करने की भी कोशिश करते हैं। जब नए नए आते हैं तो उनको लगता है सब कुछ ख़त्म हो गया।
हम्म।
कुछ एक लोग होते हैं हैबिचुअल, जो जेल की रोटी नहीं खाएंगे तो उनका ना तो उनकी सेहत ख़राब हो जाएगी और उनको कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा।
जी। हम्म।
उनको जेल में आके मिलना सबसे वो बहुत अच्छा लगता है, एक उनका दिनचर्या का एक हिस्सा है, एंजॉय करते हैं।
एंजॉय करते हैं।
दूसरे वो होते हैं। तीसरे होते हैं कुछ अपनी मर्ज़ी से आते हैं। मैं आपको इसमें बताना चाहूँगा, भगवान कृष्ण सबको पता है जेल में पैदा हुए थे। भगवान कृष्ण मेल थे, ये सबको पता है। आप अगर हमारी जो जेंट्री है, आप जेंट्री के उसमें जाएंगे तो पता नहीं कितनी कहानियाँ बनी हुई हैं, कितनी कहानियाँ बनी हुई हैं। एक कहानी ये 1990 के दशक में एक कहानी बनी कि अगर आपका बच्चा जेल में पैदा होगा तो लड़का पैदा होगा,
जी। अच्छा, ये एक अंधविश्वास बना।
अंधविश्वास। तो हमने देखा कि वैसे मैं आपको बताऊं कि जेल में 15-20 के करीब बच्चे होते हैं, हर साल होते हैं। हमने एक बार देखा 45 बच्चे एक साल में हो रहे हैं। तो इसमें हमने कुछ कुछ बात तो है कि 45 बच्चे हो रहे हैं। तो मेरे डीजी ने मुझे कहा, क्योंकि जेल का रिसर्च का काम सारा मेरे पास होता था, कि उन्होंने कहा कि आप देखो ये इतने, ये ऐसा क्यों हो रहा है।
हम्म।
आपको विश्वास नहीं होगा ये सुन के कि ज़्यादातर औरतें जो हैं जिनका छः महीने सात महीने का पेट था, तो क्राइम करती थी एक्साइज एक्ट का। शराब की जैसे आप अगर दो बोतल घर में रख सकते हो तो पांच बोतल रखवा ली और पुलिस को फ़ोन करवा देते थे अपने अपने किसी साथी से कि इनके घर जो है शराब की पांच बोतलों से ज़्यादा पड़ी हुई हैं। पुलिस आती थी, वो उनको चाय वगैरह पिलाते थे, वो कहते थे हमें अरेस्ट कर लो,
<laughs> ताकि जब गर्भ बच्चा हम्म
हाँ, ताकि वो जेल में, हाँ जेल में चले जाएं। अच्छा, जेल में Tihar jail का जैसे आपने नाम सुना है, कभी अच्छा भी सुनते हो, कभी खुशी कभी गम वाली बात है। तो उन दिनों में Tihar jail का नाम आफ्टर किरण बेदी लोग बड़े इज्जत से लेते थे नाम इसका। तो हमारे यहाँ काफ़ी सारे डॉक्टर थे। अगर कोई जच्चा बच्चा आती थी तो उसको पहले प्री नेटल पोस्ट नेटल सारी जो है वो उनकी इलाज किया जाता था, गोलियाँ वगैरह जो भी देना है उनका पूरी केयर की जाती थी।
तो वो बच्चे को डिलीवर करवाती थी jail में, और उसके बाद जो है करीब एक महीने के बाद जब बच्चा फिट हो जाता था ले जाने के लिए अपनी बेल करवा लेती थी। <laughs> jail की अच्छी बात यह है कि आप जब तक जज साहब को बेल नहीं दोगे, कोई आपका बेल ही नहीं होगा, तो आप बाहर निकल नहीं सकते।
हाँ। एक अंधविश्वास क्या और भी है और वो
अच्छा, तो इसमें वो इसमें इसमें पहले मैं इसको पूरा करूं।
जी जी।
इसमें उनका ये था कि लड़का पैदा होगा, तो वो जिनके लड़के पैदा हो जाते तो वो इसको जाके बाहर और फैलाते थे कि jail में लड़का पैदा होता है।
हम्म।
तो जब हमारे इतने 45 बच्चे हुए तो फिर हमें कहा हमें कुछ तो करना पड़ेगा कि एक आदमी अपनी लाइफ का रिस्क लेके jail में आ रहा है एक लड़के की कामना के लिए।
जी।
तो मैंने फिर जाके उस टाइम पे एक अखबार में, अखबारों में मतलब प्रेस रिलीज मैंने दी, जिसमें बताया कि हमारे एक साल में 45 बच्चे हुए, उस उसमें लड़कियां ज़्यादा थी।
जिनमें से इतने लड़के इतनी लड़की।
<laughs> तो वो दिया। उसके बाद जो है ये, हाँ, तो मैं आपको बता रहा हूँ हमारे समाज में इतनी भ्रांतियाँ हैं।
फैक्ट चेक हुआ उसका।
अब एक भ्रांति है कि अगर आपने jail का खाना खा लिया तो आप ने अगर jail जाना होगा तो आपका jail टल जाएगा, मतलब आपके भाग्य खुल जाएंगे।
हम्म। हाँ, मैंने ये सुना है कि जी, मैंने कुछ क्राइम रिपोर्टर से ये सुना कि कुछ नेतागण, मतलब उन्होंने बिना नाम लिए ये बताया, और Tihar Jail में बेकरी भी है मेरे ख्याल से, बेकरी है, तो वहाँ लोग बेकरी में जाकर के कुछ नेता लोग इसलिए पेस्ट्री ऑर्डर करके खा लेते हैं या केक, कि उन्होंने अगर कुछ कर्म ऐसे किए हों और Tihar Jail आने का जो नसुड, जो पनौती उनकी अगर लगी होगी तो वो मिट जाएगी।
हाँ हाँ, बेकरी भी है। <laughs> हाँ, मैं मैं आपको मैं तो आपको बता रहा हूँ कि आप नाम तो मैं नहीं ले सकता यहाँ पे, हाई कोर्ट के जज, डिस्ट्रिक्ट जज और वकील बड़े बड़े और बड़ी बड़ी हस्तियाँ जो मेरे कंटेक्ट में थीं, बड़ा मशहूर होता था jail की रोटी और दाल, उनको पॉलीथीन में बंद करके उनको दे दो, तो उनको ये होता था, वहम होता था, वहम था ये।
ये होता था आपके समय? हाँ हाँ जी।
एक्चुअली क्या है कि ये सब ये कस्ट, कस्टम होते हैं जो आगे डेवलप होते हैं।
जी।
एक जादू टोने की किताब है जिसको कहते हैं लाल किताब।
जी।
लाल किताब में ये वाली बात लिखी हुई है कि अगर आपने jail का खाना खा लिया और अगर आपके बुरे ग्रह आने वाले हैं तो बुरे ग्रह टल जाते हैं। तो मैंने पता नहीं कितनों को ये रोटी की सप्लाई की है। फिर एक और उनमें एक एक ऐसा ही टोटका है कि जो फांसी का तख्ता होता है उसकी लकड़ी, अगर आपने फांसी के तख्ते की लकड़ी जो है, किसी का बच्चा कमज़ोर है पढ़ाई में या रात को डरता है,
जी।
रात को खूब डर जाता है, रात को सोए हुए सपने गंदे ऐसे लेता है, तो उसको अगर आपने उसके तकिए के नीचे फांसी के तख्ते की लकड़ी दे दी तो उसको ये वाली चीज़ ठीक, वो उसका उसका ये वाला रो, जो रोग होता है वो दूर हो जाता है। अब आप आपको विश्वास नहीं होगा कि हमारा जो फांसी का तख्ता बेचारा था, फांसियाँ तो आजकल बहुत कम होती हैं, बहुत कम होती हैं। तो हमें जब एक बार फांसी देनी थी, किसी एक बहुत मशहूर बंदे को फांसी देनी थी, तो हम फांसी कोठी में गए। फांसी कोठी में देखा तो आधा हमारा फांसी का तख्ता जो ख़त्म हो ख़त्म हो चुका था, काट के ले जाते थे।
तख्ते ही गायब है, हाँ, काट के ले जाते हैं लोग, ऐसा अंधविश्वास।
तो ऐसा अंधविश्वास है।
जी, थोड़ा सा पीछे जाते हैं और सिर्फ एक बातचीत की शुरुआत के तौर पर आप 1981 से 2016 तक Tihar में कार्यरत रहे। एक बार बताइए कि किस पोजीशन पे पहले आए, फिर किन किन कैपेसिटीज़ में आपने jail में काम किया?
देखिए, इससे पहले मैं रेलवे में था, एट्टी एट्टी वन मैंने एक साल जो है रेलवे में काम किया।
जी।
तो रेलवे का काम मैंने इसलिए छोड़ा कि वहाँ पे आपकी ट्रांसफ़र, बहुत बड़ा एरिया होता है जहाँ आपकी ट्रांसफ़र हो सकती है दिल्ली से बाहर।
जी।
मैं चाहता था दिल्ली में रहना, क्योंकि जब आप दिल्ली में पैदा हुए हो तो आप चाहोगे कि आप दिल्ली में रहो।
हम्म।
तो उस समय पे Tihar की नौकरी में मैंने कंपटीशन क्लियर कर लिया था, तो यहाँ मेरे को सिलेक्शन के लिए कह रहे थे कि आप एक सहायक अधीक्षक की पोस्ट होती है तो उसके ऊपर आप आ सकते हो, आना चाहो तो। तो जैसे होता है ना, एक जवानी में आपको पुलिस की वर्दी पहनने का बड़ा शौक होता है <laughs> तो मुझे भी शौक था। तो मैं आया, तो जब Tihar में आया मैं बड़ा पतला लग, बहुत पतला था। मेरी चेस्ट मेरे ख्याल मैंने पूरी कोशिश कर ली फुलाने की, तो <laughs> वो बत्तीस नहीं हो रही थी।
<laughs> अच्छा।
तो उन्होंने मुझे रिजेक्ट कर दिया, जो इंटरव्यू बोर्ड था उन्होंने रिजेक्ट कर दिया कि आपकी ये चेस्ट पूरी नहीं है तो आपको नहीं हम कर सकते। मैंने कहा भैया खाली वन फोर्थ का है, पौने बत्तीस है, बत्तीस आप कर लो। वो कहने कि जब हमें छत्तीस वाले मिल रहे हैं, पैंतीस वाले मिल रहे हैं, तो हम आपको क्यों लेंगे, क्योंकि मेरी कोई अप्रोच वगैरह थी नहीं। तो उसके बाद उन्होंने भेज दिया। उसके बाद फिर मुझे एक मैसेज आया कि आपने इंटरव्यू बोर्ड के आगे जो है अपीयर होना है, जिसमें कि चीफ सेक्रेटरी और ये सारे लोग बैठते हैं दिल्ली गवर्नमेंट के। तो मेरे को मन में पूरा था कि इन्होंने मुझे सिलेक्ट तो करना नहीं, क्योंकि मैं ज़रूरत से ज़्यादा पतला हूँ, तो इन्होंने सेलेक्ट तो मुझे करना नहीं है। तो मैंने कहा चलो चले जाते हैं, सरकारी नौकरी तो ऑलरेडी मैं कर रहा था। तो मैंने कहा कोई नुकसान, हाँ नुकसान तो मुझे कुछ होना नहीं है, तो चलो चले जाते हैं।
रेलवे में कर रहे थे।
मैं वहाँ गया तो उन्होंने मुझसे पूछा, जो प्रश्न वगैरह पूछे, मैंने बड़ा आ, कोई मेरा इंटरेस्ट नहीं था, तो मैंने उल्टे सीधे ही जवाब दिए।
फिर बड़ा हैरान कि उन्होंने मुझे सेलेक्ट कर लिया। <laughs> तो इसको डेस्टिनी भी कहते हैं कि उन्होंने मुझे सेलेक्ट कर लिया।
फिर सुपरिटेंडेंट बने आप jail?
हाँ, मैं jail में सुप्रिटेंडेंट बना। तो उससे पहले मेरा एक और किस्सा हुआ कि जब मैं आया तो हमारा फर्स्ट बैच था दिल्ली का, जिसने Tihar का, Tihar को संभालना था, ऑफिसर्स का फर्स्ट बैच था। उससे पहले जो हरियाणा, पंजाब से और यूपी से ऑफिसर आते थे डेपुटेशन पे, वो इसको jail को संभालते थे। इवन हमारा सुपरिटेंडेंट जो है वो भी हरियाणा कैडर का था, एचपीएस कैडर उसकी थी। डिप्टी सुपरिटेंडेंट भी सारे जो है ये हरियाणा और यूपी के थे। जब मैं गया तो जो सुपरिटेंडेंट था वहाँ पे, उसने मुझे बुलाया, तो कहने लगा आप किस उसके लिए आए? मैंने कहा जी मैं सहायक अधीक्षक पद के लिए आया हूँ। वो कहता है यहाँ तो कोई वैकेंसी नहीं है। वो मैंने कहा मैंने आपको इन्फॉर्म किया था कि मैं जो है इसमें दो महीने बाद ज्वाइन करूँगा। अच्छा, मैंने भी बड़ा कैजुअली इन्फॉर्म किया था, एक पोस्ट कार्ड लिख के डाल दिया था इनको। अब उसका मेरे पास कोई एविडेंस नहीं था, मैंने पोस्ट कार्ड लिख के इनको जो डाला था।
जी।
तो कहते हैं हमारे यहाँ तो कोई पोस्ट ही नहीं है, तो आपने क्यों? मैंने कहा यार मैं रेलवे की नौकरी छोड़ के आ रहा हूँ, मेरी इतनी अच्छी वहाँ जॉब थी, लीगल एडव उसका वहाँ करता था काम मैं।
जी।
तो वो कहते हैं नहीं नहीं यहाँ कोई पोस्ट नहीं, आपने क्यों छोड़ी रेलवे की नौकरी? मैंने कहा आपने छुड़वाई है तभी मैंने छोड़ी है। तो वो कहते हैं नहीं। तो मैं फिर बाहर बैठ गया जाके। तो इतने में एक बड़ा जेंटलमैन आया, बहुत जेंटलमैन बंदा था, टाइटू लगाई हुई थी उसने। तो मैं बाहर बैठा हुआ था उस पर, तो मैं बड़ा निराश सा था, मेरे को तो ऐसा लग रहा था जैसे ज़मीन वही फट जाएगी और मैं नीचे चला जाऊंगा। <laughs> मतलब आप यंग एज में आते हो आप, तो आपको कह रहे हैं नौकरी नहीं है, और एक नौकरी आप ऑलरेडी बड़ी मुश्किल से उन्होंने रेजिग्नेशन एक्सेप्ट किया था। तो बड़ा जेंटलमैन आया, तो मैं उसको देख के खड़ा हो गया। मैंने कहा ये शायद कोई ऑफिसर है jail का, तो मुझे लगा कोई आईजी लेवल का होगा, क्योंकि उसके साथ भी एक दो लोग और थे। तो कहने लगा, मैं उसको देख के जब खड़ा हुआ तो उसने मुझे कहा कि how you have come here. मैंने रिप्लाई दिया I have come here to join the post of assistant superintendent. वो कहते हैं no I know, I know you have come, you are officer here, you have come for the joining, but I know this superintendent jail, he will harass you, he will not take you on the job. So मैं तो सोच रहा था वो कोई jail का बड़ा ऑफिसर है तो ये हेल्प करेगा। कहते ओके you wait here.
I will get you join. मैं हैरान, मैंने कहा चलो भगवान ने ऊपर से एक ऑफिसर भेज दिया जो मुझे नौकरी ज्वाइन करवा रहा है। थोड़ी देर में वो आया और उसने मुझे ज्वाइनिंग लेटर दे दिया, कहने कि आप इसके बेस पे ज्वाइन कर लो। मैंने कहा वाकई ये फरिश्ता है। मुझे बाद में पता चला वो Charles Shobhraj था।
अच्छा।
वो Charles Shobhraj था और उन दिनों में ये था कि Charles Shobhraj he is ruling Tihar jail. बड़े किस्से आते थे Charles Shobhraj is ruling Tihar jail. उसका नाम वगैरह मैंने अखबारों में पढ़ा हुआ था, पर मैंने ये कभी भी नहीं सोचा था कि मुझे साक्षात उसके दर्शन हो जाएंगे।
मशहूर मशहूर सीरियल किलर Charles Shobhraj.
पहले हाँ हाँ पहले दिन ही मुझे उससे जो है दर्शन हो जाएंगे। But he was so nice, मतलब उसका बोलने का स्टाइल ऐसा है, जिस तरीके से वो बात करता था उससे बिल्कुल वो तो सुपर ऑफिसर लगता था। हमारे ऑफिसर तो सारे लल्लू लगते थे, वो सुपर ऑफिसर लगता था। टाई टू लगा के कोट वगैरह पहन के और जिस तरीके से वो राउंड ले रहा था, क्योंकि राउंड तो एक ऑफिसर ही ले सकता है।
आपने कहा है कहीं कि वो उससे जो मिलने वाले लोग आते थे उनमें महिलाएं ज़्यादा होती थी और बहुत बन ठन कर परफ्यूम लगा करके उनसे मिलने के लिए जाता था।
हम्म हम्म हाँ, वो उसको एक तरह का लेडी किलर भी कहते थे Charles Shobhraj का। अभी Charles Shobhraj का फ़ोन भी मुझे आया था, तो अभी वो नेपाल जेल से जब छूटा है तो उसने मेरी किताब पढ़ी।
<laughs> अच्छा।
<laughs> तो वो कह रहा था, क्योंकि मेरी किताब के ऊपर आगे फिल्म भी बन रही है, तो वो कह रहा था कि मैं इसको प्रमोट करने के लिए आऊँगा और किताब को प्रमोट करने के लिए भी आऊँगा।
जी।
मैंने कहा भैया आ जा, बहुत अच्छी बात है, तेरी ज़रूरत है। <laughs> तो आ, वो था, उसकी इतनी चलती थी उस टाइम पे, कहते थे कि उसकी इतनी चलती है, इतनी आईजी की नहीं चलती। उस टाइम पे हमारा आईजी सिस्टम था, कहते थे इतनी आईजी की जेल में नहीं चलती जितनी उसकी चलती है।
हम्म। पर वो क्या मतलब वो सिर्फ पैसे की ताकत थी या इन्फ्लुएंस कोई कुछ कुछ खास लोगों से ज़्यादा पहचान थी?
इसका देखें क्या था कि इसको लेडी किलर कहते थे, और मुझे कई बार लगता था अगर मैं भी लेडी होता मैं भी उसके उसमें झांसे में आ जाता। उसको उसका चार्म था, उसका बात करने का स्टाइल का चार्म था, शक्ल उसकी भगवान की दी हुई काफ़ी सुंदर थी, और जैसे गोरे चिट्टे और विदेशी जैसे नैन नक्श होते हैं, बड़े शार्प नैन नक्श वो थे।
एक चार्म था उस जी।
उसका क्या था कि उसके ऊपर उस टाइम दो तो मर्डर के केस चल रहे थे, बाद में मुझे पता चला रेप के थे। वो उसको लेडी किलर इसलिए कहते थे कि उसने अपना मेन जो कार्य क्षेत्र जो है गोवा रखा हुआ था, जो क्राइम क्षेत्र जो है वो गोवा था। गोवा में जो फॉरेन फॉरेनर लड़कियां आती थी उनके साथ वो दोस्ती करता था।
हम्म।
और मैंने आपको बताया था ना, कोई भी लेडी जो है वो, मैं कहता हूँ किसी भी लेडी को इम्प्रेस कर लेता, चाहे वो बूढ़ी है चाहे जवान है चाहे लड़की बच्ची है, सबको इम्प्रेस कर लेता था।
इम्प्रेस कर लेता था उनको।
मैं कई आपके बड़े बड़े जर्नलिस्ट के नाम जानता हूँ जो उसके साथ जिनके रिलेशन थे, बहुत जर्नलिस्ट बड़े बड़े सीनियर हैं, अभी भी हैं। तो ये क्या करता था, दोस्ती करके फॉरेनर्स के साथ दोस्ती करता था, उनको फिर डिनर वगैरह पे बुलाता था, डिनर पे बुला के उनको कुछ नशे की चीज़ खिला देता था। ये शुरू से इसका मोडस ऑपरेंडी रहा था, नशे की चीज़ खिलाता था, नशे की चीज़ खिला के वो लड़की जो है बेहोश हो जाती थी।
हम्म।
तो ये जाके फिर जो इसने कुकर्म है उसके साथ कुकर्म करता था। कुकर्म करने के बाद इतना जालिम आदमी था, उसकी जो भी बिलोंगिंग्स होती थी उसको लेके भी भाग जाता था, उसका रुपया पैसा जो भी होता था सब लेके भाग जाता था। तो ये इसका करेक्टर था। तो ऐसी जेल में जब इसके पास लड़कियां आती थी, जैसे कोई वकील है, कोई वकील आई तो उसको इसने वो कर लिया, उस ये सस्ते टाइम पे जो है ये पचास रुपये देता था। जो वकील इसके पास आता था, ये मैं बात आपको कर रहा हूँ eighty one, eighty two, eighty three, कई जर्नलिस्ट जो आज की डेट में आपके न्यूज़ चैनल के हेड बने हुए हैं वो उसको मिलने आते थे वहाँ पे। पचास रुपये मेरे सामने देता पैसे, तो क्योंकि इनको हम जो जितने पैसे होते हैं इनके वो जेलर के पास होते हैं, पैसे हमसे लेता था ये, वह जेलर पैसे हम उसको पचास रुपये पकड़ा देते थे वो न्यूज़ वाले को।
वाया जेलर पैसे देने होते।
वो जाके फिर अगले दिन हम देखते थे अखबार में खबर छपी हुई थी होती थी कि Charles Shobhraj आज कोर्ट में गया और आज की ये प्रोसीडिंग हुई, ये सारा उसमें अखबार में लिखा हुआ होता था। तो जिस दिन खासकर जब इसको मिलने के लिए लेडीज़ आती थी, उस ने काफ़ी परफ्यूम वगैरह लगा के, अच्छे जूते वगैरह पहन के, कई तरीके के इसने जूते रखे हुए थे अंदर जो उस टाइम पे अलाउ थे,
अच्छा,
कई तरह के जूते रखे, अब नहीं है, अब इन्होंने उसको दो, दो नंबर हाँ उसको हाँ उसके नंबर कपड़े जैसे अब इन्होंने कर दिया कि आप चार जोड़े रख सकते हैं, उस टाइम पे आप जितने मर्जी कपड़े रखो आपको कोई वो नहीं होती थी।
अभी नहीं अलाउड है ज़्यादा। नंबर ऑफ कपड़े आप कितने रख सकते हैं वो है।
तो ये जो है जब किसी लड़की ने आना होता तो मैं, क्योंकि मैं उस टाइम पे डिप्टी सुप्रिटेंडेंट था और मेरे कमरे में ही मुलाकात होती थी, तो ये उनको जो भी आज प्रेस वाली आई या दूसरी आई तो उनके पास बैठता था और अपनी स्टोरी वगैरह जो है, अपनी जो भी इसने कहानी कहनी होती थी कहता था। और सेंट इतनी तेज़ लगा के आता था कि इवन जो मैं दूर बैठा होता था मेरा भी नाक जो है उसमें <laughs> वो हो रहा होता होता था कैसी सेंट लगा के आया। तो अलग अलग सेंट ये लगा के आता। तो बहुत ज़्यादा इसका लेडीज़ के लिए तो बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन था और बहुत सारी लेडीज़ इसको मिलने के लिए, कोई कॉलेज की प्रोफेसर होती थी वो आती थी, हैदराबाद यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर होती थी वो आती थी, क्योंकि लेडी चार्मर तो था ही है।
अच्छा, एक बार एक चीज़ और कि हमने शोले फिल्म में एक डायलॉग सुना था, मतलब वो हमारा एक तरह से जेलर से एक पहला परिचय था, हालांकि उसमें वो हास्य अभिनेता के तौर पर है कि हम, हम अंग्रेज़ों के ज़माने के जेलर हैं, लेकिन अगर सिर्फ इस वाक्य को देखें तो ऐसा लगता है कि इसका मीनिंग ये रहा होगा कि हम अंग्रेज़ों के ज़माने के जेलर हैं, यानी हम बहुत सख्त हैं।
हम्म।
तो जेलर को कैसा होना होता है, मतलब वो आ, क्या नरम व्यवहार के जेलर हो भी सकते हैं क्या, मतलब अफोर्ड एग्जिस्ट भी करते हैं क्या, कि या स्ट्रिक्ट ही होना उनकी नियति है?
देखिए, आप अगर बॉलीवुड में जाएंगे, अगर पुरानी फिल्में आप देखेंगे ना, तो सबसे पहले एक पिक्चर आई थी जेलर साहब, उसमें सोहराब मोदी जो है उस टाइम के जो थे वो जेलर बने थे।
हम्म।
एक जेलर की जो कंसेप्ट आपके सामने आती है ना, आती है कि बड़ा खतरनाक खूंखार होगा, बड़ी बड़ी मूछें होंगी, है ना, बहुत आपसे रोब से बोलेगा, आपसे सॉफ्ट तो आपके साथ हो ही नहीं सकता। तो जनरली जेलर ऐसे होते थे। मुझे याद है पुरानी जितनी भी बॉलीवुड की मूवी हैं जो ज़्यादा हिट हुई हैं, उसमें जेल का ज़रूर कोई ना कोई वो होता था, सीन होता था जो कि बड़ा पॉपुलर होता था। जैसे पुलिस स्टेशन, जेल, कोर्ट, ये सीन तो मतलब एक फार्मूला फिल्मों में हर एक में होते होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो जो अंग्रेज़ों के टाइम के जेलर का मतलब ये है कि आप देखें, हर एक चीज़ में विकास हुआ इंडिया में, हर एक चीज़ का विकास हुआ, पर एक जेल ऐसी थी जिसका विकास नहीं हुआ। जेल में जब मैंने ज्वाइन किया उन्नीस सौ इक्यासी में, तो अठारह सौ चौरानवे का प्रिजन मैनुअल था। अठारह सौ चौरानवे, देखो अंग्रेज़ों ने कब बनाया होगा ये, वो चल रहा था। उस मैनुअल में ये लिखा था कि अगर आप महिलाएं हैं तो आपको फरीदकोट फरीदकोट जेल में रखेंगे। उस टाइम पे जेल जो होता था ये सेंट्रल सब्जेक्ट होता था।
अच्छा।
अगर आप महिलाएं आपको फरीदकोट जेल में रखेंगे, अगर आप बच्चे हैं तो आपको लाहौर जेल में रखेंगे। किसी ने उसको चेंज नहीं किया। उसमें अगर आप मेंटली डिरेंज्ड हैं तो आपको इसमें ये आ, आ, मुल्तान की जेल में रखेंगे। इस टाइप का होता, किसी ने उसको चेंज नहीं किया। जो अंग्रेज़ों के टाइम से चल रहा था वो चल रहा था। जेल जो होता है ये किसी भी गवर्नमेंट का लास्ट प्रायोरिटी सब्जेक्ट होता है। कोई भी गवर्नमेंट होती है, अगर वो हॉस्पिटल बनवाती है, स्कूल बनवाती है या कुछ और ऐसी डेवलपमेंट का वर्क करते हो, उनको वोट मिलते हैं। और अगर आप जेल बनवाते हो तो आपको वोट नहीं मिलते। इसलिए हमेशा जेल जो है पिछड़ा सब्जेक्ट रहता है।
मुझे इस पे बात करनी है जेल रिफॉर्म्स पे और क्या-क्या सुधार की गुंजाइश है, उसमें मुझे आना है।
हाँ, तो इसी में थोड़ी सी थोड़ी सी बात मैं आपको बता दूं इसमें क्या कैसे कैसे शॉर्ट श्रिफ्ट वे में जो है जेल को देखा जाता है।
जी।
तो अठारह सौ चौरानवे का मैनुअल चल रहा था, बहुत उसमें ऐसी ऐसी बातें दी थी जो कि पूरी कभी हो ही नहीं सकती।
तो क्या हुआ कि लोग, कई लोग जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं वो कहते रहते थे कि jail जो है आप आप jail मैनुअल जो है अपना बनाओ। तो मेरा एक्सपीरियंस था, क्योंकि मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी से जो है मैंने कैंपस लॉ सेंटर से एलएलबी की थी, तो मुझे लोग समझते थे यार ये तो बड़ा इंटेलिजेंट होगा ही। हालांकि जिस तरीके से मैंने एलएलबी की थी वो भी अपने में अलग कहानी है। तो मैं जब आया तो jail में काफ़ी इज्जत मिली, क्योंकि मैंने हिंदू कॉलेज से जो है ये बीएससी की थी। यहाँ से वो सब कहते थे यार ये अच्छे कॉलेज से पढ़ के आया तो ये इंटेलिजेंट होगा। तो उन्होंने मुझे आ, ये लिखत पढ़त का काम है, आप कभी भी किसी पुलिस स्टेशन में जाओगे या jail में जाओगे, जो भी ऑफिसर होते हैं उनका लिखत पढ़त में ना हाथ बड़ा कमज़ोर होता है।
हम्म।
तो उन्होंने कहा चलो ये मुर्गा अच्छा आ गया, इसको लिखत पढ़त का काम दे दो। तो इन्होंने मुझे लिखत पढ़त का काम दे दिया, लीगल का सारा काम मेरे पास आता था। अभी मुझे 81 88 में मैं डीएसपी था, तो मुझे एक मैसेज आया कि आपको होम मिनिस्टर ने बुलाया। उस टाइम पे बूटा सिंह जी होम मिनिस्टर होते थे। तो वो कहने लगे सुनील ये ऐसे ऐसे जो है मैंने पार्लियामेंट में बयान दे दिया है कि हम बैसाखी पे, जो उन दिनों अट्ठासी में बैसाखी आनी थी, उसमें हम नया jail मैनुअल जो है एप्लीकेबल कर देंगे, तो ये काम आप ही कर सकते हो। और मैंने कहा पंद्रह दिन दे रहे हो आप मुझे, पंद्रह दिन में jail मैनुअल बनाने में इतना लंबा चौड़ा jail मैनुअल है, पंद्रह दिन में कैसे बनेगा? मतलब किसी भी स्ट्रेच ऑफ इमेजिनेशन में आप बना नहीं सकते थे। उन्होंने मेरे साथ एक डॉक्टर बड़ा ठाकुर थे, उनका वो बड़े एक्सपर्टीज थे, उन्होंने बीएसएफ वगैरह का एक्ट बनाया था, सीआरपीएफ का एक्ट बनाया था, वो भी बड़े तेज थे। कहने लगे आप दोनों ने मिलके बनाना है, आप मानेंगे नहीं, हमने दस दिन में एक जो मैनुअल बनने में सालों साल लगते हैं, हमने दस दिन में jail मैनुअल बनाया। दिल्ली jail मैनुअल उसका नाम रखा उन्नीस सौ अट्ठासी में।
अभी वही जारी है, वही चलता है।
नहीं, तो उन्नीस सौ अट्ठासी में मैंने वो jail मैनुअल वो बनाया दस दिन के अंदर अंदर। फिर वो नोटिफाई हुआ और बैसाखी पे जैसे उन्होंने पार्लियामेंट को एश्योर कर दिया था, तो बैसाखी पे वो हमारा मैनुअल जो है वो इम्प्लीमेंट हो गया। तो अब उसमें बहुत सारी कमियां थी, पर वो वाला मैनुअल आप लगाएं कि दो हज़ार सोलह तक चला, अट्ठाईस साल तक चला।
अच्छा, अट्ठाईस साल चला।
मैं उसी मैनुअल में रिटायर हुआ था।
<laughs> अच्छा।
<laughs> तो दो हज़ार सोलह में फिर इन्होंने नया jail मैनुअल बनाया, वो काफ़ी सोच समझ करके उसमें बनाया।
एक चीज़ और, अ, फिल्म पर ही चूँकि बात हो रही थी और, अ, फिल्मों में जो हमने जेलों को देखा है उसमें कुछ एक चीज़ें हैं जो शायद हैं या नहीं हमें मालूम नहीं है कि हर कैदी ने सफ़ेद और काली धारी की यूनिफॉर्म पहनी हुई है, हर कैदी लगभग चक्की पीस रहा है, इनफैक्ट मुहावरा भी आ गया है कि jail की चक्की पीसना, और जो दाल मिल रही है वो पनियल दाल है, पानी वाली एकदम, जिसमें गोता लगा के आपको दाल खोजनी पड़ेगी इस तरह का।
हाँ, jail की चक्की पीसना। हाँ,
तो फिल्मों ने जो जैसा jail दिखाया है उनसे क्या चीज़ें वैसी हैं और क्या उनसे अलग हैं?
टोटली डिफरेंट है। देखिए क्या है, अंग्रेज़ों के टाइम पे ये वाली चीज़ होती थी कि दाल वगैरह जो है उसमें दाल के दाने ढूंढने पे नहीं मिलते थे, पत्थर होते थे, रोटी में पत्थर होते थे। तो मैं इसमें काफ़ी हद तक मैं अपने आप को भी क्रेडिट देता हूँ, क्योंकि शुरू से देखें जब आप दिल्ली में पढ़े हुए हो, दिल्ली में बड़े हुए हो, एक मिनिमम स्टैंडर्ड है जो आप चाहते हो कि वो चीज़ मेंटेन हो।
हम्म।
तो हमने सबसे पहला अच्छा काम ये किया, जो कि ठेकेदारी प्रथा थी जो ईटेबल्स हमें प्रोवाइड करते थे, जो ठेकेदारी प्रथा थी उसको हमने ख़त्म किया और हमने सीधा ये कह दिया कि जो भी खाने की चीज़ें हैं, जैसे हम घर में मदर डेयरी से ख़रीदते हैं, हम ये सब चीज़ें केंद्रीय भंडार और मदर डेयरी वगैरह इनसे ख़रीदेंगे। आप देखें मदर डेयरी का जो सामान होता है अच्छी क्वालिटी का होता है, वो बड़ा महंगा होता है। महंगा मीन्स कि जो बाहर आप ख़रीद रहे हैं उससे महंगा होता है।
हाँ,
और केंद्रीय भंडार की दालें वगैरह ये सब चीज़ें अच्छी होती हैं। अब पोजीशन ये है, उसके बाद ना देखें जो अंग्रेज़ों का टाइम था उसके बाद धीरे धीरे ट्रांसफॉर्मेशन भी होता गया। उसके बाद ट्रांसफॉर्मेशन एक ये हुआ 1980 में सुप्रीम कोर्ट ने, इससे पहले क्या होता था कि कोई भी कोर्ट होती थी वो कहते थे jail में अगर एक आदमी jail में चला गया तो हम इंटरफेयर नहीं कर सकते। उनका ये होता था jail में चला गया, जो जेलर का काम है देखना, हमारा काम नहीं है, हम कोर्ट हैं। 1980 में जस्टिस कृष्णा अय्यर की एक बेंच ने, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी, उन्होंने कहा नहीं, jail में अगर कैदी कोई शिकायत करता है तो उसको सुनना हमारा काम है, उसको प्रायोरिटी पे सुनेंगे, ये नहीं खाली सुनेंगे, उसको प्रायोरिटी में सुनेंगे। और अगर उसकी जो अगर जो उसने शिकायत की है अगर वो ठीक है तो आप jail सुपरिटेंडेंट को पनिश भी कर सकते हो। यहाँ तक उन्होंने कह दिया।
प्रिजनर्स राइट्स वाली बात जो है।
प्रिजनर्स राइट वाली बात 1980 से ओरिजिनेट हुई। जब उन्होंने ये वाली बात कही, साथ में उन्होंने ये कर दिया कि हर एक jail में एक डिस्ट्रिक्ट जज लेवल का आदमी जो है jail में जाएगा, इंस्पेक्ट करेगा jail को और बताएगा कि खाना वगैरह कैसा है। जब उन्होंने एक डिस्ट्रिक्ट जज लेवल के उसको जो है इंस्पेक्ट करने के लिए कह दिया, तो उसने जब इंस्पेक्ट करना शुरू किया, देखें आप किसी और से डरो या ना डरो, हमारे हिंदुस्तानियों की मेंटालिटी है जुडिशरी से ज़रूर डरते हैं।
हम्म।
तो उन्होंने जब डिस्ट्रिक्ट जज का लेवल का कह दिया, तो ये सबसे हिस्टोरिक स्टेप था 1980 में जो कि इन्होंने कहा।
उससे पहले डिस्ट्रिक्ट जज जो है विजिटर होते थे जेल के, अंग्रेजों के टाइम पे डिस्ट्रिक्ट जज पर वो विजिट कभी करते नहीं थे। सुप्रीम कोर्ट ने मैंडेटरी कर दिया कि आप दो महीने में एक बार जेल को विजिट जरूर करोगे।
तो उससे खाने पीने और ये व्यवस्थाएं ठीक हो गई सब।
उसके बाद हाँ हाँ उसके बाद उसका ये आलम हुआ, उनके आने के बाद, डिस्ट्रिक्ट जज के आने के बाद हमारी दाल जो है पहले जो 20 ग्राम हम एक प्रिजनर को देते थे, वो दाल 90 ग्राम हो गई दिन की, एक दिन की, 45 ग्राम दोपहर को, 45 ग्राम रात को। जो सब्जी आलू वगैरह ही खिलाते थे और कोई सब्जी हम इनको नहीं खिलाते थे, वो सब्जी 250 ग्राम हो गई, सवा सौ ग्राम दिन में, सवा सौ ग्राम रात में।
हम्म।
आटा जो कि उस टाइम पे 250 ग्राम होता था, उसको 450 ग्राम कर दिया। तो उसका नतीजा ये हो गया कि प्रिजनर्स ने हमें ये कहना शुरू कर दिया कि आप दाल जो है इतनी गाढ़ी देते हो, हमें थोड़ी कम गाढ़ी दो। जो पहले पानी वाली होती थी, उन्होंने कहा कि हमें कम गाढ़ी दाल दो।
यूनिफॉर्म कब तक चली? अभी चलती है या उसमें है सभी लोग?
यूनिफॉर्म अभी भी है, यूनिफॉर्म तो जब तक जेल है तब तक रहेगी।
तो वो सज़ा याफ्ता और अंडर ट्रायल दोनों लोग यूनिफॉर्म पहनते हैं?
नहीं, जो अंडर अंडर ट्रायल जैसे हम सारे बैठे हैं, हम सारे अंडर ट्रायल वाली यूनिफॉर्म बैठे हैं।
सिर्फ सज़ा याफ्ता। हम्म।
अंडर ट्रायल अपनी यू, नॉर्मल यूनिफॉर्म में बैठ सकता है, पर उसमें एक पफी शूज़ जो होते हैं वो नहीं पहन सकता, या जीन्स जिसमें काफ़ी सारी जेबें होती हैं जो होती हैं वो नहीं पहन सकता, हाँ, ताकि छुपा के ना आ जाए, मतलब सिक्योरिटी वालों को ज़रा कम मेहनत करनी पड़े उसको सर्च करने की।
नॉर्मल, हाँ। हम्म। अच्छा, कि जेब में कुछ छिपा के आप आसान, हाँ।
तो उसके सजाए याफ्ता जो है उनकी पहले धारी वाली वो होती थी, सफ़ेद वो होती थी, हाँ सफ़ेद जेबरा वाली, और सिर पे टोपी होती थी।
सज़ा याफ्ता की अभी यूनिफॉर्म सफ़ेद काली जेबरा वाली। हम्म।
तो हमने कहा यार ये मॉडर्न उसमें जो है ना अच्छी नहीं लगती है ना। और हमारे पॉलिटिशियन ने भी सोचा, क्योंकि इतने पॉलिटिशियन फ्रीक्वेंटली जो जेल में आ रहे थे, आईएएस आईपीएस इतने जेल में आ रहे थे, आईएएस आईपीएस बहुत आते हैं जेल में, तो उन्होंने कहा यार इसको थोड़ा सुधार करना चाहिए।
हाँ, उनका तो आना जाना है जी।
तब हमने एक तरह का सफ़ेद जो हमारी जो ड्रेस है, जैसे आम कुर्ता पजामा सफ़ेद आप पहनते हैं खादी का, उस टाइप का, उस टाइप का।
अच्छा, उस तरह का। और चक्की पीसना कब बंद हो गया मतलब?
चक्की पीसना देखिए अंग्रेज़ों के टाइम पे होता था।
हम्म।
उसमें क्या होता था कि चक्की के दो पार्ट वाली बड़ी पत्थर की चक्की होती थी जिसको पीसते थे। ये एक तरह की सज़ा होती थी।
हम्म।
कैदी को जब सज़ा देते थे तो उसको चक्की पीसने पे लगा देते थे।
अब उसकी जगह दूसरे मेहनत के काम है, फर्नीचर का काम और इस तरह के काम होते
अब उसकी जगह अब कोई चक्की है नहीं। अब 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 हाँ, अब फर्नीचर का काम या दूसरे काम हो गए हैं।
हम्म।
अब यह है कि चक्की की जगह पे वहाँ पे आप देखें, जिस जगह जिसको चक्की, अब हम सेल को चक्की कहते हैं। अब जेल की भाषा है, जेल में सेल को अभी भी चक्की कहते हैं, है ना।
अच्छा।
चक्की इसलिए कहते हैं कि पहले सेल के अंदर चक्की होती थी जिसमें बैठ के पीस के वो, वो होता था।
आ,
अब सेल को चक्की कहते हैं और सेल बिकती हैं,
बिकती हैं।
बिकती हैं।
अच्छा।
अगर सपोज कोई भी वीआईपी आदमी अगर जेल में आया है तो उसके रोटी कपड़ा मकान तीन चीज़ें होती है ना, एक आदमी की रिक्वायरमेंट होती है, बेसिक रिक्वायरमेंट है। मकान के लिए वही कहेगा मुझे सेल में सेल में रखो। सेल का मतलब ये होता है कि छोटे मतलब आप सोलह बाई दस की लगा लो, एक स्ट्रक्चर होता है, उसमें क्या होता है एक तरह की प्रिवेसी होती है।
सलाखें होती हैं उसमें या सलाखें होती हैं?
हाँ, सलाखें तो होती हैं, प्रिवेसी होती है उसमें। मतलब आप, आप अकेले अगर सेल में बंद हो रहे हो तो वो कहते हैं कि मेरे को और लोगों से अलग रखा हुआ है, प्रिवेसी होती है। इसलिए आपको सबसे ज़्यादा पैसे जो अगर वो जो रिश्वत चलती है इस काम के लिए चलती है।
हम्म।
वो कहते हैं हमें सेल दे दो, अलग सेल दे दो भाई, कल अलग कमरा हो गया।
बाकी लोग एक हॉल जैसे में एक साथ रहते हैं।
बाकी लोग एक हाल जैसे जैसे ये हाल है ऐसे ऐसे होता है सेल उसका, जैसे आपके बॉस का जो एक कैबिन होता है वैसे सेल होती है।
बड़ी सुंदर व्याख्या कर दी आपने। <laughs> हम सब बाहर भी जेल में ही बंद हैं, ये एक अलग तरह की जेल है खैर। लेकिन हाँ, एक चीज़ ये आखिरी आखिरी इच्छा पे हमारे एक लिसनर ने भी हमें कहा, दर्शक ने, कि इस पे पूछेगा कि आखिरी इच्छा की वजह से हम चुटकुला सुनते थे कि जनवरी का समय था और एक किसी की फांसी होनी थी और उससे आखिरी इच्छा पूछी गई और उसने कहा मुझे तरबूज खाने हैं।
बाहर भी जेल है वो तो, वो जेल छोटी है, ये बड़ी जेल है।
अब जनवरी में तो तरबूज मिलते नहीं, छः महीने फांसी डालनी पड़ी।
हम्म।
वो तो चुटकुला है, लेकिन ये आखिरी इच्छा वाला एकदम हर बार फॉलो होता है क्या, और कोशिश की जाती है कि उसको पूरी कर दिया? नहीं होता।
ये मन गढ़ंत है, ये मन गढ़ंत है। अगर आखिरी इच्छा वही कहते हैं कि मेरे को छोड़ दो <laughs> तो क्या क्या करोगे आप? <laughs> तो आखिरी इच्छा में का मतलब देखो क्या होता है। आखिरी इच्छा ये नहीं पूछी जाती तूने क्या खाना है। एक आदमी को जब पता है कि मैं कुछ एक घंटे में मैं संसार में नहीं होऊंगा तो वो ये नहीं कहेगा मैंने ये खाना है, ये खाना है, ये खाना है, ये सारी कहानियाँ बनी हुई हैं। आखिरी इच्छा का मतलब ये होता है कि एक मैजिस्ट्रेट आता है, जब फांसी हो रही होती है, फांसी वाले दिन एक मैजिस्ट्रेट आता है, वो उस प्रिजनर से पूछता है कि तेरी कोई प्रॉपर्टी तो नहीं है, कोई प्रॉपर्टी है जो तू किसी के नाम पे करना चाहता है, वो आखिरी इच्छा होती है।
हाँ।
अगर किसी का रुपया पैसा है, कोई मकान है, वो जो मैजिस्ट्रेट को बताएगा कि ये मकान मैं इसके नाम पे करना चाहता हूँ, ये पैसा इसके नाम पे करना चाहता हूँ, सोना इसके नाम पे करना चाहता हूँ, वो आखिरी इच्छा होती है। ये आखिरी इच्छा ये तो सब फिल्मों ने बनाई होती हैं।
लेकिन ये थोड़ा एक मैं अफजल की फांसी पे भी आऊँगा। आपने लिखा है कि उसने चाय मांगी थी, मिली नहीं थी, और उसके बाद आपकी आंखों में आंसू भी आ गए थे।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ।
मैं आऊँगा उस पर, लेकिन थोड़ा कैदियों के मनोरंजन के बारे में बात करना चाहता हूँ। जैसे एक चुटकुला ये है कि एक आदमी पहली बार जेल पहुंचा, पहला दिन था उसका, पहली रात थी इनफैक्ट, और उसने फिर सुना कि अलग अलग सेल से नंबर्स की आवाज़ आ रही है। एक सेल से आवाज़ आई कि उनचास और उसके बाद ठहाका लगता है, फिर अगली सेल से आवाज़ आई अट्ठासी और फिर ठहाका लगता है। तो ये पूछता है कि भाई ये क्या माजरा है कि नंबर्स हैं और लोग हंस रहे हैं। बोले कि हमने हर नंबर के साथ एक चुटकुला असाइन किया हुआ है, तो दोबारा सुनाने की जहमत कौन करे, तो हम नंबर बोल देते हैं और हंस लेते हैं।
अच्छा। हाँ हाँ।
बोले मैं भी ट्राई करूं एक बार। बोले हाँ करो। तो ये बोलता है कि 103 और ये देखता है कि जैसे बर्तन भांडों में भूचाल आ गया, इतनी ज़बरदस्त हंसी, लोग पीठ के बल लेट के हंस रहे हैं, कोई दीवार पे अपनी पीठ घिस रहा है, पागलों की तरह हंस रहे हैं, डबल लाफ्टर।
हाँ हाँ। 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 हाँ हाँ हाँ।
तो कहते हैं ये वाला चुटकुला कौन सा है सुनाओ। तो कहते हैं कि ये पहली बार सुना है।
हाँ।
<laughs> तो मुझे लगा कि ये अच्छा टाइम पास के लिए अच्छा मनोरंजन है अगर इस तरह की एक व्यवस्था जेल में हो।
<laughs> हाँ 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 हाँ।
पर क्या करते हैं मनोरंजन के लिए?
देखिए, सबसे बड़ा मनोरंजन ये होता है, आप किसी कैदी को देखेंगे ना, जब पहले दिन जेल में गया रो रहा होता है, आप हफ्ते बाद उसको मिलेंगे, वो ठहाके लगा रहा होगा, हंस रहा होगा, बस ये जरूर कह रहा होगा मुझे बाहर निकाल लो। जैसे कोई एक प्रिजनर आता है, कोई नया, मैं, मैं नए प्रिजनर की बात कर रहा हूँ, हैबिचुअल के लिए तो घर होता है, वो आते रहते हैं जाते रहते हैं, उनकी बात मैं नहीं कर रहा। नया प्रिजनर जैसे जेल में गया तो वो जैसे ही अंदर जाएगा, वो जाके रोता हुआ जाएगा। सबका एक ही डायलॉग होता है कि पुलिस ने हमें गलत फंसा दिया, पुलिस ने गलत फंसा दिया, पुलिस पैसे मांग रही थी, पैसे हमने दिए नहीं, पुलिस ने हमें जेल में भेज दिया। जैसे ही वो आते हैं जेल में तो वो फिर आके, जो जैसे आपने बताया एक बैरक होती है, जैसे ये पूरा ये बैरक है, अब बैरक में यहाँ सौ दो सौ लोग हैं इसमें, वो आएगा एक से बात करेगा, कहेगा भाई तू किस केस में आया, या रो रहा होगा तो जो दूसरा प्रिजनर होगा वो पूछेगा किस केस में आया, वो कहेगा यार मुझे रेप के केस में फंसा दिया और ऐसे ऐसे मेरी तो ज़िंदगी तबाह हो गई।
हम्म।
वो कहता भाई मेरे साथ भी ऐसे हुआ है, मैं भी ऐसे ही फंस गया और मेरे तो घर में मेरी माँ मर गई इसी उससे, जैसी मैं जेल में आया मेरी माँ मर गई, मेरा भाई सड़क के ऊपर आ गया।
हाँ, तो वो एक रिलेट कर लेते हैं कि इमोशनल कनेक्ट आपस में बना लेते
हाँ, और वो रिलेट करते कहता है यार मेरे साथ तो ये वाली बात नहीं हुई, मेरी माँ तो जो है आ, नहीं मरी। वो सोचता है यार मैं इससे तो बेटर हूँ। तो यहाँ से उसकी काउंसलिंग शुरू हो जाती है
हैं। हम्म।
और धीरे धीरे जब और लोगों से मिलता है, सब अपने अपनी कहानियाँ बनाते हैं कि मैंने ऐसे किया, मैंने ऐसे किया, मैं भी गलत आ गया, पुलिस पैसे मांग रही थी, सबका एक ही कहानी होती है। फिर उसको कहते उसको लगता है यार मैं अकेला अभागा नहीं हूँ, <laughs> ये भी मेरे साथ अभागे हैं और हम सारे एक ही जगह इकट्ठे हुए हैं।
हम्म।
तो बस फिर दूसरे दिन वो थोड़ा नॉर्मल होता है, दो दिन उसने खाना नहीं खाया होता, तीसरे दिन वो खाना खाना शुरू करता है।
थोड़ा नॉर्मलाइज हो जाता
और चौथे पांचवें दिन ठाके लगा रहा होता है। और अगर एक महीना वो jail में रह जाएगा तो गारंटीड उसका वेट जो है एक किलो तो बढ़ जाएगा।
अच्छा। एक चीज़ और कि मतलब ये आपने जैसे ये कहा कि अलग-अलग हायरार्की भी होती है क्या अपराधों के हिसाब से, कि बात की पहले दिन कोई पहुंचा, भाई तुमने क्या किया, बोले मैंने, मैं किसी की जेब काटी थी, मैंने डकैती की थी। मर्डर वाले जो है भाव नहीं देते हैं चोर उचक्कों को, जेब कतरों को, ऐसा है क्या? मतलब कि
बिल्कुल आपने ठीक कहा। देखें क्या है, jail अगर जो चलाते हैं ना तो आपको हैरानी होगी बड़ी सुन के। जैसे आप ये अपना Newsroom चला रहे हैं या जो आप कर रहे हैं, ये आपके ऑफिसर चलाते हैं, है ना, या आपके आप खुद मिलकर चलाते हैं, पर ऑफिसर का काफ़ी रोल होता है।
जी।
jail जो चलाते हैं वो प्रिजनर खुद चलाते हैं। आप कहेंगे कैसे चलाते हैं jail?
अच्छा, उसका किचन, उसका काम और उस
उसका काम, क्योंकि एक तो सारा खाना जो बनता है वो सारा प्रिजनर चलाते हैं, प्रिजनर बनाते हैं। हमारे यहाँ कोई पेड लेबर का वो नहीं है, प्रिजनर ही जो है खाना बनाते हैं। जो मर्डरर होते हैं, जो आपने कहा ना एक क्लास है, मर्डरर अपने आप को सुपर बॉस समझते हैं।
हम्म।
मर्डर बात करेगा ना आपसे, वो सपोज जैसे मैं था, मैं जब गया वहाँ पे तो बड़ा डरा हुआ था,
हम्म।
तो एक मर्डरर मेरे पास आया, तो एक सिगरेट की डब्बी, उस टाइम पे सिगरेट जो है अलाउ होती थी jail के अंदर, हम बेचते थे। सबसे ज़्यादा जो हमें रेवेन्यू अर्न होता था कैंटीन से तो सिगरेट से ही होता था, तंबाकू चीज़ों से होता। तो वो आया तो मुझे वो सिगरेट की डब्बी उसने मेरे आगे कर दी। जब मेरे ऑफिस में आएगा तो तब इतनी सिक्योरिटी नहीं होती, तो उसने सिगरेट की डब्बी मेरे आगे कर दी।
हम्म।
तो मैंने कहा भैया मैं तो सिगरेट पीता नहीं।
हम्म।
तो नहीं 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 लो आप पियो, आप सर एक पी लो, एक पी लो, एक। मैंने कहा यार मैं नहीं पीता सिगरेट। फिर वो भाग गया। तो फिर मैंने उसको खोल के देखा तो उसमें सौ रुपये का नोट था सिगरेट की डब्बी में।
हम्म।
तो फिर मैंने ना उसको बुलाया प्रिजनर को, मैंने कहा तू ये बता, तू मुझे सौ रुपये किस लिए देना चाहता था, कोई बात होगी ना, देना चाहता होगा।
हम्म।
कहने लगा जी मैं चाहता हूँ कि आ, मुझे जो है टीवी सेट आप दिलवा दो, अलाउ कर दो।
अच्छा।
मैंने टीवी सेट मैं तेरे को अलाउ कर दूंगा, तो क्यों पैसे वगैरह ऐसे बांट रहे हैं? मैंने उसको टीवी सेट अलाउ कर दिया। तो जिस बात पे आता हूँ दोबारा, जो आप पूछ रहे थे मेरे से, जो मर्डरर होते हैं ये पूरी एक तरह की लगा लें jail चलाते हैं। हर एक jail में आप इंडिया की जेलों में जाओगे वहाँ पे एक नंबरदारी सिस्टम है, नंबरदार।
हम्म।
नंबरदार होते हैं वो, उसमें तीन उनकी होती हैं, तीन कैटेगरी होती हैं, convict officer, convict night watchman और कन्विक्ट वार्डर। इनको पब्लिक सर्वेंट का स्टेटस होता है और जेल मैनुअल कहता है कि जो ये ड्यूटी करेंगे ये as a public servant duty कर रहे हैं। मतलब उनको आप अगर वो किसी को मारते भी हैं तो आप उनके ऊपर एक्शन नहीं ले सकते। मैक्सिमम आप क्या कर सकते हो कि उसकी आप अगर वो लगातार ऐसे ऑफेंस कर रहा है तो आप उसकी नंबरदारी को तोड़ दोगे, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते। अभी भी इंडिया की जेलों में यही सिस्टम है। और ज़्यादातर नंबरदार, क्योंकि मर्डर वाले कन्विक्ट होते हैं जो बहुत देर जेल में रहते हैं, तो ज़्यादातर नंबरदार जो है यही मर्डर कन्विक्ट होते हैं और यही जेल की सिक्योरिटी करते हैं।
हम्म।
हमारे स्टाफ वाले तो गए, उनको तो सरकारी नौकर हैं, वो तो रात को वो नौकरी पे जाएंगे, शराब पी के आते हैं, बहुत सारे हैं जो शराब पी के आते हैं, वो आके सो जाते हैं।
जी।
ये नंबरदार ही होते हैं जो रात को सजग रहते हैं और सारी आपको खबर देते हैं किस जगह क्या होने वाला है। जितनी इंपॉर्टेंट ड्यूटी होती है, सिक्योरिटी की ड्यूटी होगी नंबरदारों के पास होती है। उसके बाद हालांकि Tihar में नंबरदार सिस्टम नहीं है, Tihar में हमने नंबरदारी सिस्टम जो है अबॉलिश कर दिया था, क्योंकि एक कई प्रिजनर की डेथ हुई थी जो इन नंबरदारों ने की थी।
अच्छा।
तो दिल्ली बीइंग मॉडर्न एक इनिशिएटिव लेने में सबसे आगे होती थी, तो मैंने वो नंबरदारी सिस्टम यहाँ ख़त्म कर दिया था। पर ये दूसरे शेप में आ गया, अब इनको सेवादार कहते हैं। आप देखें जेल की जो पहचान है ना, ताला चाबी है। आपकी जितनी बैरक हैं, एक बैरक में पाँच या छः ताले लगते हैं, हर एक सेल पे एक ताला लगता है। इतने ताले होते हैं, इतनी चाबियां होती हैं। जो हमारा स्टाफ होता है उसको ये नहीं पता होता कि कौन सा ताला कहाँ लगना है, कौन सी चाबी किस ताले को लगेगी। यह भी बड़ा डिफिकल्ट काम है कि कौन सी चाबी किस ताले को लगेगी।
जी बिल्कुल।
ये नंबरदार ही हैं जो हमें आगे इनको एक एक चीज़ का पता होता है कि ये वाला ताला है तो इसमें ये चाबी लगेगी, ये ताला है तो ये चाबी लगेगी। अगर ये हमारी हेल्प ना करें, जेल की हेल्प ये नंबरदार ना करें, तो मैं आपको गारंटी से कह रहा हूँ, अपने पैंतीस साल एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ कि हम एक घंटा जेल नहीं चला सकते, क्योंकि इनको सब चीज़ पता होती है। जेल में जैसे मैंने आपको बताया बैरक है, बैरक में कोई दो प्रिजनर में झगड़ा हो गया, ठीक है, अब झगड़ा हो गया तो हमारा कानून ये कहता है कि झगड़ा पहले नंबरदार जो है उसको खुद संभालने की कोशिश करेगा। अगर नंबरदार से नहीं संभलता फिर हमारा सिपाही जो है उसको संभालने की कोशिश करेगा, और उससे नहीं होता फिर वो अलार्म बजा देगा, जिसमें कि सारी जितनी हमारी बाहर सिक्योरिटी सिस्टम है, सारा सिक्योरिटी वाले वहाँ आ जाते हैं और सिस्टम को संभालते हैं।
कोई jail में झगड़ा हो जाए, सबसे पहले नंबरदार और सेवादार होते हैं, ये जाके उसको सिचुएशन को कंट्रोल कर लेते हैं, और जिससे कि हमारी जो है कभी ऑकवर्ड सिचुएशन नहीं होती।
हम्म।
अगर ये ना हो तो jail में पता नहीं रोज़ कितने मर्डर हों।
हम्म। Tihar में जैसे इस बीच सर काफ़ी मर्डर हुए, टिल्लू सिंह तेजपुरिया के मर्डर का वीडियो पूरे देश ने देखा, और उसमें फिर ये बात, अभी मैं एक पॉडकास्ट भी करता हूँ, उसका नाम तीन ताल है, और उसमें हमारे क्राइम जर्नलिस्ट हैं शम्स ताहिर खान, उनके साथ मैं बात कर रहा था।
काफ़ी मर्डर हुए हैं। हाँ हाँ हाँ।
वो भी आशंका जाहिर कर रहे थे कि बिना अंदरूनी मिली भगत के ऐसा हुआ होगा ये मानना बहुत मुश्किल है, क्योंकि उस दिन जो जेलर साहब थे वो छुट्टी पर थे और कुछ सिपाही दिख भी रहे हैं पर वो एक्शन नहीं ले पा रहे हैं उसमें, और बड़े आराम से पर्याप्त समय लेकर के उसकी हत्या की गई।
देखें क्या होता है, ये तो हमारा सिस्टम एक इतना अच्छा वो है कि जिस जो सिस्टम कहता है कि आप जितने हैबिचुअल प्रिजनर हैं आप उनको अलग रखेंगे दूसरे प्रिजनर से। गैंगस्टर, टेररिस्ट, इन सबको आप दूसरे प्रिजनर से अलग रखते हैं। द रीजन इज ऑब्वियस कि उनका इविल इन्फ्लुएंस जो है वो आम आदमी, आम प्रिजनर पे ना पड़े, ताकि वो भी जो आम प्रिजनर है कोई डाकू वगैरह बन के बाहर ना निकले, हमारे ये होते हैं सुधर के निकले।
हम्म।
तो क्या होता है कि जब गैंगस्टर वगैरह जो jail में होते हैं, ये अपना एक रुतबा बना के रखते हैं। आपने किसी एक गैंगस्टर को जो है अगर आपने तू करके बोल दिया या उसको बड़ा डिसरिस्पेक्ट दिखाई आपने दूसरे गैंगस्टर के आगे, तो मुझे लगता है आपकी जान जो है खतरे में आ जाएगी। ज़्यादातर देखो, मैं आप दिल्ली की बात करता हूँ, दिल्ली में ज़्यादातर गैंगस्टर जो है आप देखेंगे ये जातों में डिवाइडेड है, धर्म में डिवाइडेड नहीं है। अच्छी बात यह है कि आज तक का कोई भी गैंगस्टर जो है ना उसने धर्म के नाम पे डिवाइड नहीं किया। अब दाऊद इब्राहिम भी था, उसने धर्म के नाम पे डिवाइड नहीं किया, उसके मेन लेफ्टिनेंट जो थे हिंदू ही थे। ये जाति के नाम पे जो है ना गैंगस्टर बनते हैं। आपने जैसे फेमस फूलन देवी का आपने सुना होगा किस्सा, वो भी जाति के बेस पे बना था। टिल्लू तेजपुरिया का था, ये भी जाति के बेस पे बना था। दिल्ली में इस टाइम 20-22 गैंग है, ज़्यादातर जाति के ऊपर है, और उसमें इनको फ़ायदा होता है क्योंकि सारे मिलके चलते हैं, ये सारे मिलके चलते हैं और jail एडमिनिस्ट्रेशन को जो है ये एक प्रेशर में रखते हैं, जब क्योंकि सारे ये इकट्ठे हो जाते हैं। अनफॉर्चुनेटली jail में भी ऐसा है, Tihar में भी ऐसा है कि हमारा जो स्टाफ जो है वो भी बहुत डिवाइडेड है कास्ट के ऊपर।
हम्म।
उनको आप मना करोगे कि इस कास्ट वाले नहीं जाना, अपने रूल फॉलो करने हैं, पर वो किसी ना किसी तरीके से उस गैंग वाले को किसी ना किसी तरीके से हेल्प करेंगे।
उसे आपका सुरक्षा कवच जो है आपका ढीला पड़ जाता है।
हम्म।
उसको आपने कवर करने के लिए तमिलनाडु पुलिस हम लेके आए हैं यहाँ पे। तमिलनाडु स्पेशल पुलिस, हाँ, ये जो जहाँ तक मेरे को इतिहास इसका पता है, उन्नीस सौ छिहत्तर में, उन्नीस सौ छिहत्तर में हमारे यहाँ से तेरह प्रिजनर जो है, उम्र कैदी थे, तेरह उम्र कैदी, वो टनल लगा के जेल से भागे थे।
ये कब हुआ जब तमिलनाडु पुलिस यहाँ आई?
टनल, Tihar Jail हमारी जो है वैसे तो रिफॉर्म में भी सबसे आगे है, और जो जो नए नए तरीके भागने के उसमें उसमें सबसे आगे है।
हम्म, <laughs> अच्छा।
<laughs> तो नए नए तरीके आप आपको सारा पता है कि कैसे कोई नकली पुलिस वाला बन के आ गया, कैसे टनल लगा के चले गए, कैसे दीवार फांद के चले जाते हैं, सब चीज़ों में हम अग्रणी हैं।
हम्म।
तो तो क्या हुआ कि जब उन्नीस सौ छिहत्तर में वो भागे, हमने जब उसको एनालाइज किया, even though I was not there in nineteen seventy six, जो जो उस टाइम का जेल प्रशासन था उन्होंने जब उसको एनालाइज किया, उन्होंने देखा कि एक पार्टिकुलर स्टेट के प्रिजनर ही भागे।
हम्म।
जो भागे थे एक पार्टिकुलर स्टेट के थे प्रिजनर जो भागे थे, और उसी स्टेट के जो सिक्योरिटी वाले भी उसी स्टेट के थे।
एक ही स्टेट के थे।
उससे साफ पता लग गया तो कनाइवेंस है। आप जेल को कैसे चलाओगे अगर आप ऐसे कनाइवेंस करोगे, जेल तो आप चला ही नहीं सकते। उस टाइम पे फिर इन्होंने फैसला किया कि तमिलनाडु स्पेशल पुलिस को लाएं, क्योंकि जो अनड्यू कनाइवेंस होती है ना सिक्योरिटी स्टाफ और प्रिजनर में, यह जेल के लिए बड़ी घातक होती है।
एक बार इसी में सवाल, अभी जो यहाँ हत्याएं हुई और टिल्लू तेजपुरिया की हत्या के बाद भी ये सवाल फिर से उठा कि Tihar का एडमिनिस्ट्रेशन देखता कौन है? वो दिल्ली सरकार के अधीन प्रबंधन है क्या, सिक्योरिटी Tihar की किसी और के अधीन है? इस पे थोड़ा सा संशय के बादल है।
नहीं नहीं, तो वो तो देखें, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो ये कहता है कि जेल जो है ये स्टेट सब्जेक्ट है।
जी।
तो स्टेट सब्जेक्ट मतलब कि हम दिल्ली गवर्नमेंट के उसमें आते हैं, सब चीज़ें दिल्ली गवर्नमेंट देती है, हमारी बजटिंग दिल्ली गवर्नमेंट करती है, जो स्टाफ आता है दिल्ली गवर्नमेंट से आता है, जो डेपुटेशन पे स्टाफ आता है, सब कुछ टोटली सौ परसेंट कंट्रोल जो है दिल्ली गवर्नमेंट के पास।
जेलर्स की नियुक्तियां कौन करता है?
जेलर्स की नियुक्तियां जो है वो अभी मैं आपको बताता हूँ, इससे पहले बताता हूँ, आगे आगे बताऊंगा आपके चल के।
जी।
तो क्या है कि जब तमिलनाडु पुलिस को जो है, मैं जो जिस चीज़ पे बता रहा हूँ, तमिलनाडु पुलिस को यहाँ पे इसलिए लाए थे कि ताकि तमिलनाडु पुलिस का हिंदी स्पीकिंग, क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादातर प्रिजनर जो हिंदी स्पीकिंग है, उनके साथ इनका मेलजोल ना बढ़े, अनड्यू मेल मेलजोल बढ़ना हमेशा अच्छा होता है, अनड्यू कनाइवेंस ना हो, इसलिए तमिलनाडु पुलिस को लेके आए।
हम्म हम्म।
अब तमिलनाडु पुलिस
सफल रहा वो प्रयोग? अभी तक सफल है मतलब कंपेयर
आ, अभी सफल तो आप नहीं कह सकते, जब टिल्लू तेजपुरिया के केस में हमने कह दिया तो सफल कहाँ कहोगे आप इसको।
जी। हम्म।
पुलिस वाले खड़े हुए हैं सारे और सबके हाथ में डंडे हैं, उनके सामने जो है वो प्रिजनर को मारा जा रहा है, टिल्लू तेजपुरिया को मारा जा रहा है और वो कुछ इंटर इंटरवीन ही नहीं कर रहे। तो इससे बड़ी तो कवार्डिस मैंने कभी देखी नहीं है।
हम्म।
हमारे प्रिजन एक्ट में जो सबसे सीनियर सीरियस जो ऑफेंस है वो दैट इज़ कवार्डिस, बुजदिली। अगर आप बुजदिली दिखा रहे हो तो इसके लिए आपको नौकरी से निकाला जा सकता है। तो उसमें तो साफ पता लग रहा है कि इन्होंने एक बुजदिली दिखाई है और नौकरी से भी निकाला जा सकता है और बल्कि आपको कैद भी दी जा सकती है।
हम्म।
तो आप वो तो आपने यहाँ देखा। तो तमिलनाडु, मुझे लगता है कि तमिलनाडु स्पेशल पुलिस जो उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ छिहत्तर में आई थी, now they have outlive their tenure. Now हाँ, अब कोई नए बदलाव की ज़रूरत है, कोई ऐसा बदलाव हो जिसको जो हिंदी नोइंग हो पर बाहर से हो, जैसे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, सीआरपीएफ है, ऐसे बद, या सीआईएसएफ है।
अब एक और नए बदलाव की ज़रूरत।
अब सीआईएसएफ देखो, पहले हम लोग सोच भी नहीं सकते थे कि सीआईएसएफ जो है वो एयरपोर्ट चला लेगी, पहले लोकल पुलिस ही चलाती थी एयरपोर्ट, अब सीआईएसएफ ने चलाया, कितना अच्छा एक्सपीरियंस है। तो ऐसे ही हमारे यहाँ भी नए एक एक्सपीरियंस की ज़रूरत है।
नियुक्ति वाली बात, जेलर्स की नियुक्ति।
हाँ, जेलर्स की नियुक्ति जो है, जहाँ पे खिचड़ी होगी, खिचड़ी किसी को तो अच्छी लगती है, किसी को खिचड़ी अच्छी नहीं लगती, सबको अच्छी नहीं लगती। हमारे यहाँ एक खिचड़ी है। हमारे यहाँ क्या करते हैं कि डिप्टी सुपरिटेंडेंट लेवल जो है वो तो ज़्यादातर डिप्टी सुपरिटेंडेंट लेवल के लोग जो है वो जेल कैडर से है, जिनको आप कह सकते हो वर्दीधारी। जैसे पुलिस में होता है वर्दीधारी होते हैं, ज़्यादातर हैं वर्दीधारी। उसके बाद एक लेवल आता है सुपरिटेंडेंट जेल, जिसको आप जेलर कह सकते हो। सुपरिटेंडेंट जेल दिल्ली में सिविल सर्विस से आता है। आपको बड़ी हैरानी होगी, एक सिविल सर्विस से जो है वो आ रहा है सुपरिटेंडेंट जेल, जिसने जेल चलानी है, जिसको जेल का काखा का नहीं पता, जेल का काखा नहीं पता, और जो जिसकी जेल में पोस्टिंग हुई है डर रहा है, उसको लग रहा है यार कहाँ मेरे को कैदियों के बीच में फेंक दिया। वो ज़्यादातर सुपरिटेंडेंट जेल जो आते थे, मैं अपने टाइम की बात बता रहा हूँ, वो लोग होते थे आ, जिनको पनिशमेंट पोस्टिंग पे भेजा जाता था। हमारे दिल्ली में बड़ी फेमस चीज़ है, जो कुछ गलत काम करे या जो जिसको बिग बॉस जो है वो ठीक नहीं मानता उसको जेल भेज दो। जेल मतलब डंपिंग ग्राउंड है।
है ना। ये शुक्र है आपके जर्नलिस्ट जो है हमारे साथ नहीं जुड़े हुए, अगर जर्नलिस्ट जुड़े होते जिसको डंप करना होता jail में डाल देते।
नहीं, पर कुछ पत्रकार भी जाते रहते हैं ट्वीट करके जी।
<laughs> पत्रकार आ जाते रहते हैं।
लेकिन आप जैसे इक्यासी से 2016 तक का जो समय है, इसमें जी।
हाँ हाँ, तो इसको मैं पहले पूरा कर लूँ। हमारे यहाँ जो जेलर जो है, जेलर सारे आते हैं दान सिविल सर्विस से, दानिक सिविल सर्विस कहते हैं। हाँ, अब जे island civil सर्विस।
डानिक्स, हाँ, Delhi and Andaman Nicobar जी।
अब जिनको कुछ पता ही नहीं है jail के बारे में, जो jail में आते हुए कैदी को जिसने कभी नहीं देखा, जिसमें इतनी मेंटल स्ट्रेंथ नहीं है कि वो कैदी को देख सके, जिस जो कैदी के नाम से डरता है उसको जी बिठा देते हैं जाके jail सुपरिटेंडेंट। क्यों बिठा देते हैं? क्योंकि इनकी जो कैडर के लोग हैं वो ये कहते हैं कि ये jail में है तो jail चल रही है, अगर ये jail में नहीं जाएंगे तो jail वाले जो है वो jail को लूट खाएंगे। अरे अगर आप पुलिस में पुलिस में अगर पुलिस ऑफिसर्स की कमी है, आप पुलिस ऑफिसर में ऐसा कर सकते हो? पुलिस में आप ऐसा कर सकते हो?
हम्म।
पुलिस में अगर आपके पास एसएचओ नहीं है, आप बाहर से किसी सिविल सिविल सर्विस ऑफिसर को बुला लो कि तू एसएचओ का काम करेगा, क्या आप सोच सकते हैं कि वो प्लाजिबल है? प्लाजिबल है ही नहीं, अनथिंकेबल है। ऐसे लोगों को ये सुप्रिटेंडेंट jail बना के रख देते हैं। अच्छा, जैसे वो आते हैं jail में डर, ज़्यादातर जो मेरा <laughs> एक्सपीरियंस है ये बहुत डरे हुए होते हैं जब jail में आते हैं। अच्छा, इनको इनमें एक कम्प्लेक्स होता है, इन्फीरियरिटी कम्प्लेक्स इनमें होता है कि हम jail में जा रहे हैं। इनको ये तो पता ही होता है कि हमारे कुकर्म की वजह से हमें jail में भेज रहे हैं। इनको पनिशमेंट पोस्टिंग मैंने आपको बताया, jail की ज़्यादातर पोस्टिंग पनिशमेंट पोस्ट, जितनी हायर पोस्टिंग है सारी पनिशमेंट पोस्टिंग होती है।
पनिशमेंट पोस्टिंग है,
उनको पता होता है कि हमें पनिशमेंट के उस पर भेजा जा रहा है। अब ये डरते डरते इनको जाके बिठा देते हैं सुप्रिटेंडेंट jail. सुपरिटेंडेंट jail जो है, jail मैनुअल के हिसाब से एक जान है, एक फलक्रम है पूरी एक्टिविटी को चलाने में। सब जगह सुप्रिटेंडेंट jail की पावर होती है। सुप्रिटेंडेंट jail की इतनी पावर है, इतनी पावर लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास नहीं है प्रिजनर्स के बारे में जितनी सुपरिटेंडेंट jail के पास है। आप देखो, किसी कैदी को अगर एक साल की कैद हुई है, सुपरिटेंडेंट jail उसको आठ महीने में jail से छोड़ सकता है। ये रेमिशन की पावर सुपरिटेंडेंट jail के पास है, इवन लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास नहीं है। लेफ्टिनेंट गवर्नर भी जब लाइफ इम्प्रिजन वाले प्रिजनर को छोड़ता है, पहले सुपरिटेंडेंट jail की रिपोर्ट लेता है और मैंडेटरी है वो लेनी। अगर वो देखता है कि सब ठीक रिपोर्ट है तब वो उसको,
उसमें आधार हर बार अच्छा बर्ताव होता है कि गुड बिहेवियर।
हाँ अच्छा, हाँ अच्छा बर्ताव और अच्छा काम, तभी जो है वो एलजी उनको छोड़ता है। सुप्रिटेंडेंट jail इतनी पावरफुल पोस्ट है। उसमें आपने जब इनको बिठा दिया, अच्छा डरते डरते ये बहुत बड़ी सीट होती है सुप्रिटेंडेंट jail की। अगर आप देखेंगे ना, जो सुप्रिटेंडेंट jail का ऑफिस देखेंगे, जैसे राजा महाराजा का ऑफिस होता है वैसे होता है।
बिठा दिया आपने उसको। हमारा जो स्टाफ है, जो जो एक वेस्टेड इंटरेस्ट वाला स्टाफ है, वो पढ़ लेते हैं भाई ये बड़ा डर रहा है, तो वो जाके उसको घेर लेते हैं। वो कहेंगे सर आपको जेल चलाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, आप विश्वास करो हमारे पे, बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। वो क्या करते हैं, जेल सुप्रिटेंडेंट के ड्राइवर का काम, जेल सुप्रिटेंडेंट के ऑर्डरली का काम, ऑर्डरली बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो कि उनको कैदियों से बचाएगी, कोई अटैक ना कर दे तो हर एक को डर तो होता है ना अपनी सुरक्षा का, तो ऑर्डरली और उसके ड्राइवर का काम ये ले लेते हैं, प्लस ऑफिस में जो पेपर्स वगैरह होते हैं उसकी क्लर्की का काम ले लेते हैं। आप विश्वास करना, ज़्यादातर केसों में ये होता है कि वही लोग जो है जेल चला रहे होते हैं। किसी ने कितने पैसे भी किसी से एक्सटॉर्ट कर लिए, क्योंकि वो तो हैबिचुअल बंदे हैं जो उनको सारा मालूम है, वो किसी से भी पैसे ले लेंगे, किसी से भी वो कर लेंगे।
क्योंकि उनको मालूम है चीज़ें, वहाँ का हिसाब किताब।
अगर सुप्रिटेंडेंट भी उनको लगता है कि पैसे में बड़ा इंटरेस्टेड है, ज़्यादातर सुप्रिटेंडेंट <laughs> पैसे में इंटरेस्टेड होते हैं, या उनको कोई और चीज़ों का अगर शौक रखते हैं वो, तो वो सब चीज़ें वो उनको प्रोवाइड कर देते हैं सुप्रिटेंडेंट जेल को।
हम्म।
सुप्रिटेंडेंट जेल जो है उनके कब्जे में आ जाता है। ये जो ब्लैकमेलिंग वाली, आप Charles Shobhraj की बात भी पूछ रहे थे, ये ब्लैकमेलिंग वाली जो है ना चीज़ हमारे यहाँ जेल में बहुत चलती है।
जी।
पहले आप उसको सब चीज़ दे दो, फिर उसकी वीडियो बना लो और फिर उसको ब्लैकमेल करो। <laughs> अच्छा, जब सुप्रिटेंडेंट जेल जो है वो उनके कब्जे में आ जाता है और उसको सब चीज़ जो उसको चाहिए होती है वो उसके घर का भी सारा वो कर लेंगे, और जो चीज़ उसको चाहिए, जो उसके शौक़ है, उसके शौक़ भी पूरे कर देंगे, फिर वो उनके कब्जे में आ जाता है। और फिर वो जेल में जो एक्सटॉर्शन की एक्टिविटी होती है, जो भी एक्टिविटी होती है जो जिसमें कि जेल का डिसिप्लिन ख़राब होता है, फिर वो वाली चीज़ें वो करनी शुरू कर देते हैं।
इस तरह के रैकेट्स होते हैं क्या? जैसे
तो मैं Charles Shobhraj वाली बात पे आता हूँ। Charles Shobhraj भी उसको उस टाइम पे कहते थे 1981 में कि वो Tihar पे Tihar बहुत खबरें छपती थी कि Shobhraj is ruling Tihar jail. वो क्यों रूल करता था कि उसने, उसके पास एक छोटा सा डिक्टाफोन होता था, हम लोगों को तो पता ही नहीं होता था डिक्टाफोन क्या होता है, छोटा सा टेप रिकॉर्डर। उसने उसमें सुप्रिटेंडेंट जेल से, सुप्रिटेंडेंट जेल उससे पैसे मांग रहा था, जैसा लोग कहते हैं, उसने वो सब चीज़ रिकॉर्डिंग की हुई थी। डिप्टी सुप्रिटेंडेंट जेल पैसे मांग रहा है, उसने उसको चीज़ को रिकॉर्ड किया हुआ था। और जब भी कोई बात वो कहता था, सुप्रिटेंडेंट जेल और डिप्टी सुप्रिटेंडेंट जेल उसके आगे एक तरह के हाथ जोड़ के खड़े होते थे कि हाँ भाई आप हुक्म दो, हम वही चीज़ करेंगे। वो जाके वो सब काम करवा लेता था। जैसे मेरा वो उसने अपॉइंटमेंट लेटर एकदम निकलवा दिया। तो जो हमारे यहाँ प्रिजनर ऐसे होते हैं, जो जो हैबिचुअल प्रिजनर होते हैं, इनका ये होता है कि ये ब्लैकमेल करते हैं।
ये सुप्रीम को ब्लैकमेल करेंगे, सिस्टम को ब्लैकमेल करते हैं और सिस्टम को ब्लैकमेल करके फ़ायदा उठाते हैं।
जो आपने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने रूलिंग दी, प्रिजनर्स राइट्स को लेकर के बात कही कि जो प्रिजनर शिकायत करेगा, तो शिकायत तो जेलर के खिलाफ और सिपाहियों के खिलाफ भी की ही जा सकती है, की जाती है।
हाँ। हाँ, इसके लिए हाँ, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, अब प्रिजनर तो उससे भी आगे पहुंच गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप जिस जगह भी प्रिजनर रहते हैं वहाँ पे आप ग्रीवांस बॉक्सेस लगाएंगे और कोई भी प्रिजनर वो, वो उन ग्रीवांस बॉक्सेस को ताला लगा के रखते थे और कोई भी प्रिजनर उन ग्रीवांस बॉक्सेस में ग्रीवांस डाल सकता था, चाहे वो जेल सुप्रिटेंडेंट के खिलाफ हो या किसी और प्रिजनर के खिलाफ हो। पर वो सिस्टम अब आउटडेटेड हो गया। बॉक्सेस अभी भी लगे हुए हैं, हर एक जेल में आप जाओगे तो मेन हमारा हॉलमार्क यही होता है ट्रांसपेरेंसी का कि ये बॉक्सेस लगे हुए हैं जहाँ के प्रिजनर जाके अपनी कोई कंप्लेंट डाल सकता है, पर उसमें कोई कंप्लेंट डालता ही नहीं। उनको पता हो, हाँ, उसमें उसमें कोई कंप्लेंट डालता नहीं।
कोर्ट में शिकायतें होती हैं।
वो कंप्लेंट इसलिए नहीं डालता, उसको पता होता है कि अगर मैंने किसी चीज़ के खिलाफ कंप्लेंट डाली और अफसर को पता लग गया तो हो सकता है उसकी जो प्रिविलेजेस वगैरह उसने ले रखी हैं वो चीज़ जो है उसकी जब्त हो जाए। इसलिए आजकल आज की डेट में ना बड़ा अच्छा मोड है। आप देखें दिल्ली दिल्ली में जो पॉपुलेशन है करीब करीब 82% जो है अंडर ट्रायल्स है, 82% अंडर ट्रायल्स है।
जो Tihar Jail में जो है।
हाँ, 82% अंडर ट्रायल का मतलब ये है कि जिनके ऊपर कोर्ट के सामने केस चल रहे हैं और उनको कोर्ट के सामने जाना होता है, 82%
हम्म।
जो कि भारत में सबसे ज़्यादा है। <laughs> भारत में सबसे ज़्यादा है। 18% खाली कन्विक्ट है। बेसिकली जेलें जो बनी हुई हैं, इनकी बनाने के पीछे ये था, ये कन्विक्टों के लिए बनी हुई है, अंडर ट्रायल्स के लिए नहीं बनी हुई। क्योंकि रिफॉर्म करना है, मेन आपका काम है रिफॉर्म करना, रिहेबिलिटेट करना है, आपने रीइंटीग्रेट करना है प्रिजनर को। तो अंडर ट्रायल को तो आपने क्या रीइंटीग्रेट करोगे? वो तो आज आया, महीने बाद चला जाएगा, दो महीने बाद चला जाएगा, तीन महीने बाद चला, उसको तो आपने रिफॉर्म नहीं करना। बेसिक ड्यूटी हमारी रिफॉर्म की जो है कैदियों के लिए। आप देखें, कहते हैं कि जहाँ जितने अंडर ट्रायल ज़्यादा होते हैं उतनी लॉलेसनेस ज़्यादा होती है,
हम्म।
क्योंकि अंडर ट्रायल्स को तो किसी का वो होता नहीं ना, कोई उनके ऊपर रूल रेगुलेशन इतने कोई अप्लाई नहीं होते। अगर कोई वो वायलेशन करते भी हैं तो उसमें आप उनको सज़ा क्या दोगे? अंडर ट्रायल को तो कोई सज़ा कोई ख़ास है नहीं। ज़्यादा से ज़्यादा ये है कि आप उसकी जो मुलाकात है उसके घर वालों से उसको आप रोक दोगे। ज़्यादा से ज़्यादा यही है कि आप उसकी मुलाकात जो उसके घर वाले मिलने आते हैं उसको आप रोक दोगे।
या आपका उसका टीवी जो आपने अगर दिया हुआ है तो मतलब प्रिविलेजेस आप जो है उसकी वो विड्रा कर लोगे फॉर फॉर सर्टेन पीरियड ना, नॉट फॉर एवरीथिंग। जबकि कैदी के लिए जो है, कैदी के लिए डिसिप्लिन इतना स्ट्रांग होता है कि कैदी की सज़ा, मैंने आपको बताया ना, एक साल में चार महीने जो सज़ा होती है वो jail सुप्रिटेंडेंट के पास होती है। उसकी आप रेमिशन वो कर, मतलब सज़ा, आप उसकी कैद को बढ़ा सकते हो, आप उसकी रेमिशन को जब्त कर सकते हो, आप उसको सेग्रीगेशन सेल में रख सकते हो, आप बहुत कुछ उसके लिए कर सकते हो। पर अंडर ट्रायल के लिए आप सेग्रीगेशन सेल में तो रख सकते हो, पर उसके लिए आप कोई ज़्यादा आप उसको पनिश कर नहीं सकते। तो ये माना जाता है कि जिस jail में अंडर ट्रायल ज़्यादा होंगे वायलेशन उतने ज़्यादा होंगे, ठीक है।
ठीक है।
और हमारे यहाँ पे इट, आ, ये आ, आप देखें कि मैंने आपको बताया कि 88% जो अंडर ट्रायल है और 12 नहीं सॉरी सॉरी 82% अंडर ट्रायल है और 18% जो है कन्विक्ट है। इसीलिए jail में वायलेशन ज़्यादा है। आप देखें दिल्ली, दिल्ली हम दिल्ली की बात कर रहे हैं, दिल्ली में दिल्ली में हर कोई पैम्पर्ड है। अब दिल्ली पुलिस जो है, जुडिशरी है, jail है, प्रोसिक्यूशन है, इन सब की तनख्वाह जो है हमारे नेबरिंग स्टेट से ज़्यादा है, यूपी से ज़्यादा है, हरियाणा से ज़्यादा है, जो भी हमारी वो वो है उसमें उनसे ज़्यादा है, पर काम हमारा जो है उनसे नीचे है। जेलें जो होती हैं ये क्रिमिनल जस्टिस एडमिनिस्ट्रेशन का आईना होती हैं।
जी।
किसी भी स्टेट की jail जो होती है उससे पता लगता है कि आपके यहाँ सिस्टम कैसा चल। दो चीज़ें पता लगती हैं jail से। एक तो आपको ये पता लगता है कि आपके कैसे लोग इस सोसाइटी में रहते हैं।
हम्म।
अगर आपकी jail में चीट्स ज़्यादा हैं तो उसको सिटी ऑफ चीट्स कह देते हैं, या दिल्ली को सिटी ऑफ चीट्स कहते हैं कि दिल्ली में अगर आपने किसी को पैसे दे दिए आपको वापस नहीं मिलने, बाप बेटे का पैसे के ऊपर जायदाद सबसे ज़्यादा जहाँ झगड़े चल रहे हैं जायदाद के ऊपर,
हम्म। प्रॉपर्टी पे बात,
प्रॉपर्टी, मतलब बेटे ने बाप को ही पैसे दे दिए वापस नहीं मिलने, बाप ने बेटे को दे दिए वापस नहीं मिलने।
हम्म।
तो यहाँ इतना ज़्यादा डिस्ट्रस्ट है, इसलिए हमारे यहाँ ज़्यादातर पॉपुलेशन जो है ये अंडर ट्रायल्स की है, जो जो चीटिंग के केस में है, जिस मॉनिटरी मैटर में जो jail में है वो पॉपुलेशन हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा दिल्ली में।
हम्म।
अब बॉम्बे जाएंगे आप, उसको सिटी ऑफ ठग्स कहते हैं, है ना। वहाँ ठगी के केस में वहाँ पे एक, क्योंकि जितने ये क्राइम होते हैं ये अकॉर्डिंग टू स्टेट स्टैचू जो है वो बने होते हैं। जुआ बहुत है वहाँ पे, तो वहाँ वो अलग है। अब यूपी को आप कहोगे तो इसमें इसमें इस इसमें है, इसको कहते हैं सिटी ऑफ किलर्स, क्योंकि यहाँ पे जो किलिंग होती है जनरली वो होती है आपकी मूछ के ऊपर, मेरी मूछ इज्जत का सवाल है।
अच्छा, इज्जत का सवाल।
वो उसको, वो उस जाति का उस जाति को मार रहा है, वो उस जाति का उस जाति को मार रहा है, या ज़मीन के ऊपर होती है। ज़मीन जो है, ज़मीन उसके होते हैं। पंजाब में जाओगे वहाँ भी ऐसे है, हरियाणा में जाओगे वहाँ भी ऐसे है, पर दिल्ली में चीट्स ज़्यादा है।
जी। ठीक है, एक चीज़ ये बताइएगा कि आपका जो ये लंबा पैंतीस साल का करियर रहा, इसमें नेता, राजनेता कितने आपने देखे Tihar Jail में आते?
मैंने बहुत देखे हैं। देखिए राजनेता मैं आपको बताऊं, हमारे से पहले तो इंदिरा गांधी रही थी, मैंने देखे हैं ये अमर सिंह आए थे, मुलायम सिंह यादव आए थे, और मुलायम सिंह यादव तो शायद वो आए थे उसमें आ, मिलने के लिए, एक मदन भैया करके एक करेक्टर होता था, उसको मिलने के लिए आए थे वो।
कौन कौन? मदन भैया जी, विधायक थे। हम्म।
तो आ, आ, और जितने भी नाम आप सोच सकते हैं, जो जो अब मेरे को नाम लेना अच्छा नहीं लग रहा क्योंकि उनके साथ मैं आ, आ, वो पब्लिक में
नहीं नहीं नहीं, वो तो खैर पब्लिक में है, वो जो लोग Tihar में गए, लेकिन क्या उन, उनको कुछ विशेष सुविधाओं की मांग उन्होंने की या विशेष सुविधाएं मिली? थोड़ा उनका ट्रीटमेंट तो अलग ही रहता होगा।
हर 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 जो भी राजनेता आता है, तीन चीज़ें मैंने आपको बताया था, शुरुआत मैंने की थी, तीन चीज़ों की डिमांड होती है, रोटी कपड़ा मकान, जैसे मैंने बताया आपको। सबसे पहले वो कहता है कि मेरे को सेल दो। सेल मतलब कि आप दूसरे प्रिजनर से कट आप हो जाते हो, जो हाँ प्राइवेसी चाहिए, आप जो भी कर रहे हो पता नहीं लग रहा आपका।
प्राइवेसी चाहिए।
दूसरा उनका होता है कि मुझे खाना जो है बाहर का खाना है। जैसे कोनी मोजी आई थी तो वो कहती थी मेरे को साउथ इंडियन खाना चाहिए। ऐसे ही राजा थे ना, राजा थे, अब मेरे से नाम ले, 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 लेना ही शुरू कर दिया मैंने।
अच्छा, कनिमुड़ी यहाँ का खाना jail जो बनती थी वो नहीं खाती।
<laughs> राजा थे, वो कहते थे मुझे jail का खाना नहीं चाहता खाता हूँ। उनका एक अपना रेस्टोरेंट था, वो वहाँ से वो
अलाउड होता है क्या सभी लोगों के लिए या जेलर के ऊपर होता है?
अलाउड नहीं होता, अलाउड नहीं अलाउड नहीं होता, मैंने आपको बताया।
सुपरिटेंडेंट के ऊपर है कि वो अलाउ कर सकते हैं।
हाँ, तो उनका खाना बाहर से। तीसरी इनकी सुविधा ये होती है कि इनको कोई भी मिलने वाला आए, वो जब भी मिलने आए आप उसको मिला दो। इन तीन चीज़ों पे सबसे ज़्यादा करप्शन होती है, ठीक है। तो जो भी राजनेता आता है या जो भी पैसे वाला आता है, उसकी तीन चीज़ होती हैं कि मुझे सेल मिलनी चाहिए, जितना मर्जी पैसा देना पड़े, मुझे आ, खाना बाहर का चाहिए, और तीसरा मुझे जो है आप जब भी कोई मिलने वाला है तो उससे मुझे उस टाइम पे मिलवा दो।
आम कैदियों के लिए मुलाकात का क्या लिमिट लिमिट होता है?
हाँ, तो आम कैदियों के लिए होता है हफ्ते में दो बार, और वो भी ग्रिल में होता है, बीच में ग्रिल, आयरन ग्रिल होती है, एक तरफ उसके घर वाले होते हैं खड़े, एक तरफ प्रिजनर खड़ा होता है।
अच्छा। हम्म।
तो जो भी बाहर जो बेचारे मिलने वाले आते हैं उनको ये लगता है कि हमारा बंदा जिंदा है। <laughs> बाकी जो आपस में बातचीत करते हैं, टेलीफोन सुविधा है वैसे तो टेलीफोन से बात करते हैं, तो पर जो वीआईपी फैसिलिटी जो है उसमें वो ये कहते हैं कि नहीं हमें तो जो है फेस टू फेस बात, जैसे हम कर रहे हैं बात, वो चाहते हैं ऐसे फेस टू फेस बात करना। क्या हुआ, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जो है अपने में एक यूनिक यूनिवर्सिटी है।
क्या हुआ कि 83 में हमारे पास इन्होंने जेएनयू के जो स्टूडेंट थे, इन्होंने एजिटेशन किया, बहुत बड़ा एजिटेशन वीसी के खिलाफ। उस टाइम पे जो वीसी थे उनके खिलाफ इन्होंने एजिटेशन किया।
जी।
उस एजिटेशन में करीब करीब डेढ़ सौ के करीब लड़कियां, करीब करीब मैं बता रहा हूँ, और दो ढाई सौ करीब जो है लड़के जो है जेल में आ गए। अब क्योंकि सारे जो है पढ़े लिखे थे, पढ़े लिखे का हमारे यहाँ होता था, जो ग्रेजुएट है उसको बी क्लास मिलती थी, जो ग्रेजुएट नहीं होता था उसको सी क्लास मिलती थी। अब ये सारे जो है इनके पेरेंट्स वगैरह इनकम टैक्स पे ही थे, बहुतों के तो आई ए एस I P S थे माँ बाप, वो जेल में आ गए। वो जेल में आ गए तो जैसे बात ऐसे हो रही थी, ऐसे बात होती थी। उस टाइम पे क्या होता था, जो विजिटर होता था उसकी रिस्ट के ऊपर जो है एक गोल सी स्टैंप सील होती थी, वो लगा देते थे। सील लगा दी, जो विजिटर होता तो फिर वो जैसे जब जेल के अंदर मुलाकात हो गई, वो अपनी सील दिखाते थे, तो हमारा दरबान जो है गेट कीपर, गेट कीपर की पोस्ट सबसे इम्पोर्टेंट पोस्ट होती है आफ्टर सुप्रिटेंडेंट जेल, जो सारी जो है आने जाने वालों का हिसाब रखता है। तो गेट कीपर को वो दिखाते थे ये रिस्ट पे लगा हो, तो वो उसको वो करके सबको जो है बाहर कर देता था। तो किसी ने ना, हमारे मुखबर ने हमें खबर दी कि कुछ सारे बच्चे जो हैं भाग गए हैं जेल से। हमने कहा बच्चे जेल से क्यों भाग गए, ये अपनी मर्जी से जेल में आए हैं, खुद ही इन्होंने कहा था जेल भरो आंदोलन किया था, तो अपनी मर्जी से जेल में आए तो भाग क्यों गए? कहते जी वो भाग गए। फिर हमने गिनती की, हमारे यहाँ करीब करीब पैंसठ के करीब लड़कियाँ और डेढ़ सौ करीब लड़के भाग गए थे।
ओहो, इतने सारे लोग कैसे भाग गए?
हाँ वही बता रहा हूँ। वो हमें ऐसे पता लगा, वो एक ही दिन नहीं भागे, वो कुछ इंस्टॉलमेंट में भागे। हमने कहा कैसे भाग गए? उन्होंने देखो कितना नोविस वो एक्सपेरिमेंटेशन किया। हम जो स्टैंप लगाते थे ना विजिटर की, गर्मियों के दिन थे, विजिटर की जो स्टैंप लगाते थे, उन्होंने वो स्टैंप जो है, जो जिससे मिलने आए थे अपने जो स्टूडेंट थे, उनको ऐसे करके लगा दी।
ओह,
ठीक है, एक ही जगह, हाँ <laughs> एक ही दो दो हो गए या तीन हो गए, मतलब तीन को भी लगा दियो, कोई पता नहीं।
हाथ से हाथ मिला के।
तो उसके बाद क्या हुआ कि अच्छा, हमारे ना आप पुलिस का सिस्टम देखेंगे, पुलिस का सिस्टम बड़ा फनी वे में ना काम करता है। पुलिस वाले को बड़ा इतना ओवर कॉन्फिडेंस होता है कि मैं अगर बंदूक लेके खड़ा हूँ, वर्दी पहन के खड़ा हूँ, तो सामने कोई आएगा ही नहीं जी, किसी की हिम्मत ही नहीं पड़ सकती वायलेशन करने की। और हमारे ज़्यादातर वायलेशन जो होते हैं वो पुलिस के नाक तले होते हैं।
नाक तले होते हैं। हम्म।
तो हमने जब गिने तो वाकई, अब मज़ेदार बात देखो, जो प्रिजनर भागे थे, जो मैं आपको जेएनयू स्टूडेंट बता रहा हूँ,
हम्म।
उन दिनों में पुलिस का जो सिस्टम था, जो नाम जिसने बता दिया वो नाम पुलिस वाले लिख देते। वेरिफिकेशन, आजकल तो आधार से वेरिफिकेशन करते हैं, उस टाइम पे वेरिफिकेशन नहीं करते थे।
हम्म।
हमारे रिकॉर्ड में किसी का नाम लिखा होता जया भादुड़ी, किसी का नाम लिखा होता मुमताज, <laughs> किसी का नाम हेमा मालिनी। अरे ऐसी आदमियों के नाम भी अशोक कुमार, ये सारे बॉलीवुड के नाम होते हैं, वो लिखे हुए थे। अब हम गए जेएनयू में भागते हुए, हमारा लॉ ये कहता है, जेल मैनुअल ये कहता है कि जब भी कोई आदमी भागेगा पहले जेल वाले पूरी कोशिश करेंगे उनको पकड़ने, क्योंकि जेल वाले तो शक्ल जानते होते हैं, वो पकड़ने की कोशिश करेंगे, उसके बाद वो केस पुलिस को देंगे। हम जब जेएनयू में गए, हमने कहा ये जया भादुड़ी भागी, वो कहते यार जया भादुड़ी यानी मुमताज यानी, हम समझ गए सभी, सभी ने जो है गलत नाम जो है लिखवाए हुए सभी ने, तो वो केस आगे प्रोसीड हो ही नहीं सकता था। अब कैसे प्रोसीड करोगे? अब जिसको पता ही नहीं कि आपकी जेल में कौन आए हैं, आप कैसे करोगे? तो उसका एक जो उसका एक साइड एक वो था, जो हमने उसका एक क्यूरेटिव स्टेप था, वो ये था कि जो पहले हम बी क्लास की मुलाकात आमने सामने बैठ के करवाते थे, उस मुलाकात को हमने बिल्कुल ख़त्म कर दिया, क्योंकि अगर आप <laughs> वो ट्रांसफ़र ना हो उसके, उसके बाद से बी क्लास में ये वाली चीज़ ख़त्म हो गई।
हम्म। ताकि मुहर ट्रांसफ़र ना हो सके।
जो पॉलिटिशियन, आपका जो मेन क्वेश्चन था कि पॉलिटिशियन का, पॉलिटिशियन जो भी आते हैं उनको सेल चाहिए, खाना चाहिए अच्छा, और उनको चाहिए कि उनके घर वाले जब भी मिलने वाले हैं, हाँ, तो मेरे को एडमिट करने में ना कोई वो नहीं है, कोई दुविधा नहीं है।
हम्म। उनसे मिला दिया जाए।
अब मैं रिटायर हो गया हूँ, मुझे कोई दुविधा नहीं है। जनरली जब भी कोई पॉलिटिशियन आया है, हम लोगों ने उनकी डिमांड मानी है और एक तरह का रूल्स का वायलेशन करके उनको सुविधाएं दी है। अब जैसे लगभग सभी को, अब जैसे ये, ये जो टू जी स्कैम था, इसमें जो भी मंत्री थे, अब इनको मिलने के लिए कभी फिनेंस मिनिस्टर आ रहा है, इनको मिलने के लिए कभी देश का ये कॉमर्स मिनिस्टर आ रहा है, दूसरे मिनिस्टर आ रहे हैं, तो वो आएंगे तो उनको किसी की जेलर की हिम्मत नहीं पड़ सकती कि वो उनको आ, रोक दे।
लगभग सभी को।
हालांकि मैंने एक बार ऐसे किया था, मैंने ऐसा किया था कि आ, हमारे पास जैसे मदन भैया का मैंने नाम लिया है,
इनमें कोई सबसे डिफ जी।
मदन भैया हमारे पास जेल में था, तो उसको मिलने के लिए मुलायम सिंह जी आए। तो मुलायम सिंह जी आए तो मैंने उनको ना, उनके साथ सिक्योरिटी थी, काफ़ी काफ़ी सिक्योरिटी थी, तो मैंने मुलायम सिंह जी को समझाया कि हमारे रूल पोजीशन ये है कि हम फेस टू फेस मुलाकात नहीं करवा सकते।
तो मुलायम सिंह जी मान गए, बिल्कुल मान गए, आराम से मान गए। मैंने कहा जी रूल पोजीशन है और साथ में आपके पास सिक्योरिटी वाले लोग हैं, अगर आपको हमने jail के अंदर कर भी दिया, हमारे क्रिमिनल इतने तेज हैं, आपसे तो, हमारे जो सिक्योरिटी स्टाफ है इनसे तो बहुत आम छीन के और ख़ुद वो कोई एस्केप प्लान जो है बना सकते हैं।
छीन लेंगे आपसे।
तो वो हमारी बात मान गए। तो उनकी मुलाकात जंगले में जैसे आम आदमी की मुलाकात होती है, थोड़ा सा उससे अच्छे तरीके से कि मतलब और लोग नहीं थे, खाली उन दोनों को करके करवा दिए। तो मदन भैया तभी एकदम बोल पड़े, देखो नेताजी जब ये आपकी परवाह नहीं कर रहे तो मेरे को कितना टॉर्चर करते होंगे। तो वो, वो समझ गए कि नहीं ये टॉर्चर टूर्चर कोई नहीं है। तो उन्होंने बस जैसे एक अपना उससे हालचाल पूछना था, पूछ के वो चुपचाप चले गए। तो जब पॉलिटिशियन आते हैं,
कोई ऐसा पॉलिटिशियन रहा बहुत डिफिकल्ट टू मैनेज रहा हो, बहुत डिमांड बहुत करता हो, मतलब?
हाँ मेरे को याद आ रहा है एक पॉलिटिशियन थे नरसिम्हा राव के टाइम पे, नाथ नाथ नाम था, मुझे अब ध्यान नहीं आ रहा। तो वो उनको बल्कि jail में किसी प्रिजनर ने उनके ऊपर अटैक भी कर दिया था। आ, क्या नाम था उनका, मिनिस्टर थे वो, और jail से इलेक्शन भी जीते थे।
अच्छा, तब तो ये भी होता था, खैर हाँ नहीं खैर ठीक है, हाँ बताइए किस्सा।
आ, तो हाँ हाँ, तो वो जो है वो जो है वो jail में थे, तो बार बार नरसिम्हा राव को गाली देनी, थूक फेंकनी, उनकी एक खासियत थी। यूपी से कहीं से इलेक्शन लड़ते थे वो, अभी नाम याद आ जाएगा थोड़ी देर में। तो उनका ये होता था, बहुत डिमांड करते थे वो। कभी कहते थे, चलो उसको मैं एक और पॉलिटिशियन का बताता हूँ आपको, सिमरनजीत सिंह मान, मैं नाम भी ले रहा हूँ, सिमरनजीत सिंह मान मेरे पास थे, मैं उनका, हाँ जो अभी चुनाव भी जीते हैं, तो मैं इनका जेलर था।
जी। अभी तो चुनाव भी जीते हैं वो।
तो मुझे आके कहने लगे कि मेरी तो खाने की जो है बहुत वैरायटी है जो मैं खाता हूँ। और आपको मैं बताऊँ, ये सिमरनजीत सिंह मान जो हैं ये पटियाला राजा के ख़ानदाने से जुड़े हुए हैं।
जी।
इस टाइम मैं सब चीज़ बोल दूंगा। तो मेरे को उस टाइम पे जो एलजी थे यहाँ पे, रोमेश रोमेश चंद्रा क्या एलजी थे, वो भी पटियाला ख़ानदान से थे।
जी।
तो उन्होंने कहा कि इनको जो भी इनकी जो रीजनेबल बातें आप सब मान लेना। तो मैंने ठीक है। तो इनको मैं लेके गया तो कहने लगे एक तो मेरे लिए बेकरी का सामान, बेकरी का सामान मैं फ्रेश खाता हूँ और यहीं पे jail में आप मेरे लिए अलग से बेकरी बनाओ। नॉन वेज खाता हूँ मैं, और ये और चीज़ें उन्होंने कई सारी बताई खाता हूँ, और मैं रात को सेल के अंदर नहीं सोऊंगा, मुझे आप सेल के बाहर सोऊं, मैं मैं और कैदियों की तरह नहीं सोऊंगा। इन सबका यही होता है, जो भी पॉलिटिशियन आते हैं ये कहते हैं हमें आम आदमी की तरह मत करना ट्रीट, हमें खास आदमी की तरह ट्रीट करना। तो कहते कि नहीं मैं अंदर jail में नहीं सोऊंगा। तो मैं फिर देखें आप इनके साथ ना एकदम इतने टाइट नहीं हो सकते, पर धीरे धीरे करके आपको स्क्रू कसना पड़ता है।
मैंने उनको बताया ऐसा तो हो ही नहीं सकता। मैंने कहा आप चाहते हो कि आप सेल के अंदर नहीं रहना चाहते, आप सेल से बाहर जो है वो सोना चाहते हो, तो मुझे भी आपके साथ बैठना पड़ेगा। कहते ठीक है बैठ जाओ, हम बातें करेंगे। तो हम मैं उनके साथ बैठ गया। फिर उन्होंने जब देखा रात के एक दो बज गए हैं, क्योंकि हमारी जेल बंद नहीं हो सकती जब तक कि सारे प्रिजनर बंद नहीं हो जाते। तो उन्होंने जब कहा कि ठीक है आप बैठो, मैं एक दो बजे तक तो बैठा, तो एक दो बजे तक बैठा, फिर उनको दया आ गई मेरे ऊपर, तो मुझे कहना कि नहीं नहीं अब आप सो, मैं भी सो जाता हूँ। फिर मेरे को अंदर चारपाई लगा दो, तो इनको अंदर चारपाई लगा दी, तो ये सो गए।
हम्म।
तो इनको जितना मैंने वो हो सकता था मैंने इनको वो किया। अच्छा मज़ेदार बात देखो, उसके बाद जिस दिन ये छूटे तो मैं सोच रहा था शायद मेरी तारीफ़ करेंगे कि जेलर साहब ने मेरे को जो है बड़ा उससे ठीक तरीके से रखा। तो जैसी बार छूटे तो उस दिन प्रेस वाले इतने खड़े हुए थे इनको लेने के लिए। इनका पहला जो वर्ड ये था कि मैं तो हेल्थ से बाहर आया हूँ, मुझे खाना नहीं दिया जाता था, मुझे 24 घंटे बंद रखा जाता था, मुझे इतना परेशान किया जाता था, इनका बस चलता तो मेरी रोज़ पिटाई करते। जो गंदे से गंदे एलिगेशन लगा सकते थे इन्होंने लगाए मेरे ऊपर। फिर मेरे पास इनका फ़ोन नंबर भी था, क्योंकि इन्होंने मुझे कहा था यार कभी पंजाब में आओ तो पंजाब में ये ये आपके बड़े अच्छे अच्छे प्लेस हैं देखने के, तो मैं आपको दिखाऊंगा। मैंने इनको फ़ोन किया, मैंने कहा मान साहब ये आप क्या कह रहे थे? मैंने कहा आपको मैंने अपनी मतलब जितनी आपकी एंटाइटलमेंट थी उससे ज़्यादा ही मैंने आपको दिया, तो वो आपने फिर ऐसे ऐसा क्यों कहा? कहते हैं यार अगर मैं ये कह देता कि मेरे को सब चीज़ें मिली जेल में तो मुझे वोट कौन देता?
उसका फ़ायदा मतलब खैर उसकी काफ़ी पुरानी बात हो गई, अब तो सांसद हो गए हैं।
हाँ उसका हाँ हाँ अब तो सांसद हो गए हैं। तो मतलब जितने पॉलिटिशियन आते हैं ये लोग ये सोच के आते हैं जेल में कि जो भी स्टाफ है तो सारे हमारे नौकर हैं और जो हम इनको कहेंगे ये हमारी बात माने, अगर आप उनकी बात नहीं मानोगे आपके खिलाफ कंप्लेंट करेंगे। अच्छा दिल्ली में अच्छी बात यह है कि अगर हमारे खिलाफ कोई पॉलिटिशियन कंप्लेंट भी करता है ना उसके ऊपर कोई असर नहीं होता। दिल्ली में एक ब्यूटी है ये वाली कि वो हाँ वो ब्यूटी इसलिए है कि एक तो हमने दिल्ली का जो कानून है वो ऐसा बनाया है कि जिसमें कोई मतलब स्पेशल नेता को कोई स्पेशल प्रिविलेज देने का ना स्कोप ही नहीं है।
अच्छा, ऐसा क्यों?
अगर आप मद्रास में जाओगे, बंगलोर में जाओगे, यहाँ पे नेता के लिए इन्होंने स्पेशल क्लास, जैसे मैंने आपको बताया ना हमारे यहाँ बी और सी क्लास होती थी, इनके यहाँ नेताओं के लिए स्पेशल क्लास होती है और उस उसको तो पता नहीं कितनी सुविधाएं ये देते हैं।
उसको और सुविधाएं हो।
हमारे यहाँ अगर कोई प्रिजनर कहता है कि मेरे को, इन्फ्लुएंशियल प्रिजनर ये कहता है कि Sunil Gupta जी ने मुझे ये सुविधाएं नहीं दी, तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर सरकार वहाँ सेंटर में जो है अपोजिशन की सरकार है वो तो कहेंगे बहुत अच्छा किया आपने,
हम्म।
और अगर उन्हीं की सरकार है तो वो भी कहेंगे चलो यार ठीक है, इसने कानून का अपना वो किया है, बंदा जिंदा जांदा बाहर खड़ा हुआ है, आराम से हेल्दी खड़ा हुआ है, तो हमारे एक्शन नहीं होता। और एक्शन ले भी क्या सकते हैं। और जगह होता है जो सबसे गंदा एक्शन होता है, जैसे यूपी है, बिहार है, वहाँ पे आपको ऐसी डिस्ट्रिक्ट से में आपकी ट्रांसफ़र कर देंगे, सबसे बड़ी।
ट्रांसफ़र हो जाएगा। हम्म।
और हमारे यहाँ दिल्ली में Tihar Jail में नौ जेलें थी उस टाइम पे, आप एक जेल नहीं तो दूसरी जेल में कर दोगे, दूसरी में नहीं तो तीसरी कर दोगे, आप शहीद भी बन जाओगे और आपका दबदबा भी बन जाएगा और आपके लिए अच्छा होता था। इसलिए हमें ज़्यादा यहाँ पॉलिटिकल इंटरफेरेंस कभी रहा नहीं।
एक चीज़ ये कि वहाँ पे जैमर होते हैं, नेटवर्क जैमर, फ़ोन, मतलब वैसे तो आ, लोग अपने तरीक़ों से फ़ोन भी स्मगल कर लाते हैं या मिली भगत से फ़ोन भी आ जाता है, पर जैमर होते हैं, लेकिन फिर भी फ़ोन से लोग बात कर लेते हैं। अभी हमने टीवी पर हाल ही में लॉरेंस बिश्नोई का इंटरव्यू देखा, इंटरनेट भी उपलब्ध है।
हम्म हम्म
तो ये सब आपके समय में नहीं था, ये बाद में हुआ, ये कैसे हुआ होगा?
नहीं देख, मेरे समय में भी था।
हम्म
होता क्या है, हम बहुत पीछे होते हैं। जो क्रिमिनल जो होता है हमारे से दो कदम आगे होता है। मैं आजकल दो कदम नहीं, आजकल कहूँगा दस कदम हमारे से आगे है।
हम्म।
जो सोच हमारी आज है, जो सोच मेरी भी अब होगी, अगर मैं अभी भी जेलर हूँ, जो सोच मेरी है, आजकल ये इंटरनेट का युग आ गया है, बच्चे इतने आगे हैं, इतने आगे हैं, इनको पता है कि इसको किस तरीके से सिस्टम को डिफीट करना है।
हम्म।
ये लोग क्या करते हैं देखें, Tihar Jail पहली जेल थी जहाँ पे इन्होंने ये आ, सारे जैमर्स वगैरह लगाए। अब जैमर्स हमारे यहाँ जो लगाए थे इन्होंने, एक तो खर्चा वगैरह काफ़ी, खर्चा काफ़ी ना भी गए, खर्चा होता है। उसके बाद जिस टेक्नोलॉजी के उन्होंने जैमर्स लगाए थे वो जैसे लगाए टू जी, और आजकल तो इतनी जल्दी टेक्नोलॉजी बदल रही है, आपके थ्री जी के फ़ोन आ गए, फोर जी के फ़ोन आ गए, फाइव जी के फ़ोन आ गए। अगर आपका थ्री जी का फ़ोन आ गया तो उस पर टू जी जो है बड़ा कम इफेक्टिव होगा। और दूसरा क्या होता है, जैमर्स का जो काम करने का तरीका होता है, जैसे आपने देखे हैं ना रडार घूमते रहते हैं, ऐसे जैमर का वो घूमता रहता है, एक सर्कल में काम करता है।
कोई एक पॉइंट होगा जहाँ नेटवर्क आ ही जाता।
हाँ, एक पॉइंट ऐसा होगा कि जहाँ पे वो नेटवर्क काम नहीं करेगा। और ये तो ढूंढने में उस्ताद होते हैं ये जाके, क्योंकि इनका दिमाग इतना तेज होता है, ये हमारे से दस गुना इनका दिमाग दिमाग आगे होता है। हम तो लोग ज़्यादातर ये सोचते हैं ना कि इनको डंडे से कंट्रोल कर लेंगे, पिटाई लगा के कंट्रोल कर लेंगे, इनको गंदा बोल के कंट्रोल करेंगे। नहीं, वो, वो आजकल की जो जनरेशन है उनको इन चीज़ों से, पुरानी चीज़ों से कोई फ़र्क पड़ता ही नहीं है। वो खाली अपने काम में डेडिकेटेड है, किस तरीके से काम अपना निकालना है। तो वो आ, आ, जैसे वो जैमर काम कर रहे हैं, वो अपने उस जगह चले जाएंगे जहाँ पे जैमर काम नहीं कर रहा। और कुछ नहीं तो आपने स्टाफ को थोड़ा सा लालच दे दिया, स्टाफ को आपने लालच दे दिया तो स्टाफ क्या करेगा, जाके वो जैमर की जो बिजली से चलते हैं, बिजली की तार निकाल दी, मैल फंक्शनिंग कर दी उसकी, तार निकल गई तो जैमर काम ही नहीं करेगा।
कुछ मेल फंक्शन उसमें करना।
तो और और कई चीज़ होती हैं। एक इसके लिए एक जैमर जो होते हैं इनके लिए एक एक आपका वॉल्यूम ऑफ लाइट, रोशनी रहनी चाहिए। अगर वो वाला वॉल्यूम ऑफ लाइट नहीं है तो जैमर आपका इफेक्टिव काम नहीं करता। तो इसलिए ज़्यादातर जो फ़ोन की कॉल होती हैं रात के टाइम पे होती हैं।
हम्म।
और मेन जो मैंने आपको बताया है कि फ्रीक्वेंसी का फ़र्क होता है, two G, three G, four G, five G जो ये है, फ्रीक्वेंसी का फ़र्क होता है। हम पीछे होते हैं और ये हमारे से आगे होते हैं।
ये बात सही है कि एक तरह का एक्सटॉर्शन रैकेट चलता है सेफ्टी के लिए कि कोई एक आ, अमीर घर का बच्चा आ गया Tihar Jail में, किसी आर अंडर ट्रायल है भी आ गया, आ, किसी समृद्ध घर का आ गया, तो इस तरह मुझे ये कहानी किसी ने बताई इसलिए मैं पूछ रहा हूँ बिना नाम लिए कि तो कोई एक व्यक्ति उसके पास पहुंचेगा ब्लेड लेकर के कि तुम्हारा चेहरा बिगाड़ दिया जाएगा और यहाँ रहना है, और फिर उसको जो गुरुजी हैं जो उस सरगना जो है उसके पास ले जाया जाएगा, उसके घर पर फ़ोन किया जाएगा, तुम्हारा बच्चा यहाँ आएगा, दो तीन महीने में निकल जाएगा, कोई इसको टच नहीं करेगा, इसकी सुरक्षा हमारी जिम्मेदारी है, महीने के तीन लाख रुपए। इस तरह की कहानियाँ ये सही?
बहुत देखिए, मैं मेरे को एडमिट करने में कोई वो नहीं है, डर नहीं है। होता क्या है कि जो पैसे वाला होता है वो डर रहा होता है, जिसके पास कुछ भी नहीं है वो तो अपना फक्कड़ है जो, वो तो अपना जेल में अपना आराम से खो रहा है, उसको वो तो खा रहा है, अच्छा खाना खा रहा है, सब कुछ। जो पैसे वाला होता है उसको डर होता है। उसके घर वाले ही जो है, जैसे वो जेल में आता है उसके घर वाले ही उनको पता होता है कि ये जेलर है, ये या ये जो ऑफिसर है जो टोटली उनके साथ जिसका कि डायरेक्ट कंट्रोल है हमारे वो बंदे के ऊपर, तो वही आके आपको इतना प्रलोभन देते हैं, इतना प्रलोभन देते हैं कि अगर आप करप्ट नहीं भी होते या आप नहीं भी करना चाहते, नहीं भी होते की बात नहीं, नहीं भी करना चाहते, वो आपके घर में पता नहीं क्या क्या लेके पहुंच जाएंगे कि जिससे कि आप मजबूर हो जाते हो करने के।
हम्म।
दूसरा, ये तो मैंने बताया स्टाफ का। अब जिस जेलर के पास पैसे पहुंच गए या उसके नीचे स्टाफ के पैसे पहुंच गए, वो तो नेचुरली उसको तो प्रिजनर भी कभी कुछ नहीं कहते, उनको पता है ये जेलर साहब का वो है।
<laughs>
जो बचा हुआ होता है अभी उसके पास ये प्रिजनर पहुंच जाते हैं। ये पहुंच के उसके उसको पहुंच के उसको कहेंगे भैया देख, जब तू गाड़ी में जा रहा होगा कोर्ट के लिए,
हम्म।
है ना, तब तेरा ऐसा चेहरा कर देंगे तेरे घर वालों को पहचान में नहीं आएगा कि तू कौन है।
हम्म।
और करते भी हैं। अच्छा देखें क्या होता है, आ, जेल में प्रिजनर्स की जो खासकर ये शरारती प्रिजनर्स होते हैं, इनको पता होता है कि किस चीज़ को यंत्र बनाना है। ये लोग क्या करेंगे, सर्जिकल ब्लेड होते हैं, छोटे छोटे होते हैं सर्जिकल ब्लेड, आपने देखे हों, छोटे छोटे होते हैं।
जी।
सर्जिकल ब्लेड को यहाँ छुपा लेंगे, होठों के बीच में, बालों में छुपा लिया है ना। तो अब जितनी भी आप सर्च वगैरह कर लो, ये चीज़ें डिटेक्ट नहीं होती। या पिन हो गए, पिन होते हैं ना, आ, आ, आल पिन, वो ले लिया, उसको छुपा लिया कहीं भी। आल पिन तो सब जगह बड़ी उसमें प्लेंटी उसमें वॉल्यूम में मिल जाते हैं। तो जाके उसको पैसे वाले को कहेंगे कि तू दे दे, नहीं तो तेरा ये हम ऐसे तेरा पूरा ढांचा जो है बिगाड़ देंगे। अगर इनको लगता है, डर तो रहा ही होता है पैसे वाला, तो डरे हुए आदमी को हमेशा ये एक ह्यूमन साइकोलॉजी होती है, जो भी डरा हुआ आदमी होता है उसको हर कोई उसको आके दो चार लगा देगा। अगर वो खड़ा होगा ना, जम के खड़ा होगा, उसको कोई नहीं लगाएगा, पर एक बार वो नीचे आपके डाउन हो गया, डर गया, तो उसको आगे हर कोई थप्पड़ मारेगा। तो वो कहेगा देख वो डरा तो होता होता है, ये क्या करेंगे, या तो पिन निकाल लेंगे, क्या तेरे आज तेरे को सैंपल दे रहा हूँ कि कैसा तेरा बुरा हाल कर रहे हैं। पिन लेके उसको पीछे से पकड़ो, यूं पिन को अगर आप यूं मारोगे तो बिल्कुल ब्लेड वाला काम करेगा। या आपने सर्जिकल ब्लेड निकाल लिया, वो उसके मुंह पे लगा दिया। होता ये है कि जब वो कोर्ट के आगे जाते हैं, पेश होते हैं, आप देखें ज़्यादातर जिनको ये पैसे एक्सटॉर्शन जिनसे होता है वो कंप्लेंट ही नहीं करते, वो कंप्लेंट ही नहीं करते। उनसे अगर आप कहोगे ना कि क्या तू पहचान सकता है कि किसने तेरे मुंह पे ब्लेड मारेगा, वो कहा नहीं जी नहीं, मैं मैं नहीं पहचान सकता। इससे फिर ऐसे लोगों को और हिम्मत मिलती है और बड़ा सेफली जो है ये एक्सटॉर्शन का रैकेट जो है चलता है।
आपने सत्येंद्र जैन का वीडियो देखा मसाज वाला?
हाँ हाँ, उसमें मैंने कमेंट्स भी दिए थे।
काफ़ी कॉमन है वो।
हाँ देखें, मैं to be fair with Satyendra Jain, हाँ to be fair with Satyendra Jain, जो भी बंदा वीआईपी बंदा होता है, पैसे वाला बंदा होता है, ये तो बहुत छोटी चीज़ है।
हैरत नहीं हुई आपको देख के? हम्म।
देखिए क्या होता है आपके इसमें भी ऐसे है कि आपका जो इन्फ्लुएंशियल जर्नलिस्ट होगा उसके आसपास जो है, जो दूसरे जर्नलिस्ट भी उसके आसपास घूमेंगे ताकि वो उनका कोई काम है तो वो करवा दे। अब जैसे कोई वीआईपी आता है तो हमारे जो प्रिजनर होते हैं, 80% मैं आपको बताऊं, हमारे प्रिजनर जो होते हैं ये पुअर बैकग्राउंड से आते हैं। 80%, ये जेल Tihar का बता रहा हूँ मैं, अगर आर, आप पूरे इंडिया का देखेंगे तो 85%। इसमें अब क्वेश्चन ये भी उठता है कि क्या खाली गरीब ही क्राइम करता है?
हम्म।
ज़्यादातर क्राइम तो यही लोग होते हैं जो ऊपर middle class, upper middle class, ये गरीब भी करते हैं, पर ये भी इनका भी बहुत बड़ा नंबर होता है।
हम्म।
ये तो कभी जेल में आते नहीं, बहुत कम लोग होते हैं जो जेल में आते हैं। 85% नंबर मैं बता रहा हूँ, दिल्ली का आपको 80 बता रहा हूँ, 80% आपके झुग्गी झोपड़ी क्लस्टर से आते हैं।
अब झुग्गी झोपड़ी क्लस्टर से जब ये आते हैं तो अब कोई ये आया, सत्येंद्र जैन का आपने नाम लिया तो उसी का नाम मैं भी ले लेता हूँ। सत्येंद्र जैन आया, उनको पता है कि इसने हमेशा तो जेल में रहना नहीं है, महीना दो महीना चार महीने उसके बाद जाएगा, साल दो साल उसके बाद बाहर जाएगा, या अभी भी अगर किसी को बाहर कह देगा तो उनके किसी बच्चे को नौकरी मिल सकती है, कोई काम मिल सकता है।
तो आसपास लोग थोड़ा मंडराने लगते हैं, थोड़ी चापलूसी और हम्म
तो इसलिए पैसे वाले, अच्छा, पैसे वाले के उसमें आसपास लोग इसलिए मंडराते हैं कि वो उनको कुछ पैसा दे देगा।
हम्म।
जेल खाने में हम साबुन तेल की बात करते हैं, अगर आपने तेल साबुन प्रिजनर को दे दिया, अब तो हम सरकारी उस पर देते हैं, पुराने टाइम पे अगर साबुन और तेल भी दे देते थे तो उसके ऊपर आप उससे सारा दिन मालिश करवाते रहो, अपने कपड़े धुलवाते रहो, और अगर आपने किसी के ऊपर अटैक करवाना तो अटैक भी करवा सकते हो।
Afzal Guru की फांसी पे आते हैं।
हाँ।
आपने अपने करियर में आठ फांसियां देखी, जिनमें से एक Afzal Guru की थी, और आपने अपनी किताब में लिखा है कि उसके बाद आपकी आंखों में आंसू आ गए थे।
हाँ। हम्म।
वो उसका किस्सा क्या है, आंसू क्यों आए?
देखिए क्या होता है, Afzal Guru की जो फांसी थी तो मुझे पता आगे मुझे पता था फांसी कभी दसियों साल में एक होती है।
हम्म।
तो Afzal Guru की जब फांसी थी तो मुझे उसका इंचार्ज बनाया। मैं हेडक्वार्टर से उसको सुपरवाइज कर रहा था। वैसे इंचार्ज जो है सुपरिटेंडेंट जेल होता है, तो मुझे हेडक्वार्टर से भेजा कि आपने इसको सुपरवाइज करना है। तो पहले मैंने देखा हुआ था, वो भी मुझे जानता था। तो जब मैं उनके उसमें गया अफजल, क्योंकि Afzal Guru को उसके घर वालों को तो हमने दो दो दिन पहले बता दिया था कि इसको हम फांसी पे लगाने जा रहे हैं, पर वो बात दूसरी है कि उसको वो चिट्ठी मिली नहीं। उसको चिट्ठी तब मिली जब वो ऑलरेडी फांसी पे लटक चुका था। तो Afzal Guru के मैं पहली देर हम चाहते थे कि जो Afzal Guru की फांसी हो इसमें ज़्यादा लोगों को पता ना चले, क्योंकि बड़ी एक सिक्योरिटी रिस्क प्रिजनर को आप जो लटकाने जा रहे थे, तो हम चाहते थे कि लोगों को पता ना चले। तो मैं इसलिए वहाँ पे उस जेल में सुपरिटेंडेंट जेल के साथ मैं शाम को ही वहाँ पहुँच गया था। अगर मैं शाम को वहाँ आऊँगा तो वहाँ पे शोर नहीं मचेगा, कईयों को पता, क्योंकि ड्यूटी चेंज होती रहती है। कुछ को अगर पता भी था कि मैं अंदर हूँ तो वो अगला वो सोचते निकल गए होंगे, और दूसरी ड्यूटी वाले जो आए थे उनको पता नहीं था कि मैं अंदर हूँ। सुपरिटेंडेंट जेल हम सारे अंदर रहे।
तो हम अंदर सारी तैयारी कर रहे थे, जो रस्सा वगैरह जो था उसको देखना होता है कि रस्सा जो है ठीक तरीके से गले में फिट हो ताकि फांसी ठीक तरीके से हो।
हम्म।
उस टाइम पे जो है कोई ऐसा कानून नहीं था, क्योंकि मैंने सुना था कि कई बार जब फांसी लगाते थे तो बंदे की गर्दन ऊपर रह जाती थी और बॉडी नीचे गिर पड़ती। अगर भारी बंदा होता था तो बॉडी नीचे रह जाती, अलग हो जाती थी।
अलग हो जाता।
तो उस टाइम पे हमें खाली ये होता था कि बंदा मर जाए चाहे जैसे भी है, रूल फॉलो हो या ना हो, पर बंदा मर जाए, फांसी उसको लग जाए। तो Afzal Guru में मैं क्योंकि लीगल एडवाइज़र था तो मैं मुझे था कि मैंने सब चीज़ जो है रूल्स के हिसाब से करनी है। तो एक दिन पहले जब हम तैयार तैयारी कर रहे थे, हम जो भी रस्सा लटकाएं वो रस्सा टूट जाए। हमें क्या करना होता है, जो उसकी जो प्रैक्टिस होती है, जो प्रिजनर का वेट होता है उसे डबल वेट का बोरे में डाल के उसको रस्से से लटका के फिर उसको झटके से नीचे फेंकते हैं, ताकि मतलब मजबूती का उसका एश्योर हो जाए।
पर डबल क्यों? कि मजबूती को मेक श्योर करने के
इसमें बक्से इसके ज़्यादातर जो वो ये आते हैं बक्सर से आते हैं। बक्सर में इसका रस्सा बनता है, क्योंकि बक्सर में क्या है कि वहाँ एक गंगा के किनारे पे वो उसमें क्या होता है, ह्यूमिडिटी वगैरह होती है, तो उसकी जो रस्सा जो होता है उसके रेशे वगैरह जो बड़े पक्के होते हैं, इसलिए बक्सर जेल में बनता है।
जी जी जी।
वहाँ से रस्से आए हुए थे, तो हमने चार रस्से बारी बारी करके करे, वो सारे रस्से टूट जाए। थोड़ा सा वेट नहीं वो सहन कर पा रहे थे। पहले हमने उसके बराबर का वेट किया, फिर उसे डबल किया, वो रस्से जो टूटते जा रहे थे। तो मुझे ये लगा यार मुझे मैं सरकार को क्या जवाब दूंगा, मैं सरकार को क्या जवाब दूंगा कि एक मैं फांसी को नहीं कर पाया, एग्जीक्यूट नहीं कर पाया। तो मेरे को तो लगा कि मेरी नौकरी गई। पर भगवान की दया थी कि और रस्से हमने देखे तो वो रस्से काम कर गए। तो वो रस्से काम करके फिर हमें विश्वास हो गया कि इस रस्से से हम लटका सकते हैं।
ये सब कुछ आप कोऑर्डिनेट कर रहे थे तो डील किससे कर रहे थे ऊपर, किससे बात हो रही थी?
नहीं, हमारे जेल सुप्रिटेंडेंट साथ थे मेरे, तो जेल सुप्रिटेंडेंट को कह रहे थे, क्योंकि रस्से हमारी जेल में जो रस्से बहुत पड़े होते हैं, खाली लटकाने के लिए नहीं होते, रस्से का कई काम होता है।
जेल सुपरिटेंडेंट साहब।
वैसे तो रस्सी जो है एक प्रोहिबिटेड आर्टिकल है, क्योंकि रस्सी को करके तो कोई भी कैदी बाहर जा सकता, हाँ अवेलेबल नहीं होता।
हाँ, inmates के लिए अवेलेबल नहीं हो सकता।
तो हम उसको काफ़ी उसमें अपने एक बड़े बक्से हमारे बने हुए, आर्मी स्टाइल के बक्से होते हैं जिसमें हम रस्सों को रखते हैं जोड़ के। तो रस्से हम करते रहे तो एक रस्सा मिल गया जिससे वो था। तो फिर हम वो हो गए, मैं मैं बिल्कुल सेटिस्फाई हो गया कि हाँ इससे जो है लटक सकता है। तो और हमें आप देखें, हमें कोई जल्लाद नहीं मिल रहा था।
नहीं तो जल्लाद का होना ज़रूरी होता है। अब तो जो जल्लाद का होना ज़रूरी कर दिया है। पर वैसे मैं बताऊँ आपको, जल्लाद की कोई ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप लोगों को कह दो ना फांसी दे दो तो आप भी दे सकते हो। जब मेरे जैसा लॉ ग्रेजुएट फांसी दे सकता था तो आपको भी कह दो तो आप भी फांसी दे सकते हो। उसमें कुछ नहीं होता, खाली एक लीवर होता है, उसको खींचना होता है और रस्से को अपने स्टाइल से बांधना होता है। अगर रस्सा आपने ठीक तरीके से नहीं बांधा तो मैंने जो आपको बताया ना इंसिडेंट होता है, गर्दन ऊपर रह सकती है, वो बॉडी नीचे आ जाए, तो ये चीज़ हो सकती है।
जी।
तो खैर जब रस्से से मैं पूरा वो हो गया तो फिर मैं, जल्लाद कोई था नहीं, खाली सारे ऑफिसर ऑफिसर थे और हमारे सिपाही थे। हमारे सिपाही भी अगर उनको आप कह दो फांसी देनी है, बड़े खुश होते हैं, खुश होकर फांसी देते हैं।
अच्छा।
उनको, उनके लिए खेल होता है एक उनका।
हम्म।
तो ये हो गया, जब मैं इससे हो गया कि हाँ ठीक है, रस्सा ठीक है, तो फिर मैं इनके पास सुबह के टाइम गया। तो एकदम इन्होंने मुझे देखा तो इनको लगा कि आज कुछ ना कुछ अनहोनी हो रही है कि Sunil Gupta जी के सवेरे सवेरे दर्शन हो गए। सुप्रिटेंडेंट जेल को तो वो देखते देखते थे।
जी।
तो मुझे कहने लगे कि सर आज कुछ दे रहे हो, फांसी वगैरह दे रहे हो?
Afzal Guru ने पूछा।
हाँ।
हम्म।
तो मैंने कहा तुम्हें कैसे पता है? तो कहने लगे कि एक तो आपके दर्शन हुए हैं सुबह सुबह, और दूसरा जो है आ, मेरे को रात को अलग बंद कर दिया था, और जो सिपाही रोज़ मेरी ऊपर नज़र नहीं रखते थे, हमारा कानून ये कहता है कि जिसको आपने फांसी देनी है आप 24 घंटे उसको एक रेगुलर वॉच में रखोगे।
हम्म।
सिपाही देख रहे हैं, सीसीटीवी देख रहे हैं, सब कुछ है। तो मैंने कहा हाँ, मैंने कहा आपको फांसी देने जा रहे हैं।
आप ही ने ये खबर ब्रेक की Afzal Guru.
हाँ, मैंने खबर ब्रेक किया।
जी।
वैसे उसके घर वालों को हमने बता दिया था पहले, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सिक्योरिटी का मामला था, जिसके ऊपर कितने राइट्स हो जाते, कितना कुछ हो जाता।
हम्म।
तो फिर कहते हैं अच्छा ठीक है सर। तो फिर पहले चाय पियो, मैंने कहा चाय पियोगे? कहते हाँ, मैं आप आप आए हो तो मैं आप सबके साथ जो है चाय पीऊँगा। तो उसने हमारे साथ चाय पी। तो फिर चाय पी के फिर कहने लगा सर मैं मैं आपको ये बता दूं कि मैं टेररिस्ट नहीं हूँ। अगर मैं टेररिस्ट होता, जो आप लोगों ने मुझे वो टेररिस्ट इतना बड़ा बनाया है, अगर मैं टेररिस्ट होता ना तो मैं अपने बच्चे को डॉक्टर ना बनाता। उसका बच्चा एमबीबीएस कर रहा था।
हम्म।
कहते मैं अपने बच्चे को कोई लफंगा वो या उसको भी आतंकवादी बनाता, अगर मैं टेररिस्ट मैं टेररिस्ट नहीं हूँ। जो मैं उसने बताया मैं वो वाली बात कर रहा हूँ, मैं टेररिस्ट नहीं हूँ, पर मैं हमेशा ऑनेस्टी के साथ रहा हूँ।
जी।
आप मेरा रिकॉर्ड पता कर लो, पीयूसीएल का मैं एक्टिव मेंबर था, पीयूसीएल के जितने प्रोग्राम होते थे मैं जाता था, और मैंने हमेशा जो है अपने देश को मजबूत करने के लिए यहाँ से डिसऑनेस्टी को हटाने के लिए, करप्शन को हटाने के लिए मैंने काम किया। आप उनसे पूछ लो, मेरा आप पूछ सकते। मैंने कहा भैया आप तो देख सारी लीगल प्रक्रिया हो सकती है, मैं क्या पूछूंगा। तो मैंने कहा अच्छा तू ये बता, तू अपने घर में कुछ कहना चाहता है?
हम्म।
तो मैंने कहा तू कुछ लिख के दे, क्योंकि मुझे पता था कि इसके राइट्स वगैरह हो सकते हैं। वो इतना अच्छा था, उसने वो पूरा लिख के दे दिया। उसने अपनी वाइफ को लिखी चिट्ठी, जिसमें उसने कहा कि जो लीगल, जो भगवान की इच्छा थी वो मैं जा रहा हूँ, पूरी भगवान की इच्छा को मैं पूरी कर रहा हूँ, तो सब मेरे साथ जेल में, मेरे साथ उर्दू में।
चिट्ठी किस भाषा में लिखी थी उसने?
तो आप जो है बिल्कुल आप बेटे की जो है बेटे की पढ़ाई पूरी करवाना है ना, और आप सबको तो अपील कर देना मेरी तरफ से कि वहाँ शांति बनाए रखें। तो ठीक है, उसने लिख दी। फिर उसके बाद कहने लगा कि आ, मेरे को आपकी आंखों में ना बहुत कंपैशन नज़र आ रहा है। तो मैंने कहा अच्छी बात है, <laughs> कंपैशन नज़र आ रहा है। तो कहता नहीं, मैं ना ये चाहूँगा कि जब मुझे फांसी पे चढ़ाया जाए, आप इसको कह सकते हो आखिरी इच्छा या जो भी है, तो आप, मैं आपकी आंखों में देखता रहूँ। तो मैंने कहा यार तुम जब तुम्हें फांसी पे चढ़ाया जाएगा, चलो ठीक है, जब तक आप चल के जा रहे हो फांसी के फंदे तक, तब तक तो ठीक है, उसके बाद तो आपके ऊपर काला कपड़ा डाल दिया जाता है और काला कपड़ा डालने के बाद जो है फांसी आपको दे दी जाएगी, तो आप मेरी आंखों में कैसे देखो? कहते नहीं, मैं जब तक चलूँगा मैं आपकी आंखों में देखता जाऊँगा। मैंने कहा ठीक है, चल तेरी बात मान ली, ये वो मेरे को पावर थी। मैंने कहा ठीक है, तू मेरे को देखता जाइयो। उसके बाद कहता है कि मेरी ए, मैं ना आपको सुनील जी एक गाना सुनाना चाहता हूँ, जो मुझे फांसी मिल रही है वो इसलिए मिल रही है कि मैं हमेशा लोगों का भला चाहता था, तो उनकी बात पे विश्वास करना चाहता। फिर उसने ना एक गाना गाना शुरू कर दिया।
अच्छा।
एक संजीव कुमार की पिक्चर थी बादल, वो भी ऐसे कैदियों के ऊपर थी।
हम्म।
उसमें फांसी लगाने के लिए ले जा रहे होते हैं आ, किसी को, देशभक्त को, तो उसमें गाना था, अपने लिए जिए तो क्या जिए, खुशी ये दिल जमाने के लिए। मतलब अपने लिए जीना क्या जीना है, आपने अगर जीना है तो जमाने के लिए जियो। और वो पूरा ट्यून में जैसे डांस करते हैं ना, वो गाना बोलता जाए और अपना, तो फिर हमें भी अच्छा लगा, तो हमने भी जो है वो उसके साथ गाना बोलना शुरू कर दिया। मैं, सुपरिटेंडेंट जेल, हम सारे उसके साथ वो अपने लिए ये गाना, उसे पूरा गाना बोला। तो ये मेरी, मैंने जैसे आपने बताया आठ फांसियाँ मैंने देखी हैं, मैंने ज़्यादातर लोगों को देखा था कि जब फांसी लगती थी वो रोते हुए होते थे, जी मैंने कुछ नहीं किया जी, ये तो ऐसे वो हो गया। बड़े बड़े टेररिस्टों को देखा, नहीं जी नहीं, ये तो हमें उसने फंसा दिया, उसने फंसा दिया। ये पहला मैंने कैदी देखा था जो हंसते हुए कह रहा था कि आ, अपने लिए नहीं जीना चाहिए, मतलब एक मैसेज दे रहा था कि आपको अपने लिए नहीं जीना चाहिए, दूसरों के लिए जीना चाहिए। और गाना उसने पूरा गाया और हमने उसके साथ गाया, ये सारी सीसीटीवी में रिकॉर्डेड है।
हम्म।
तो उसके बाद उसको हम लेके गए फांसी के फंदे पे, जो हमारे सिपाही वगैरह हैं वो लेके गए। मैं साइड पे खड़ा था, एक जज साहब आए हुए थे वो भी साइड पे खड़े हुए थे, सुप्रिटेंडेंट जेल साहब भी साथ खड़े थे। तो ये जब इसको उस पर लेके गए तो ये मेरी आंखों को की तरफ देखता हुआ गया और वहाँ जाके इसने जब इसको फांसी का जब इसका हो गया, हमारा रूल्स ये कहते हैं कि आप उसको लटकाओगे और दो घंटे के बाद जो है डॉक्टर चेक करेगा कि लाइफ एक्सटिंक्ट हुई है कि नहीं हुई। जनरली दो घंटे में क्या लाइफ तो तभी एक्सटिंक्ट हो जाती है जैसी उसको ज़ोर से फंदा, जैसे आप झटके से आदमी को नीचे गिरता है जो फांसी लगती है, तो जैसे ही झटके से नीचे गिरता है तो तभी वो नूज़ इतनी स्ट्रांग हो जाती है गले में, वो बंदा तभी चला जाता है, हड्डी एकदम ये टूटती है ये वाली और बंदा तभी चला जाता है।
जी।
पर कुछ मैंने केस उसमें लिखे थे कि मैंने कई उनको देखा कि जिनका नहीं टूटा, Ranga Billa के केस में मैंने खींचना पड़ा था।
हम्म, उनको खींचना पड़ा था बाद में। जी।
तो इनको फिर ये दो घंटे के बाद ही जो है डॉक्टर ने आके डिक्लेयर कर दिया कि इनकी जान जा चुकी है। तो फिर हमें वहीं पे जेल में ही हुक्म था कि जेल में ही इनको दफनाना है। जो भी सिक्योरिटी रिस्क प्रिजनर होते हैं, जैसे सतवंत सिंह केहर सिंह थे, मोहम्मद मकबूल भट्ट जो इनका गुरु था, उसको भी वहीं पे लटकाया था, वो वहीं दफनाया था।
जी। उ, उ, मकबूल भट्ट की फांसी भी देखी आपने?
हाँ, तो उसको भी वहीं पे दफनाया था, जहाँ फांसी घर है हमारा वहीं पे दफनाया था। तो इनको भी उसके साथ ही दफनाया। तो उसके बाद क्या हुआ कि जो मैं जब घर गया तो घर में गया, मेरे घर वालों, मैंने अपने घर वालों को बिल्कुल नहीं बताया कि मैं ये वाला काम कर रहा हूँ। तो उनको था कि शायद कई बार ऐसे हो जाता था कि मैं कई कई रातें जो है जेल में बितानी पड़ती थी, तो उन्होंने सोचा ऐसी कोई अर्जेंट काम होगा। फिर मैं जब गया वहाँ पे घर पे, मुझे उसकी बात रह रह के याद आ रही थी कि आपकी आंखों में मुझे बड़ा कंपैशन नज़र आ रहा है। तो मुझे कई लोग कहते थे, पर एक बंदा जब आखिरी उसमें वो बना चमचागिरी तो करेगा नहीं। तो फिर अब जिस मतलब देखो जेलर भी एक इंसान होता है जिससे वो आ, कुछ मिनट पहले बात कर रहा है और वो कुछ मिनट के बाद वो जो है आपके सामने नहीं है। तो मेरा दिल जो है ना बड़ा भरा हुआ था। तो जैसे ही मैं घर पे गया तो मेरी बेटी थी, मेरी वाइफ थी, हम गले लग के बड़ी देर तक रोते रहे।
ये कंपैशन, ये एम्पैथी जो है,
हम्म।
अ, कई बार किसी तरह का गिल्ट नहीं लेके आती? जैसे आप सबके साथ ये शेयर करने में हो सकता है एक लंबे समय तक असहज महसूस करते हो कि यार जिसको हमारे देश की न्याय व्यवस्था ने आतंकवादी माना, कन्विक्टेड आदमी, या Ranga Billa जिन्होंने और अपराध, मकबूल भट्ट, तमाम लोग, हाँ नहीं, मैं मैं वैसे भी कह रहा हूँ, सतवंत सिंह, केहर सिंह, तो उनके उनके और किसी भी इंसान के लिए आप चूंकि आप बातचीत करते हैं और एक आ, कई साल वो वहाँ रहते हैं, बातचीत का एक आ, सिलसिला चल निकल पड़ता है।
हम्म। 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 हाँ नहीं, उनके लिए तो आपको नहीं होता कुछ।
पर यह बात सही है कि वो हमारी न्याय व्यवस्था के अपराधी हैं। जेलर का काम बड़ा मुश्किल है, मतलब अगर मैं इस नज़रिए से देखता हूँ, क्योंकि आप आ, कभी आपको इस मतलब ये नहीं लगा कि मेरा पेशा बड़ा अजीब है, क्योंकि आपका वर्क प्लेस जो है वो समाज से खारिज लोगों की जगह है।
हम्म।
आप आठ नौ दस घंटे जितनी भी आपकी ड्यूटी है वहाँ बिता रहे हैं, उसके बाद आप समाज में वापस दाखिल होते हैं जहाँ आपका परिवार है, जो कथित सभ्य लोग हैं, बच्चे हैं, उनके बीच आते हैं। तो ये जो ट्रांजिशन है नौकरी के शुरुआती सालों में तो ये बहुत सालता होगा कि
हाँ देखें, क्योंकि मैं अपनी चॉइस से आया था, रेलवे की नौकरी मैं छोड़ के यहाँ पे आया था, तो मुझे एक बात तो थी कि टफ लाइफ लाइफ मुझे जो है लीड करनी पड़ेगी। तो पर क्या है कि अगर आप आपने एक अपना एक रास्ता साफ रखा हुआ है, आप चाहते हो कि आप एक, जैसे हम कॉलेज से जो एजुकेशन ली थी, तो हमारा ये था, हमारा अपना फैमिली बिजनेस भी था, तो सारे चाहते थे मैं फैमिली बिजनेस में जाऊं।
हम्म।
तो मैंने उनको कहा कि यार मैंने दिल्ली यूनिवर्सिटी में सात आठ साल बिताए हैं, कई सारे कोर्स किए हैं, बीएससी की है, एलएलबी की है, तो मैं ये अपने बिजनेस करने के लिए थोड़ी किया मैंने। तो मैंने एक अपना बिल्कुल रा, रास्ता हमारे घर का साफ था कि हमारे घर की वैसे भी एक है, वी आर स्ट्रॉन्ग आर्य समाजी।
अच्छा।
तो आर्य समाजियों में झूठ बोलना जो है पाप समझा जाता है। तो मैं झूठ वगैरह कभी, जब झूठ हमने बोलना नहीं, तो उसमें मेरे को ये था कि तो आप गलत काम करोगे क्यों, कि जब आप झूठ बोल नहीं सकते, अगर आपसे कोई पूछेगा तो आप सच बता दोगे।
हम्म।
मैं जब शुरू शुरू में जेल में गया तो एक बंदा आया मेरे पास, तो कहता है कि सर आपके बड़े भाई इस फलां फलां जगह काम करते हैं ना, साइंटिस्ट हैं वो। मैंने कहा हाँ। आपकी बहन इस मिरांडा हाउस में जाती है? मैंने कहा हाँ। सर आपके एक, आपका एक भांजा है, वो बहुत छोटा है, उसका नाम भी उसने बता दिया। मैंने कहा यार तेरे को ये चीज़ें पता कहाँ से लग गई, जबकि मैं जो है, मेरा जो परिवार था वहाँ से करीब करीब बारह तेरह किलोमीटर दूर रहता था। कहता है सर वो वाला बंदा, एक उसने किसी प्रिजनर का नाम लिया कि उसको ये सब पता है।
कि आपके परिवार का क्या कल्चर है, कैसे हैं।
हम्म।
तो, तो वो मतलब एक तरह का मुझे चाह रहा था कि मैं उसको कहूँ यार जाके उससे पूछ यार उसको क्या चाहिए, वो मेरे पीछे क्यों पड़ा हुआ है, पर मैंने उसको ऐसा कुछ नहीं कहा।
हम्म। हम्म।
उसके बाद क्या होता था कि अब जैसे प्रिजनर आए, आ, मेरे लिए चाहे एक गरीब से गरीब हो या एक बड़े से बड़ा टेररिस्ट हो, मतलब मैं आपके सामने कन्फेस कर रहा हूँ कि मैंने हमेशा उनको एक नज़र से देखा है। अगर उसकी एंटाइटलमेंट नहीं है, ये आप कह सकते हैं कि मेरे जो उसमें एक जस्टिस की भावना थी मेरे उसमें, एलएलबी किया या और चीज़ें की, तो मेरे लिए मैंने कभी भी मतलब किसी दो नज़रें अपनी नहीं रखी, सबके लिए एक नज़र रखी। उसका नतीजा ये होता था कि जो हैबिचुअल प्रिजनर है ये तो हमेशा मेरे खिलाफ रहते ही रहते थे। कई बार इनके प्लान होते थे कि Sunil Gupta जी के ऊपर अटैक किया जाए, इनकी फैमिली के ऊपर अटैक किया जाए, क्योंकि मेरे से पहले जो डिप्टी सुप्रिटेंडेंट थे उनकी फैमिली के ऊपर अटैक हुआ भी था उनके घर में, वो बंदूक लेके पहुंच गए थे और जाके उनकी फैमिली को उन्होंने इकट्ठा खड़ा करके उनको धमकाया।
अच्छा।
तो मेरे साथ भी हो सकता था, पर क्योंकि मेरा था कि मैंने किसी प्रेशर में आना नहीं, मेरे मन में था ये वाली बात, तो मेरे पास वो आया, कहने लगा सर हम कुत्ता बिल्ली मार के नहीं आए हैं, आप मतलब जो मर्डरर होता है ना उसकी भाषा होती है कि हम कोई कुत्ता बिल्ली मार के नहीं आए हैं, हम इंसान मार के आए हैं।
हम्म, ये भाषा उसकी तेवर अलग। हम्म।
मैंने ठीक है यार, तो जो भी मार के आया है, फिर भी मैं उसको इज्जत से ही बोलता था। और मैंने ये एक सिस्टम इनकलकेट किया था कि हर एक को आप करके बोलना है। हमारे यहाँ प्रिजनर्स को जो है आप देखें प्रिजनर्स की ना बड़ी दुर्गति से बोलते हैं। किसी प्रिजनर को उसके नाम से नहीं बुलाएंगे, किसी प्रिजनर का नाम अशोक है, उसके बाप राम का नाम राम सिंह है, हमारे जेल में कल्चर है, उसको ये अशोक करके नहीं बुलाएंगे, उसको कहेंगे वो राम सिंह के इधर आ।
हम्म।
अच्छा, ये ये कहने के पीछे भी कारण है। हमारे यहाँ अल्फ़ाबेटिकली हम प्रिजनर्स को रखते हैं। अशोक नाम के 300 प्रिजनर होंगे, हम एक अशोक का वाया लगाएंगे पति कितने सुनेंगे, तो इसलिए हम उसके बाप के नाम से बुलाते हैं, और राम सिंह के इधर आ।
हम्म।
कई कईयों के बाप के नाम भी वही होते हैं,
हम्म।
तो फिर उसके दादा के नाम से बुलाएंगे, वो धर्मचंद के इधर आ। <laughs> मतलब लोग कहते हैं ना, हमारे पुराने लोग कहते थे कि जेल में जाके आपने अपने बाप दादा का नाम खराब किया और वाकई खराब किया।
<laughs> राम सिंह से याद आया, निर्भया केस की भी थोड़ी बात हो।
<laughs> क्यों? हाँ, हाँ,
अ, बहुत थ्योरीज हैं, मतलब आपने तो किताब में लिखा भी है, बहुत लोग यकीन करते हैं कि उसकी हत्या की गई, मानते हैं लोग, कुछ लोग कहते हैं नहीं नहीं था।
हाँ,
आपने लिखा कि पोस्टमार्टम में राम सिंह के पेट में शराब मिली थी।
हाँ। देखिए क्या है, जब निर्भया वाले jail में आए, हमारे यहाँ जो jail की लोकेशन है, jail की जो एकोमोडेशन है तीन तरह की है। एक में तो जिसमें जो पहली बार jail में है उनको रखते हैं, एक जगह हम रखते हैं उनको जो कि हैबिचुअल होते हैं, एक एकोमोडेशन होती है जो कि सेल एकोमोडेशन होती है जिसमें कि हम टेररिस्ट, गैंगस्टर या जिनको जान का खतरा होता है उनको रखते हैं। तो मैंने जो उस टाइम पे हमारी, ये मैं करता था with the approval of director general, तो मैंने अपनी डायरेक्टर जनरल को कहा, जब ये निर्भया का केस हुआ, बहुत पब्लिक सेंटीमेंट जो है इसके खिलाफ थे, बहुत ज़्यादा खिलाफ थे। मैंने आज तक किसी केस में इतने खिलाफ सेंटीमेंट नहीं देखे जितने निर्भया के केस में पब्लिक सेंटीमेंट देखे थे। तो मैंने डीजी से कहा कि इसको जो है हम हाई सिक्योरिटी वार्ड में रख देते हैं, क्योंकि देखो जो जेलर होता है, जेलर की सबसे पहली ड्यूटी ये होती है safe custody of the prisoner as well as prison. Repeat कर रहा हूँ, safe custody of the prisoner as well as prison. ये जेलर का सबसे पहला काम होता है। अगर कोई प्रिजनर भाग गया या किसी प्रिजनर को अगर jail में मार दिया तो ये सबसे बड़ा फेलियर होता है जेलर का। तो ये चीज़ सोचते हुए मुझे पता था पब्लिक सेंटीमेंट इतने खिलाफ हैं इनके, तो इनको jail में मार देंगे। वैसे भी जो जो रेपिस्ट होते हैं इनको अच्छी नज़र से jail में नहीं देखा जाता।
jail में भी नहीं देखा जाता है।
हाँ, jail में इसलिए नहीं देखा जाता कि जो ये होते हैं मर्डरर जो हो गए वो तो अपने आप को समझते हैं शेर हैं। वो कहते हैं हमारी भी तो बहनें हैं, हमारी भी बहू बेटियाँ हैं, अगर हम उनको कोई ऐसे देखे मैं तो मार देता।
हम्म।
तो वो अच्छी नज़र से नहीं देखते इनकी पिटाई वगैरह जनरली, जबकि होनी, मैं तो ये उसके भी खिलाफ हूँ कि पिटाई नहीं होनी चाहिए। तो ये एक रिवाज है, सभी जेलों में लगभग ये रिवाज हो गया। रेप तब भी कम नहीं हो रहे <laughs> जितनी मर्जी पिटाई कर लो, जितना मर्जी कर लो, जो क्राइम है, आपने मौत की सज़ा भी रख दी मर्डर के केस में।
जी।
आपके दिल्ली में मर्डर सबसे ज़्यादा कमिट होते हैं। हमारी जो तीस परसेंट पॉपुलेशन है वो मर्डर कन्विक्ट की है। आप जो भी करो, जिसने वो क्राइम करना है, जब तक आप उसके घर में संस्कार नहीं होंगे, उसके घर में कुछ ऐसा माहौल नहीं होगा, तो उसने क्राइम करना ही करना है। खैर ये बात अलग हो जाती है। तो इसके केस में मैंने उनको कहा अपनी डीजी को कि इनको हम अलग सेल में रख देते हैं, जिसको भी हमने सिक्योर रखना होता है, सेफ रखना होता है, उसको हम सेल में रखते हैं। तो मैंने उनको एडवाइस किया इसको सेल में रख लेते हैं, और मोस्टली मैं जो एडवाइस देता था उसको मान लिया जाता था।
हम्म।
पर जब मैंने राम सिंह के बारे में बात की तो उन्होंने कहा नहीं, मरने दो ना इसको अगर जहाँ भी जाता है तो। तो उससे मेरे मन में एक खटका हो गया कि हमारी बॉस भी नहीं चाहती कि इसको कोई प्रोटेक्शन मिले। खैर जो भी बॉस कहेगा वो तो इज़ ऑलवेज राइट। उनको उन्होंने तीन खुराफाती प्रिजनर थे उनके साथ रख दिया, जबकि मुझे लगा कि ये बहुत तकड़ा फेलियर हो रहा है, नहीं होना चाहिए। तो उन्होंने उनके साथ रख दिया। और रात को हमारे यहाँ जब भी कोई कोई करता है तो एकदम हूटर होता है, हूँ करके हूटर बजता है, उसमें सारे जेल वालों को जो है वहाँ पहुँचना होता है। ऐसी हूटर बजा रात को तो मैं वहाँ पहुँच गया। मैंने कहा क्या हुआ? तो उन्होंने कहा कि राम सिंह जो है उसने कर लिया। मेरे को दो तीन चीज़ें बड़ी दिमाग में खटकी हैं, क्योंकि जिस टाइम ये जेल पे आया था तो मैंने इससे राम सिंह से पूछा कि भैया क्यों किया तूने ये वाली, इतना इतना तूने घृणित काम क्यों किया?
हम्म।
तो वो कहने लगा सर हमने शराब पी रखी थी और शराब पी हुई थी तो हाँ, हमारे यहाँ कल्चर ऐसा है। वो जो स्वामी राम आ, कोई रामदास झुग्गी कॉलोनी में रहता था, वो
हम्म।
कहते हमारे यहाँ कल्चर बड़ा वो है, रिलैक्स है, मतलब खासकर जो झुग्गी झोपड़ी में आप जाएंगे वहाँ पे सेक्सुअल अब्यूज़ जो है बहुत ज़्यादा होता है। उसकी घरवाली उसके साथ सो रही है, वो उधर जा रहा है, उसकी बेटी इधर है, वो है, ऐसा सेक्सुअल जो है they are very liberal you can say. तो कहते हैं हमारे यहाँ ये तो होता था। फिर हम बस चला रहे थे, बस को हम खड़ा करने के लिए जा रहे थे, तो मैंने कहा बिल्कुल सच बोल रहा है? कहते बिल्कुल सच बोल रहा हूँ। तो कहते मैंने देखा कि ये आ, हम ये खड़े हुए थे बस स्टॉप पे, तो हमने इनको कह दिया कि आप आके बैठ जाओ, बिठा लिया। हमारे मन में कहता है वो तो थी कि शराब सबने पी हुई थी, तो हमने उनको बिठा लिया। तो कहते जब ये बैठे हुए थे उसमें बस में बैठे हुए थे, तो आपस में ये छेड़खानी कर रहे थे, कुछ ऐसी एक्ट कर रहे थे जिससे कि हम जो है हम हमसे देखा नहीं क्या। तो उसके बाद हमें हमने अटैक, मैंने कहा अटैक अपनी बस में बिठा के तूने ऐसा किया, इससे इस, इससे गंदा काम क्या हो सकता है? स्कूल की बस भी हो सकती है, बच्चे छोटे छोटे बच्चे जाते हैं और लोग जाते हैं। मैंने कहा ये ड्राइवर अगर ऐसे करेगा तो फिर उसका भाई आ गया, वो कहने लगा सर ये मेरे को बहुत मारते हैं, तो इनका एक हाथ तो उसका एक हाथ में रॉड पड़ी हुई थी, तो
शायद मुकेश नाम था उसके भाई का।
हाँ भाई का नाम मुकेश था, तो राम सिंह के हाथ में रॉड पड़ी हुई थी।
जी।
तो कहने लगा जी कि इन्होंने कहा मुझे कि तू बस चला, तो मैंने बस चलाई, तो फिर इन्होंने जो कुकर्म किया वो तो आपने पढ़ ही लिया है जो इन्होंने किया। खैर वो सारी वो करके बीइंग जेलर तो मेरा अपना अपना एक अलग नज़रिया होता है।
तो मैं चाहता, फिर भी चाहता था कि वो उसको बंद करें हम अलग, क्योंकि उसकी सिक्योरिटी जो है बहुत प्राइम कंसर्न थी किसी भी जेलर के लिए। जब नहीं हुआ तो उसको उनके साथ रख दिया। तो जब के मैं, मेरे को दिमाग में सबसे पहला क्वेश्चन तो ये आया कि कैसे वो, जब उसके एक हाथ में वो है, एक हाथ से कैसे चढ़ जाएगा वो। तो मेरा एक्सपीरियंस गलत नहीं है, अगर उसमें इंक्वायरी आज भी अगर हो जाए तो पक्की बात है that would be a murder. Even though we are rejoicing, हम हम लोग, हमारी आम जनता जो है खुश है कि उसको एक इतने गंदे आदमी को जो है मार दिया, अच्छा किया, पर मेरे हिसाब से legally this is not correct.
चलिए, guest in the newsroom का जो अगला हिस्सा है सर, उसमें जो है हमारे साथी जो पीछे बैठे हुए हैं वो कुछ सवाल पूछेंगे, और चूंकि मैंने इतना समय ले लिया है तो संक्षेप में सवाल पूछिएगा, जवाब भी सर संक्षेप।
हम्म <laughs> ना ना जितने मैं तो बिल्कुल तैयार होके आया हूँ जी, आज सारा टाइम ही मैंने आपके लिए रखा। मैं पानी पी
हाँ सर, आपने एक वो मिथक की बात की थी कि वो जो जेल की बेकरी होती है और जो दाल रोटी की, एक मिथक हमने भी सुना है कि जेल की चाय जो पीते हैं वो जेल की चाय बार बार बुलाती है लोगों को, ऐसा भी कोई मिथक है क्या?
<laughs> नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता। अगर आपने जेल की चाय पी ली है ना, अगर आपने जेल की रोटी खा ली, तो कहते हैं कि अगर आपका जेल में आना लिखा हुआ है कि आपने क्राइम, देखो मैं बताऊं आपको, जेल का ना एक बड़ा मशहूर गाना है, बहुत मशहूर गाना है जो कैदी गाते हैं। वो कहते हैं <clears throat> आ, मुजरिम ना कहना, मुजरिम ना कहना मुझे दोस्तों, मुजरिम तो सारा जमाना है, पकड़ा गया वो चोर है, बाकी सब जग सियाना है। पकड़े मैंने आपको बताया कौन जाते हैं, जो गरीब लोग होते हैं, जो अपने आप को आ, पैसा नहीं होता जिनके पास, जो ब्राइब नहीं कर पाते, वो जेल में आते हैं। तो जनरली गरीब लोग आते हैं। अब जो दूसरे लोग होते हैं वो ये टोटके, अभी भी ये टोटके बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं कि जेल की अगर रोटी खा ली तो हमारे जो ग्रह जो है, जो आए हुए हैं, अमीर आदमी तो मंदिर में भी बहुत ज़्यादा जाएगा, गुरुद्वारे में जाएगा, और जगह जाएगा, हर एक भगवान को ब्राइब करने की कोशिश करता है कि भगवान इसमें मुझे जेल में मत भेजना। तो उनको ये विश्वास है कि अगर आपने जेल का खाना खा लिया तो आपके आ, आप आ, मतलब आपकी किस्मत में जेल की रोटी लिखी थी और जेल की रोटी आपने पहले खा ली तो आप जेल में वापस नहीं आओगे। मतलब दोबारा, मतलब आप जो ने जो क्राइम किया है उसमें आप शायद जेल में नहीं जाओगे, क्योंकि आपकी रोटी खानी किस्मत में लिखी थी, वो रोटी आपने पहले खा ली। तो ये टोटका है,
तो जैसे हम लोग कई मूवीज़ में देखते हैं कि जेल के अंदर ढोलक मजीरा चल रहा है, गाने बाजे हो रहे हैं। एक मूवी आई थी लखनऊ सेंट्रल करके, उसमें भी जेल के अंदर रॉक बैंड वो लोग अपना सेटअप करते हैं। तो ऐसा क्या कुछ हकीकत में होता है कि जेल के अंदर मतलब मनोरंजन के लिए उन लोगों को, जो कैदी होते हैं उनको बैंड सेटअप करने के लिए या फिर मनोरंजन के लिए कुछ चीज़ें मुहैया कराई जाती हैं?
ये सौ परसेंट सच है। Tihar का भी अपना एक बैंड है, Tihar बैंड है, जो कि हम बजाते हैं। देखिए होता क्या है, जिस आदमी ने खुश रहना है ना, उसको जहाँ पे भी जगह मिलेगी वहीं पे वो अपनी खुशी का इजहार करेगा। अब क्या होता है, हमारी बैरक में जैसे ही कोई बंदा आता है ना, जो रिपीटर बंदे होते हैं, जैसे ही वो आते हैं वो सारे लोग उसके इंजॉय करते हैं, वो डांस करते हैं, वो फर्श को बजाने लग जाते हैं, या थालियाँ हैं, जैसे हम कई पिक्चरों में देखते हैं थालियाँ बजानी शुरू कर देते हैं। एक हॉस्टल का जैसा एक माहौल होता है ना, वैसा एक माहौल होता है और वो उसको इंजॉय करते हैं। कोई प्रिजनर जैसे दोबारा आया, इंजॉय करेंगे भी तू आएगा, वेलकम है तेरा। तो गाने बजाने का जो शौक जो है बहुत ज़्यादा होता है प्रिजनर्स को। तो हमारी कोशिश भी यही होती है, जिस जो वर्ड है ना रिफॉर्म, रिफॉर्म का मतलब यही है कि अगर आप उसकी क्वालिटीज़ को उजागर करते हो, उसको पता लगता है मेरे अंदर ये क्वालिटीज़ है, उसकी अगर सोच बदल गई कि मैं तो अपनी मेहनत करके जो है मैं ये अपनी रोजी रोटी कमा सकता हूँ, तो वो शायद क्राइम नहीं करेगा। तो रिफॉर्म्स का मैं आपको एक और बात बताऊं, रिफॉर्म्स का दिल्ली के दिल्ली के या जिस जेल में है, जेल का जेल का जो है उस स्टेट के लॉ एंड ऑर्डर पे बहुत फ़र्क पड़ता है। अगर जेलों में एडमिनिस्ट्रेशन ढीला होगा, जैसा आप देखते हो आजकल, तो आपके वहाँ का लॉ एंड ऑर्डर ख़राब होगा ही होगा।
सर, सबसे ज़्यादा समय अंडर ट्रायल कैदी हों या फिर सज़ा याफ्ता कैदी हों, आप बिताते हैं, जो शायद फैसला सुनाने वाला कोर्ट भी नहीं बिताता, ना उसकी सुनवाई करने वाले कोई वकील बिताते हैं, और आपका एक, आपने खुद कहा कि एक अलग नज़रिया डेवलप होता है। इस पूरे सिस्टम में जो नज़रिया आप उन लोगों को सुनते हैं, आपको लगता होगा कि जैसा आपने कहा कि बहुत सारे ऐसे लोग आते हैं जिनके पास रिसोर्सेज नहीं होते हैं, उन्हें चोर करार दिया जाता है। इस पूरे सिस्टम में सबसे बड़ा लूपहोल आपको कहाँ पर नज़र आता है और इसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी आपको क्या लगता है कि किसकी है?
देखिए, इस जो कैदी जो जेल में आते हैं, पुलिस पकड़ती है, जज फैसला देता है, जेलर रखता है, इस पूरे सिस्टम को कहते हैं criminal justice system. Criminal justice system कौन बनाता है? गवर्नमेंट। गवर्नमेंट उसके रूल्स बनाती है। अब हमारे जो लू जो ये इसके जो कानून बना हुआ है, इसमें इतने लूप होल्स हैं। आपने जैसे अखबार में पढ़ा होगा, किसी ने चालीस साल पहले चोरी की थी, चालीस साल के बाद उसको छोड़ दिया। लंबे लंबे केस चलते रहते हैं, है ना। तो मेन जो जो ये केस लंबे लंबे चलते रहते हैं, मेन जो क्रिमिनलिटी इतनी बढ़ रही है, इसके पीछे ये सिस्टम है। आप देखो, आप पाकिस्तान में भी जाओगे, वहाँ पे भी आपका केस अगर आज उसने मर्डर किया है, छः महीने में वो उसका फैसला कर लेते हैं, दो महीने में उसकी अपील डिसाइड हो जाती है और अगले दो महीने में उसकी जो सुप्रीम कोर्ट की अपील वो डिसाइड हो जाती है। उसके बाद अगले दो महीने में वो प्रेसिडेंट उसकी जो है मर्सी पिटीशन को रिजेक्ट करना है, एक्सेप्ट करना है, वो कर लेते हैं। वो मतलब एक डेढ़ साल में उसका मर्डर का केस का जो है फैसला हो जाता है। हमारे आप देखो, जिन्होंने इंदिरा गांधी को मारा था, जिन्होंने इंदिरा गांधी को मारा एटी फोर में उन्होंने मारा और जाके उनकी जो फांसी हुई है जाके एटी नाइन में हुई थी, पाँच साल तो उसी में लग गए थे। तो एक हमें अपने सिस्टम को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करना पड़ेगा। सिस्टम को इम्प्रूव कैसे करना पड़ेगा, जो मेरा सजेशन है कि हर एक सिस्टम में हमें टाइम लिमिट होनी चाहिए कि अगर किसी ने चोरी की है तो उसका केस छः महीने में ख़त्म हो जाए, किसी ने रेप किया है उसका केस जो है एक साल में ख़त्म हो जाए, किसी ने मर्डर किया है दो साल या मैक्सिमम तीन साल। अगर इसमें ख़त्म नहीं होता तो जज है या पुलिस है उनको रीज़न देने पड़ेंगे। हमारे यहाँ ना सिस्टम बड़ा अच्छा हो जाता है जहाँ पे आप जज से उनसे रीज़न पूछते हो ना कि आपने क्यों किया, एकदम सिस्टम स्मूथ हो जाता है। तो अगर इसमें जज को रीज़न देने पड़े कि ये ट्रायल लंबा क्यों चला है, पुलिस को रीज़न देने पड़े कि इसको क्यों पकड़ा है आपने, है ना, तो आप देखो आपका सिस्टम और टाइम बांध दो आप उसमें एक दो तीन साल जो भी आपने रख दिया, जहाँ पे आपने टाइम को बांध दिया और उसमें आपने कह दिया कि अगर आपने इस टाइम से ज़्यादा लिया तो एक्यूज को भी मुआवजा मिलेगा, एक्यूज को भी मुआवजा मिलेगा, मैं ये कह रहा हूँ विक्टिम को तो मिलेगा मिलेगा, एक्यूज को भी मुआवजा मिलेगा कि वो इतनी देर रहा, और आपको सजा मिलेगी कि आपने इसको लंबा क्यों नहीं दिया।
आ, ये जो हाई प्रोफाइल केस के दोषी होते हैं, जैसे पार्टिकुलरली मैं बात करूँ निर्भया केस के जो आरोपी थे, तो जब उनकी जैसे जैसे फांसी उनके पास आती जा रही थी तो उनका क्या बिहेवियरल चेंज हो रहा था?
देखिए क्या होता है कि जैसे जैसे फांसी की तारीख नज़दीक आती रहती है, फांसी की तारीख नज़दीक कैसे आती है, पहले आपको जो फांसी का केस होता है उसका मैं प्रोसीजर समझा रहा हूँ। जैसे सेशन जज ने फांसी दी तो उस फांसी को पहले हाई कोर्ट उसको अप्रूव करेगी। अगर जब तक हाई कोर्ट का जज उसको अप्रूव नहीं करता तब तक आप उसको फांसी नहीं लगा सकते। जब तो इसलिए हाई कोर्ट क्या करती है, जब फांसी का केस आता है तो उसकी अपील भी साथ के साथ सुन लेती है, ठीक है। उसके बाद वो सपोज अपील करता है सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से भी अगर उसका रिजेक्ट हो जाता है फिर वो कर सकता है मर्सी पिटीशन लगा सकता है राष्ट्रपति जी के सामने। अगर किसी स्टेट में है तो वो गवर्नर साहब के आगे लगा सकता है, अगर दिल्ली में है तो राष्ट्रपति, या यूनियन टेरिटरी में है तो राष्ट्रपति जी के आगे लगा सकता है। हमारा सिस्टम इतना बिगड़ा हुआ है, मुझे कुछ <laughs> आ, कहने में कोई, इतना सिस्टम बिगड़ा हुआ है। आप देखो अपील जो है, जब मर्सी पिटीशन जो जाती है ना, आपका आ, सारा सुप्रीम कोर्ट तक का आपका सिस्टम तो जो है आपका हो गया। चार साल में सपोज सुप्रीम कोर्ट ने आपकी, जैसे निर्भया वाले भी थे, इनकी चार साल में इनकी फांसी की सज़ा उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने अप्रूव कर दी। पर इसके केस में क्या था कि जैसे ही इन्होंने प्रेसिडेंट को पिटीशन लगाई थी तो फ़ौरन रिजेक्ट हो गई, ठीक है ना, उसे इनको लटका दिया।
यही अगर कोई और केस होता तो राष्ट्रपति जी के पास जो अपील जो होती है, उसकी जो मर्सी पिटीशन होती है, सालों साल पेंडिंग रहती है। उसका नतीजा ये होता है, सालों साल जब पेंडिंग रहती है तो हमारा कानून ये कहता है कि अगर इनऑर्डिनेट डिले है मर्सी पिटीशन के डिस्पोजल के लिए, तो आप उसकी फांसी की सज़ा को लाइफ इम्प्रिजनमेंट में कन्वर्ट कर सकते हो। और ऐसे बहुत केसों में मैंने देखा है कि क्योंकि इन्होंने मर्सी पिटीशन को टाइम पे वो नहीं डिसाइड किया तो उनकी फांसी की सज़ा जो है लाइफ में कन्वर्ट हो गई। जहाँ तक आप ये जब एक आदमी को सारे चैनल एग्जॉस्ट कर लेता है, उसके बाद वो बहुत रिलीजियस हो जाता है, खासकर जिसको फांसी की सज़ा मिली होती है। हमारा कानून भी ये कहता है कि जिसको फांसी की सज़ा मिली है उसको आप रिलीजियस बुक दोगे। अगर हिंदू है तो गीता पढ़ने के लिए दोगे, वेद पढ़ने के लिए दोगे, अगर मुस्लिम है तो उसको आप कुरान देंगे, अगर क्रिश्चियन है तो बाइबल देंगे। मतलब बाइबल का तो जो अंग्रेज़ों ने ना बहुत ज़्यादा उसमें रोल रखा हुआ था पीपल रिफॉर्म्स के लिए। तो जैसे ही वो फिर जब टेंशन में आता है, हमें ये होता है कि अगर वो टेंशन में आ गया, डिप्रेशन में आ गया, तो कहीं अपने आप को कुछ ना कर ले, इसलिए हम उनको ये रिलीजियस बुक्स दे देते हैं। तो उसका जो डिप्रेशन होता है वो रिलीजियस बुक पढ़ के वो दूर करता है, उसको दूर करता है। और उसको चौकसी में रखा जाता है ताकि वो अपने बॉडी के साथ कुछ ना कर ले या किसी और को नुकसान ना पहुंचा दे। तो डिप्रेशन में होता है तो वो ऐसे होता है। और जब उसको लटकाते हैं, अगर कोई चोर उचक्का होता है <laughs> या रेपिस्ट होता है, वो तो रोता रोता जाएगा अपने फांसी के तख्ते पे। अगर कोई किसी ने रिलीजियस बिलीफ में कोई वो किया होता है तो वो जाके अपने जो उनके स्लोगन है <laughs> लास्ट टाइम पे वो बोलेंगे और तब फांसी पे लटकते हैं। पर डर हर एक को होता है। मैंने आठ फांसियाँ जो देखी हैं, हर एक के चेहरे पे देखा है कि इतना ज़्यादा डर होता था, इतना ज़्यादा, चाहे वो रिलीजियस उसमें वो था या कैसे भी था, डर हर एक के उसमें होता था कि अब मैं जा रहा हूँ संसार छोड़ के।
नमस्ते सर। आप जब ये बता रहे थे मुझे नब्बे का दशक याद आया, जब नब्बे के दशक के शुरुआती बरसों में तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन से ये कोशिश हुई कि गांव देहात तक पंचायती राज और नगर निकाय की व्यवस्था पहुंचे, यानी डिसेंट्रलाइजेशन की।
नमस्ते। हम्म।
फिर मुझे याद आता है कि मुल्क सिर्फ Tihar Jail की चौहद्दियों तक महदूद तो होना नहीं चाहिए। जो बारा की, भरतपुर की, बहराइच की, गोंडा की, बनारस की जो हमारी जेलें हैं, उनमें व्यवस्था इतनी खराब है कि कई बार कस्टोडियल डेथ्स के केसेस भी बाहर नहीं आ पाते हैं। तो Tihar Jail से बाहर जो डिसेंट्रलाइजेशन का सिस्टम है उसको हम कैसे रॉबस्ट कर सकते हैं?
देखिए क्या है, एक तो कानून में सुधार हुआ है। कानून में सुधार ये हुआ है कि jail में कोई भी डेथ होगी और अगर jail सुप्रिंटेंडेंट को लगता है कि इस डेथ में कुछ सस्पिशन है तो वो उस डेथ को जो है वो इन्वेस्टिगेट करवा सकता है बाहरी एजेंसी से। बाहरी एजेंसी कौन होती है? या तो एसडीएम होता है या जो है जुडिशल मैजिस्ट्रेट होता है। जुडिशल मैजिस्ट्रेट जब वो इंक्वायरी करता है, उसको इंक्वेस्ट कहते हैं। जब वो इंक्वायरी करता है तो उसमें बयान वगैरह लेता है, जो आसपास के लोग होते हैं, जेल ऑफिसर के बयान होते हैं, उनके घर वालों के बयान होते हैं। उसके बाद वो अपनी फाइंडिंग देता है कि नंबर एक कि डेथ नेचुरल है या अननेचुरल है, और दूसरा इसके लिए को, कोई रिस्पॉन्सिबल है या नहीं है। अगर कोई रिस्पॉन्सिबल होते हैं तो उनके वो उसमें वो बता देते हैं कि ये लोग मुझे रिस्पॉन्सिबल प्राइमा फेसे ही लग रहे हैं, आप इनके ऊपर डिपार्टमेंटल एक्शन लो, या ये नेग्लिज डॉक्टरी नेग्लिजेंस है तो इसमें डॉक्टरी नेग्लिजेंस हुई है तो इनके ऊपर आप एक्शन लो। जैसे बड़ा फेमस केस था पिलाई का, राजन पिलाई जो है बहुत बड़ा बिजनेसमैन थे ये, तो इनकी जब राजन पिलाई की डेथ हुई थी तो जब इंक्वेस्ट हुई <clears throat> तो इंक्वेस्ट में उन्होंने कहा कि इसमें मेडिकल नेग्लिजेंस का केस है, तो उसमें मेडिकल नेग्लिजेंस के केस में उसमें उनके ऊपर कई डॉक्टरों के ऊपर एक्शन लिया और एक दो तो डॉक्टर नौकरी छोड़ के भी चले गए थे। ठीक है, एज ए प्रिकॉशन जब मैं जेलर था हम लोग क्या करते थे, मैं हर एक डेथ में, मुझे पता भी होता था ना ये डेथ जो है टीबी से हुई है, ताकि कोई शुबा क्रिएट ना करे, तो मैं हर एक केस में जो है मैजिस्ट्रियल इंक्वायरी करवा लेता था। तो उससे क्लीन रहता था कि जेल सुप्रिटेंडेंट ने किसी का छुपाया नहीं है। पर स्टेट में अभी भी क्या है, क्योंकि दिल्ली में ना बहुत अवेयर ह्यूमन राइट्स ग्रुप है, बड़े बड़े हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट सब चीज़ यही है, तो दिल्ली में आप नहीं छुपा सकते। बाहर जो है क्योंकि ऐसी इतनी इतना सुपरविजन नहीं है, तो वहाँ पे कई बार ऐसा होता है कि जैसे डेथ्स वगैरह होती हैं तो असल में जहाँ पे नेग्लिजेंस की वजह से है या किसी की कंप्लिसिटी की वजह से डेथ है जिसमें कि स्टाफ के ऊपर एक्शन होना चाहिए, वहाँ ये नहीं हो पाता। बाकी मैंने देखा है मेट्रोपॉलिटन सिटी जो है उसमें ये पूरा जो सिस्टम हमारा है उसमें काफ़ी रूल्स वगैरह बड़े क्लियर हैं और एक्शन होता है।
सर हाल ही में एक सीरीज़ आई है स्कूप, एक क्राइम जर्नलिस्ट हैं जो जेल चली जाती हैं, तो उसमें दिखाया है कि जो उनके घर से खाना आता है वो उन्हें दो तीन दिन बाद दिया जाता है, और ऐसा भी कुछ होता है क्या जो खाना आ रहा है वो लेट दिया जाए, जो पैसे आ रहे हैं वो कम होके कैदी तक पहुंचे, ऐसा कुछ होता है रियलिटी में सर?
हम्म। देखिए, खाना तो वो अलाउ ही नहीं करते हमारे यहाँ, तो बाहर का खाना अलाउ ही नहीं होता। जो जेल का खाना होता है, जेल की कोई भी चीज़ मतलब जो हम बाहर की कोई भी चीज़ अलाउ नहीं करते। क्यों अलाउ नहीं करते? होता ये था कि घर से पराठे बन के आए, साथ में सब्जी वगैरह बन के आई। बंदा जब जेल में होता है ना तो उसकी वाइफ है या उसकी माँ है, बड़े प्यार से बहुत तकड़ा खाना बना के भेजती है। पनीर की सब्जी ज़रूर आएगी या और चीज़ें आएंगी। तो देखा ये गया था कि पराठे की लेयर में करेंसी नोट छुपे हुए, प्रोहिबिटेड आर्टिकल है, करेंसी नोट छुपे हुए।
आपने आपने वो एक फिल्म देखी है क्या, गैंग्स ऑफ वासेपुर, जिसमें वो टिफिन देखी है आपने? नहीं।
नहीं देखी नहीं मैंने।
गैंग्स ऑफ वासेपुर में एक बड़ा मशहूर वो फिल्म का सीन है जिसमें अपराधी मनोज वाजपेयी ने उसका रोल किया है और उनका बालक जो है टिफ़िन लेकर के जाता है और बाहर जो गेटकीपर है वो रोकता है कि खोलो इसमें क्या है, तो उसमें कील वगैरह होती हैं, तो कहता है क्या उंगली डाल के छौंका लगाइएगा, और इस बहाने वो जाने देता है उसको इसी बहाने, और फिर कीलें और वो पहुंच जाती हैं जो भी आगे इस्तेमाल कट्टा बनने में इस्तेमाल होती है।
अच्छा, हाँ। <laughs> तो ये मतलब जो शरारती बंदे होते हैं, इनकी ये टेंडेंसी होती है कि इसमें छुपा के ले जाना। पराठे होंगे, पराठे के बीच में करेंसी नोट्स होंगे, स्मैक को आ, आ, स्मैक आप जानते होंगे, हीरोइन, हीरोइन के पाउडर को जो है पॉलीथीन में डालते हैं, पराठों की लेयर के बीच में कर दिया। सब्जी दिख रही है पनीर की है, पर पनीर के अंदर नशा, नशे के कैप्सूल डले हुए हैं। तो ये सब चीज़ देखते हुए, यानी तो आजकल तो बड़ा अच्छा वो है कि प्राइवेट पार्ट्स में छुपा के रहते हैं मोबाइल फ़ोन वगैरह जो है। तो ये ज़्यादातर चीज़ें होती थी जब आपके कपड़े अंदर जा रहे हैं, जब आपका आ, खाने का सामान जा रहा है। एक केस मेरे को याद है अभी भी, एक बंदा आया कहने लगा जी मैं बहुत तगड़ा डायबिटिक हूँ, तो मुझे आप जामुन अलाउ कर दो बाहर से। बनिया था, मतलब मेरे मेरे को कोई उसका वो उसका ये नहीं लगा कि वो कोई हैबिचुअल वो कोई प्रिजनर है। तो कहते जामुन अलाउ कर दो। मैंने कहा ठीक है, इसको जामुन अलाउ कर दो। तो जामुन जब अलाउ किए, उसने क्या किया हुआ था कि एक किलो जामुन थे, आधे जामुन तो थे उसके फाल्स जामुन, आधे जामुन असली जामुन थे। तो बाई चांस हमारा जो सिक्योरिटी स्टाफ था उनको शक हुआ, वो जामुन को ना दबा के देखते हैं, खाना भी आता है तो उसको यूं यूं करके अच्छे तरीके से उसको वो एश्योर करते हैं कि इसमें कुछ छिपा हुआ तो नहीं है। तो उन्होंने जब जामुन दबाया तो दब नहीं रहे थे। तो फिर देखा जामुन को, जब उन्होंने देखा कि वो प्लास्टिक के बने हुए जामुन बिल्कुल लग जामुन रहे हैं, उसने थोड़ा सा उसको किया तो अनस्क्रू हो गए। जामुन के बीच में स्क्रू था, उसके बीच में स्मैक भरी हुई थी।
उनसे वो डायबिटीज़ का इलाज कर रहे थे।
हाँ, उसे डायबिटीज़ का इलाज है। आपको विश्वास नहीं होगा, एक बीड़ी का बंडल जो बाहर पाँच रुपए का मिलता है, अगर जेल सुपरिटेंडेंट वीक है तो वो पाँच सौ रुपये का बिकेगा।
अगर जेल सुप्रिटेंडेंट बड़ा स्ट्रांग है तो वो बीड़ी का बंडल पाँच हज़ार रुपये का बिकेगा। आप देख लो कितना कोई अगर आदमी स्मगलिंग करके पैसे कमाना चाहे तो कितना पैसा कमा सकता है, क्या कितनी अपॉर्चुनिटी है।
बिजनेस अपॉर्चुनिटीज हैं।
सर क्या इसका मतलब जिस बच्चे ने हॉस्टल में रहना सीख लिया वो आराम से आपकी जेल में एडजस्ट कर सकता है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
क्योंकि जिस तरीके का माहौल आपने अपनी जेल का बताया, ठीक उसी तरीके का माहौल मेरे हॉस्टल में होता था।
देखिए हॉस्टल में होता हाँ।
मैं वनस्थली विद्यापीठ से पढ़ी हूँ, वैसे भी उसका नाम इसीलिए है कि वो एक जेल है।
हाँ।
तो जैसे आपने बताया कि वहाँ नेटवर्क नहीं आता था, सेम चीज़ हमारे यहाँ थी, नेटवर्क नहीं आता था, हमें एक स्पॉट ढूंढना होता था जहाँ नेटवर्क मिले।
हाँ। हाँ।
उसके अलावा रोटी कपड़ा मकान, कपड़ों में हमारी गाइडलाइंस थी कि सिर्फ खादी पहनना है, उसके अलावा कुछ नहीं पहनना है।
हाँ। हाँ। हाँ।
खाना हमें वही मिलेगा जैसा आपकी जेल में मिलता था।
हाँ।
उसके अलावा हम उस जेल से बाहर नहीं निकल सकते थे, गेट पे गार्ड खड़ा होता था, वहाँ से बाहर निकलने के लिए हमें बहुत सारी गाइडलाइंस फॉलो करनी होती थी और बहुत सारे प्रोसेस से गुजरना होता था। तो इस हिसाब से आपकी जेल मुझे अपने कॉलेज के हॉस्टल जैसी ही लगी।
बिल्कुल।
तो क्या हम
बनस्थली, बनस्थली वालों तक संदेश पहुंच गया है आपका, जो आपका मकसद था वो पूरा हुआ।
देख देखिए क्या होता है, मैं इसका जवाब भी दूं।
जी
क्या होता है कि जैसे यंग जनरेशन जो है ना, आप यंग जनरेशन को आप मना करोगे ना कि ये नहीं करना, डूस एंड डोंट होते हैं, वो यंग जनरेशन जो आपने उनको मना किया होता है वो उसको ज़रूर करने की कोशिश करती है। उनको आप मना नहीं करोगे कि जैसे कॉलेज में पढ़ते हैं तो बीड़ी सिगरेट नहीं पीनी, वो ज़रूर छुप छुप के बीड़ी सिगरेट पियेंगे। आपको हॉस्टल में होता है कि आपने ये हीटर नहीं लगाना, वो हीटर लगाते हैं, आप खाना वगैरह आप खुद अपना बनाते हैं। ऐसे ही जेल में होता है। जेल में माहौल जो होता है बिल्कुल हॉस्टल वाला होता है। आपने बहुत अच्छी तुलना की है, बिल्कुल हॉस्टल वाला इसका माहौल होता है। तो जो चीज़ हम प्रिजनर को मना करते हैं कि आपने हीटर नहीं लगाना, आज से 20 साल पहले तो सबसे ज़्यादा जो चीज़ों की स्मगलिंग होती थी वो होती थी हीटर की तारें। हीटर की तारों की सबसे ज़्यादा स्मगलिंग होती थी। वो क्या करते थे, ईंट होती है, ईंट को कर करके उसमें वो खाने बना लेते थे और तार उसमें करके बिल्कुल हीटर की शेप दे देते थे ताकि खाना वहीं बने। तो जो इनको मना, अब इनको आपने मना किया, आ, इसमें एक और चीज़ मैं एनेक्डोट बताता हूँ आपको। उन्नीस सौ चौरानवे के टाइम पे ना स्मैक नई नई आई थी दिल्ली में। स्मैक का जो हीरोइन का नशा है नया नया आया था। तो हमारे यहाँ एनडीपीएस के इतने लोग होते थे, इतने लोग होते थे, हम खासकर मैं, मेरे को उस जेल का जेलर बना दिया, मैं तो परेशान हो गया। साढ़े तीन हज़ार लोग थे जो कि एनडीपीएस केस में थे और उनकी आदत होती थी स्मैक को स्मगल करना जेल के अंदर, क्योंकि अगर जो बाहर पीते थे उन्होंने पूरी जोर लगा के स्मैक को अंदर लेके जाना, नहीं तो उनको पता है कि वो मर जाएंगे। मैं आपको मैं बताऊं, स्मैक का नशा ऐसा होता है कि अगर आपने एक बार पी लिया ना या दो बार पी लिया, आप उसके एडिक्ट हो जाते हैं।
और जब तक आपको स्मैक नहीं मिलेगी तो आप, आपके आंसू निकलने शुरू हो जाएंगे, नाक बहना शुरू हो जाएगा और आपको चक्कर आने शुरू हो जाएंगे। तो आपको स्मैक चाहिए चाहिए। दो, आप खाली दो डोज में उसके ना वो एडिक्ट हो जाते हो।
ड्रग ड्रग्स एडिक्ट को हैंडल करना, मैनेज करना सबसे मुश्किल होता होगा।
सबसे मुश्किल काम ड्रग एडिक्ट को हैंडल करना होता है, क्योंकि अगर आप उनको या तो ड्रग दे दो, आप जैसे थाने में जाते हैं ना, थाने में ड्रग एडिक्ट को वो ड्रग दे देते हैं थोड़ी सी, ताकि वो चुपचाप जेल में चला जाता है। अगर वो उसको ड्रग नहीं देंगे तो उसके थाने में वो जैसे हनुमान जी ने लंका जला दी थी तो वैसे जो है वो वहाँ पे सारा तोड़फोड़ कर देगा। तो ऐसी ड्रग एडिक्ट जब हमारे पास जेल में आते हैं तो इनकी मैनेजमेंट बड़ी मुश्किल होती है। हमारे यहाँ करीब करीब आठ या नौ परसेंट जो है ड्रग एडिक्ट होते हैं। तो एक बार एक ड्रग एडिक्ट जो है उसको जब नशा नहीं मिला, उसने इतनी अठारह फीट ऊंची दीवार थी हमारी, वो उसको फांद के ये सोच के कि वो जेल से बाहर जा रहा है, भाग गया। तो हम उस प्रिजनर को ढूंढ रहे थे, क्योंकि हमारे यहाँ प्रिजनर एक सब अच्छा वर्ड होता है जो कि बड़ा पॉपुलर वर्ड है जेल का, जिसमें कि जब सवेरे हम गिनती करते हैं तो गिनती में अगर हमारे प्रिजनर रात को 500 बंद हुए थे, सवेरे 500 मिल गए, हम बहुत खुश होते हैं कि यार रात को कुछ नहीं हुआ, सब अच्छा, सब अच्छा, सब अच्छा, <laughs> सब अच्छा।
सब अच्छा अच्छा।
शाम को अगर 600 प्रिजनर हैं, शाम को 600 ना, हम बड़े खुश होते हैं, अरे सब अच्छा हो गया, सब अच्छा हो गया। मतलब सब अच्छे के बाद जो है आप घर अपने जा सकते हो, दिन में दो बार, हम तब आप घर में जा सकते हो।
दिन में दो बार गिनती हुई।
तो ऐसे ही जब हमारा एक ड्रग एडिक्ट था तो वो गैप हो गया। हम ढूंढ रहे कि यार कहाँ है हमारा जो सब अच्छा था शाम का, वो हुआ नहीं, क्योंकि अगर प्रिजनर प्रिजनर अगर नहीं मिले तो आप सब अच्छा कर नहीं सकते।
<laughs>
उसको लॉकअप और लॉकआउट कहते हैं। सवेरे लॉकआउट होता है, शाम को इंग्लिश में लॉकअप कहते हैं। तो जब नहीं हुआ तो हम बड़े परेशान, रात के दो बजे तक हम अपना जेल में बैठे थे, वो प्रिजनर मिल नहीं रहा था। कई प्रिजनर तो जाके ना पेड़ पे चढ़ जाते थे। हम ढूंढ रहे होते थे कि प्रिजनर कहाँ पे है, पता लगता था वो जी वो वो देखो पेड़ पे वो सबसे ऊपर बैठे, जैसे शोले में था ना, शो, शोले में वो जैसे ऊपर वो टावर पे चढ़ जाता है कि बसंती के लिए, तो ऐसे ही हमारे यहाँ प्रिजनर, क्योंकि जेल भी देखो एक एक्सटेंशन है, बाहर की जो बड़ी जेल है उसका एक्सटेंशन वो है, वो पेड़ पे चढ़ जाते थे और कहते थे, डिमांड करते थे डीजी को बुलाओ, सुप्रिटेंडेंट जेल को बुलाओ, मैं उनको अपनी वो बताऊंगा। तो इस तरीके के बहुत होते रहते हैं, वो अगर टाइम मिलेगा दोबारा हाँ तो मैं बताऊंगा आपको।
एक जो वो कूद गए थे जनाब,
तो ये जो मैं ड्रग एडिक्ट की स्टोरी बता रहा था आपको, इसको ड्रग मिली नहीं, तो ये 18 फीट ऊंची दीवार को फांद के ना चला गया। उसने ये सोचा कि वो जेल से बाहर चला गया। पर हमारे यहाँ जेल का स्ट्रक्चर ऐसा है कि हमारे यहाँ पहले एक सेंट्रल जेल होती थी, एक डिस्ट्रिक्ट जेल होती थी। सेंट्रल जेल को हमने ना दीवारें बीच में खींच के उसको तीन हिस्सों में बांट दिया था। तो उसको ये पता नहीं था कि उसने जो बाहर कूद के गया है तो वो जेल से बाहर नहीं गया, बल्कि एक और जेल में घुस गया। तो बाहर जब वो घुसा, दूसरी जेल में जब घुसा, उसने सोचा वो बाहर आ गया।
तो रात के ढाई बजे का टाइम था, तो हमारा एक सिपाही वहाँ पे घूम रहा था, तो उस सिपाही को कहता है भाई साहब बस स्टॉप कहाँ पे है? तो उसको तब शक पड़ गया कि बस स्टॉप का पूछ रहा है रात के तीन बजे, तो <laughs> नशे में तो मैं हूँ, इसको कैसे चाहिए।
नशे में तो मैं हूँ, इसको कैसे चढ़ी?
तो उसने फिर कहा तेरे मैं बस स्टॉप दिखाता हूँ। उसने फिर जब उससे नाम पूछा तो उसको पता लग गया ये वही बंदा है जिसके लिए Sunil Gupta जी परेशान हो रहे हैं, अपने वहाँ पे उनके भागा हुआ है। तो जो ड्रग अगर इनको ना मिले तो ये कुछ भी कर सकते हैं। तो मैं आपको जो बता रहा था एक अपनी कि स्मैक जो उन्नीस सौ चौरानवे में बड़ी पॉपुलर थी, कॉलेजों में पहुंच गई, अब तो कॉलेज स्कूलों में भी स्मैक पहुंच गई है, उस टाइम पे इतना वो नहीं था इसका। तो आ, हमारा किरण बेदी हमारी आईजी थी, तो हमने कहा क्या करें कि ये नशे से दूर भागे। तो हमने ना एक बड़ा नोविस सा आइडिया लिया कि जैसे कॉलेज के बच्चे होते हैं ना, इनको जो मना करोगे इन्होंने ज़रूर छुप छुप के करना है। हमने ना बीड़ी सिगरेट बंद कर दी। बीड़ी सिगरेट उस टाइम पे हमारी जेल कैंटीन में बिकती थी और बीड़ी सिगरेट का जो रिवेन्यू है उसी से हमारी जितनी वेलफेयर एक्टिविटी होती थी, जो फ़ायदा होता था बीड़ी सिगरेट तंबाकू बेच के जेल में जो हमें फ़ायदा होता था, तो हमने कहा चलो हम बीड़ी सिगरेट बंद करेंगे, अभी जो ये स्मैक अंदर लेके जा रहे हैं, फिर इनको बीड़ी सिगरेट हमने मना किया तो ये बीड़ी सिगरेट लेके जाएंगे अंदर, कम से कम एक बड़े नशे से तो बचे रहेंगे। तो हमने फिर बीड़ी सिगरेट बंद की, उससे फिर ये शुरू हो गया, लोग बीड़ी के बंडल अंदर लेके जा रहे हैं, तंबाकू लेके जा रहे हैं, खैनी अंदर लेके जा रहे हैं। तो हम उसमें खुश थे, कम से कम एक बड़े नशे से वो छोटे नशे में तो तब्दील हो गया। तो इस तरीके से जो है मतलब जो उनको मना करते हैं प्रिजनर ने वो वाली बात करनी है। और इतने इतने अब कॉलेज के बच्चे जो होते हैं ना वो इतने होशियार नहीं होते जितने होशियार ये होते हैं। तो ये तो मतलब किसी तरीके से भी सिस्टम को किस तरीके से आपने फेल करना है ये तैयार रहते हैं।
अगर कोई भोला भाला आदमी जो ज़्यादा क्राइम में पहले इन्वॉल्व नहीं था, आजकल तो पत्रकार भी चले जाते हैं ज़्यादा उल्टे सीधे ट्वीट करके, तो ऐसा कोई आदमी चला जाए जेल तो वो क्या सावधानी रखे कैदियों के साथ और पुलिस के साथ, क्या गलती ना करे, क्या सावधानियां रखे कि उसका जेल में टाइम है आराम से बीते।
देखिए जब सीधा साधा आदमी जैसे <laughs> हाँ एक तो हमने डूस एंड डोंट का जो है ना, हमारे जेल में हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा टीवी सेट लगे हुए हैं।
डूज एंड डोंट्स पूछ रहे हैं ये कि भविष्य में ज़रूरत पड़ सकती है।
प्रिजनर्स को हर एक उसमें बैरक में, सेल में, ज़्यादातर सेल्स में टीवी सेट लगे हुए हैं जिसमें कि वो न्यूज़ देख सकते हैं। जो चीज़ आप देखते हो घर पे वही चीज़ वो है। उसमें हमने सैटेलाइट ये दू, दूसरे वो चैनल भी दिए हुए हैं ताकि किसी ने पिक्चर देखनी है तो ये सबसे बड़ा एंटरटेनमेंट का सोर्स है प्रिजनर्स के लिए। पिक्चर देखना, स्पोर्ट्स वो देखना, ये सब वो है। करीब करीब हमने करीब करीब हमारे 24-25 चैनल है जो हमने हर एक प्रिजनर को दिए हुए हैं, जो उसकी मर्जी है वो उसमें देखते हैं। तो आ, उसमें हम एक तो डूस एंड डोंट जो है वो उसमें चलाते हैं कि आपने ये चीज़ करनी ये चीज़ नहीं करती। दीवारों पे भी लिखे हुए हैं कि ये चीज़ करनी है, ये चीज़ नहीं करनी। पर मेन उनको डूस एंड डोंट जो है, जो अपने साथी होते हैं ना, उनसे पता लगते हैं। आपको बताऊं, <laughs> जेल में कम्युनिटी पार्टिसिपेशन इतना ज़्यादा होता है। मैंने जैसे आपको बताया ना, अगर प्रिजनर हमारा साथ ना दे तो हम एक घंटा भी जेल को नहीं चला सकते। हमारी जेल में, किसी भी जेल में आपको डॉक्टर भी मिल जाएंगे, इंजीनियर में भी मिल जाएंगे, आपको वकील भी मिल जाएंगे। वकील तो बहुत सारे मिल जाते हैं <laughs> वकील भी मिल जाएंगे, प्लम्बर भी मिल जाएंगे, सब मिल जाएंगे। तो ये एक कम्युनिटी पार्टिसिपेशन होते हैं। हमारे यहाँ जैसे लाइट वगैरह ख़राब हो गई, अगर हम सरकारी आदमी को बुलाएंगे ना लाइट ठीक कर, वो तो टाइम ले लेगा। हमारे प्रिजनर ठा ठा जाके पाँच मिनट में जो लाइट दूसरा एक घंटे में ठीक करेगा, पाँच मिनट में ठीक कर देते हैं। कोई भी चीज़ मतलब टेक्निकल चीज़ होती है वो एकदम जाके वो करते हैं। एक सेल्फ कंटेन कम्युनिटी है। हमारे यहाँ लीगल एड के लायर भी आते हैं जो लायर होते हैं, पर हमारे प्रिजनर जो है वो पसंद करते हैं कि जो जो प्रिजनर जो जो पढ़े लिखे प्रिजनर है ना, जो वो पिटिशन बनाते हैं वो उनकी फर्स्ट प्रेफरेंस होती है, और दूसरी प्रेफरेंस होती है जो सरकारी वकील होते हैं। तो उनको उसके ऊपर ज़्यादा विश्वास होता है प्रिजनर के ऊपर, और उनकी बेल वगैरह की एप्लीकेशन है या कोई भी एप्लीकेशन है वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहती है, क्योंकि प्रिजनर एक्सपर्ट होते हैं, उनको पता होता है कि अगर हम ये वाला ग्राउंड लिखेंगे तो इसको बेल मिल जाएगी। वकील तो अपने वही वाले जो दिमाग में उसका होगा, जो किताब में पढ़ा है तो उसी पे जाएगा। ये लोग अपने एक्सपीरियंस से अपना वो करते हैं। मैं चार्ल्स फिर Charles Shobhraj पे आ रहा हूँ। Charles Shobhraj ने जिसकी भी पिटिशन बनाता था वो वहाँ पे एक अनवर अहमद था, जिसकी पिटिशन बनाता था उसमें रिलीफ मिल जाती थी, और बहुत जल्दी रिलीफ मिलती थी, क्योंकि ये टाइम टेस्टेड जो ग्राउंड होते हैं वो लिखते थे, और ऐसे ऐसे ग्राउंड लिखते थे कि जो कि आप सोच नहीं सकते। अब Charles Shobhraj जो है, जब ये एस्केप किया, इससे पूछा कि तूने जेल से एस्केप किया, उसके ऊपर केस बना दिया। वो कहते हैं जी मुझे तो किसी ने किडनैप किया था, मुझे तो इंटेलिजेंस एजेंसी ने जो है किडनैप किया था। आप बताओ इसका क्या कर, क्या आपके पास वो तोड़ है? अगर वो कह रहा है, जज भी सोचेगा कि हो सकता है इसके साथ कोई ऐसे प्लान वे में कुछ इसकी किडनैपिंग की हो। ऐसी अनवर अहमद था, वो एक बार जेल तोड़ के भाग गया था। उसको जब कहा तो उसने भी कहा कि मेरे को मेरे को तो जो है किडनैप किया था सीबीआई वालों ने, क्योंकि सीबीआई के केस उसके ऊपर चल रहे थे। तो इतने नए नए ग्राउंड उसमें लिखते हैं अपनी पिटिशन में, जिससे कि इनको रिलीफ मिल जाती है, क्योंकि इनका एक्सपीरियंस साथ होता है। इसलिए जो हमारे प्रिजनर हैं वो हमेशा ये कहेंगे जी हमें बाहर के वकील का नहीं चाहिए, हमें तो जो कैदी वकील है ना, जो ये एप्लीकेशन लिखते हैं हमें तो उनसे लिखवा के दो, और इनकी एप्लीकेशन पे वो कामयाब भी हो जाते हैं। ये कम्युनिटी वो सर्विसेज का है।
Guest in the newsroom में हमारे न्यूज़ रूम के साथियों के सवाल थे। बहुत शुक्रिया सर आपका। एक चुटकुला मैं जाते जाते सुनाना चाहता हूँ। आपने तमाम सेटिंग और तमाम चीज़ों की बात बताई, तो एक सिपाही ने जेल में एक कैदी को कहा कि चलो भाई तुम्हारी फांसी है आज। तो उसने कहा कि मेरी फांसी तो एक महीने के बाद होनी थी। बोले जेलर साहब छुट्टी पे गए हुए हैं, तो जब छुट्टी पे गए थे तो ये कह के गए थे कि ये मेरे गांव वाला है और मेरी ज़ात वाला है, इसका काम पहले करवाना। <laughs> बहुत शुक्रिया सर, बहुत मज़ा आया। और जो भी हमारे दर्शक हैं guest in the newsroom के इस एपिसोड में इतना ही।
Thank you.
Sunil Gupta जी के साथ ये बातचीत आपको कैसी लगी और आपका सबसे पसंदीदा किस्सा इसमें से कौन सा है वो भी बताइए। अगर आप यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में लिख सकें कि सबसे मज़ा कौन सा किस्सा सुनने जानने में आया। अगले एपिसोड में फिर से मुलाकात होगी। कुलदीप सरदार की ओर से नमस्कार।
Thank you.
Thank you sir, thank you. बहुत बहुत बढ़िया रहा आनंद।
God bless you.